नमस्कार दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे किरन सामान ज्यान की बुक्स के बारे में तिसमें हम लोग भारत का इतिहास पूरा देख चुके थे फिर बात किये थे दूसरा टॉपिक था आपका विश्यो का इतिहास और फिर उसके बाद हम लोगों ने बात की थी भारत बारतिय कला एवन संस्कृति के बारे में मैं बार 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 बोल रहा हूं इस बुक्स को खरीद लीजे एक से दो बार इसे पढ़ लीजे अच्छे से ठीक है और अगर इसे आप लोग कंप्लीट कर लेते हैं तो मुझे न यह हो इस त 190 होते हैं आप कपर कर सकते हैं से और बहुत अच्छी लिखी गई है फिर आपका इसमें लोग नहें भारती राजवी वस्ता वस्ता समीधान भी देख चुकिएं हैं उसके बाद हम लोग उने बात की थी भूगुल के बारे में तो इसमें हम लोग विस्व का भूगुल देख चुके हैं पूरा और भारत का भूगुल भी देख चुके हैं ठीक है आज हम लोग बात करेंगे इसमें आपके राज्यों के बारे में बात करेंगे क्योंकि आपने देखा होगा जब यह स्टेट को एक जाम आप देख दें तो इस्टेट जी के पूंच लेता है तो सबसे पहले बिहार हो गया 36 गड़ के बारे में बात करेंगे हर्याना हि उत्तरपिदेश दिल्ली के बारे में बात करेंगे हम लोग दिल्ली इन सब की इतने आप राज्य की बारे में बात करेंगे ठीक है जो आपके लिए मत पूंड रहते हैं एक बात यार याद रखिए हैं मैसा कि आपके जितने भी किलासें ली गई हैं अभी तर वो सभी आपके ही नाम से उसी मेलाइ हुए है तो सबसे पहले बात करते हैं भीःर की मखशने वाको बात करेंगे आज बिहार के बारे में बिहार सामान ग्यान के बारे बात करेंगे क्योंकि आपकी फरिचाए विहार PCSO या फिर बिहार की अन्य एक जामों वहां इससे questions पूंचे जाते हैं अक्सर तो सबसे पहले हम लोग बिहार की maps में स्थिति देखते हैं आखिर बिहार भारत की map में है कहां यह आपका map से भारत का पूरा तो देखिए आपका स्री लंका है नीचे म्यानमार हो गया और भूटान बंगलादिस बंगलादिस से आपकी सबसे जाना सीम लगती है भारत की नैपाल उपर तिबबत चीन हो गया पाकिस्तान हो गया अफगानिस्तान यह आपके पीयों के वाल पुकस्मीत हिमाचल पिदेश पंजाब हर्याना उत्तर उत्तराखन उत्तर पिदेश राजिस्थान गुजराद मद्ध पिदेश महराष्ट दमन्दूइप दादरा और अगरहवली दमन्दूइप यह साथ में एक हो गया गवा करनाटक तमिलाडू यह लक्षिदीप हो ग गया तेलंगाना उडिसा चतिसगड जारखंड पहले जारखंड और बिहार एक हुआ करते थे लेकिन बाद में आपका बिहार से अलग करके जारखंड बना दिया गया पश्चे मंगाल हो गया इसके बाद यह आपका सिक्किम है उपर यह आपका असम है अरुनाचल अब हमें बात करनी है आपके बिहार के बारे में आज इसके बिहार के बारे में याद रखी अगर आप चाहते हैं कि आपका राज्यों से कुश्चन गलत ना हो तो आप एक बार सभी राज्यों को करम से रख लें क्योंकि आपने देखा होगा कि जब करकर एका की बारे में या फिर मानक समय रिखा की बारे में पूछता है तो आपको मैप से याद होना चाहिए क्या होना चाहिए मैप से याद होना चाहिए तब आप बता पाएंगे कि देखिए यह है सामने जा रही है जैसे करक रेखा कि आप बात के लिजी गुजरात राजिस्थान मद्पिदेश मद्पिदेश के बाद 36 गड़ जारकंड पश्चे मंगाल उसके बाद तिप्पुरा और मिजोरम से जाती एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ राज्यों से गुजर कर जाती आपकी करक रेखा ठीक है कि उसके बाद अगर कि उसकी बाद करें मानक समरी एक आफी तो उत्तर पिदेश उसके बाद 36 गड़ उड़ी सा जार बाद आपकी आंध पडदेश से कर राज्यों से ठीक है कि एक बात यहां बता दे आपको कHY बिहार कि यह है आपका बिहार एक मिनिट रुगी है बिहार बिहार की यह है बिहार की स्थिति बिहार आपका उत्तर पिदेश से सीमा लगती है जार गंड से भी इसकी सीमा लगती है पश्चिम बंगाल से उपर नैपाल से सीमा लगती है किसे नैपाल से लगती है और आपका असम से भी इसकी सीमा लगती है देखिए हैं सौरी परसम से नहीं लगती है क्योंकि यहां से यहां तक है आपका पश्चे मंगाल तो पश्चे मंगाल जहरकंड और उत्तरप्रेश कि इसकी राध्धानी पटना है चलिए इसके बारे में हम लोग पॉइंट देख लेते हैं क्या देखते हैं पॉइंट इनको रट लीजिए आप लोग्यों कि इनसे ही कुश्चेंज पूँचे जाएंगे आपके पूँचे जाएंगे जो राज जी बिहार हो गया इसकी राध्धानी पटना हो गई वर्तमान स्वरूप 1956 में सीमाओं में परिवर्धन करके आये था और वर्तमान राज की अगर बात करें तो आपको मालू होगा जारखंड अलग होने की बाद 15 नवंबर 2000 सन 2000 में बिहार राज आया बर्तमान इस्तिति क्योंकि जारखंड 2000 में अलग कर दिया गया और बिहार से आपके ठीक है नामकरन की बात करें तो बाहरेवी सताबदी के अंत बिहार में ओधंत पूरी की समय बौध बिहारों कि बहुत संक्या की कारण छेत का नाम बिहार पड़ा जो कलांतर में आपका बिहार हो गया पहले वियार था उसके बात बिहार हो गया अगर उसकी मत की बात करें तो भगवान बुद्ध 24 जन तीरत करों रसी मुनियों अनेक नेक पिर्मोख व्यक्तियों की करम भूवी रही है बिहार जनम भूमी के लिए मत्धकुन भी है अगर इसकी भोगोली किस्तिति की बात करें तो बिहार की भोगोली किस्तिति 24 डिग्री 20 minutes 20 मिनिट 10 उत्रियक्षान से 27 डिगरी 31 मिनिट 15 उत्रियक्षान से और अगर हम लोग देशानतर भी बात करें तो ये 83 डिगरी 19 पूर्वी देशानतर से लेका 88 अठासी डिगरी 17 मिनिट पूर्वी देशान तक तो बिस्तित थे आपका याद रखिए bases अगर हम लोग व्यार के उत्तर से डखशंड लंबाई की बात करें उत्तर से डठचंड तो ये 362 किलूमेटर है और यहाँ से अगर से पूर्व से लिगरी पूर्व से यहां तक की बात तो ये 483 किलूमेटर है तो याद रखिए उत्तर से दच्छन इसका विस्तार 382 है और पूर्ष से पश्चम इसका विस्तार 483 है कितना 413 अगर सीमा की बात करें हम लो तो उत्तर में नेपाल से दच्छन में जारकन पूर में पश्चम मंगाल और पश्चम में उत्तर पेदिश लगता है एक दो तेन राज्यों से इसकी सीमा लगती हो और अंतराक्ष्टी सीमा इसकी नेपाल से लगती है अगर हम लोग भू आकरती की बात करें तो बिहार एवं बिहार गंगा एवं सहायक नदियों का मैदान है यहां की जमीन बहुत उपजा हुए जिसमें सरेयो गंड़ा को 40,99,452 ब्यक्ती रहती हैं जनसेंक्या की दिरिष्टी में देश में तीसरा हिस्तान है आपके बिहार का दो हजार ग्यारे की जनगरना की अदसा है अगर हम लोग पुरसों की बात करें तो पांच करोड ब्यालीस लाक अठत्तर अजार एकसो संतावन है महिला इसमें से चार लाक चोड़ी चार करोड अन्ठानवे लाक एकीस हजार दोसों पंचानवे हैं अगर हम लोग दोहजार एक से दोहजार ग्यारे की वीच विद्धी की बात करें तो पच्चीस दिसम लोग चार पितीसद की विद्धी देखी गए हैं जीरो से चे वर्स आयू की वर्ड की जनसंक्या की बात करें तो इसमें एक करोड एकानवे लाक तीन तेनतीस हजार नौसों चोड़ है इसमें से बालक आपके अन्ठानवे लाक सब्तासी हजार दोसों उन्तालीस हैं और वालिका नौसो पैंतीस है और अगर हम लोग लेंगन पाथ बीसलें तो नो चोटर रहें पितीहजार यानिकि पितीहजार पुरुस पर नो सो अठारे महलाए अगर साखच्रता की बात करें तो इकस्ट पितीसल्ट है इलाका है याद रखिए साक्षरता की मामले में भी कुल साक्षर ब्यक्तियों की बात करें तो यह हैं आपके 5 करोड 25,4553 इसमें से पूरो साक्षर आपके हैं 3 करोड 16,8,023 महलाओं साक्षरों की बात करें तो 2 करोड 8,96,530 हैं लिंगनपात आपका 918 है यानि की 1000 पूरूसो अगर जनसंख्या गेनत की बात करें तो आपको सब पता होगा की जनसंख्या गेनत यहां का सबस्य जदे राज्जियों में 1106 है पिति बक्ती 19 involved吉 rarely हैं यानि कि 11106 लोग ब्यक्ति 2020 क्यों कि वहते हैं कि कला इवं संस्किती की बात करें तो मदुभण कला सेली पटना चित्त करा सेली है या राजवास आपकी हिंदी है अन्य भासाओं कि अगर हम लोग बात करें तो उर्दू मैथली मगदी भोछपुरी सामेल है दो देखा होगा आपने भोछपुरी मुवी यहीं बनती है अधिकतर अगर उच्छे न्यालाई की बात करें तो यह पटना में है फ्रमम अनुमंडल की बात करें तो 101 है 2011 की जंगरना की तरह हम लोग बात करें अब जो बदले होंगे 2021 में आपका पता चल जाएगा आपको पेखंडों की ब्लोक्स की बात करें तो 534 हैं गाओं की बात करें तो 44,874 हैं सहरों की बात करें तो 149 हैं और बिधान मंडल की बात करें तो दूई सदनात्मक है जैसे आपको विधान सभा हो जाती है विधान परिशत भी हो जाती है विधान सभा सदस्तों की संख्या 243 है और विधान परिशत सदस्तों की संख्या 75 है कि लोग सभा सदस्तों की अगर बात करें 140 है राज्य सभा की सदस्तों की बात करें तो 16 है कित सवा में 16 अगर पिरमुक नगर की बात करें तो यहां आपको मिलेगा नगर देखनों को पत्रना मुझप्र नगर मुझप्र पुर भागलपुर वरोनी कटिहार पूर्णिया मधुवनी दर्वंगा समस्तिपुर छप्रा सीवान गोपाले राच्किय पसु की बात करें तो बै करें कच्चनार किया है कच्चनार उसके बाद किरसी बिहार किरसी पिधान राच्य यहां कि आपकी 85-30 जन्संग्या किरसी पर निर्वर करती है यहां कि 80-30 से अधिक किरसी योग वह में खाद्यान पैदा करती है जिनमें आपने देखा है गयहुँचापल मक्का दलहन गन् तमाकू जूट आलू की फसल देखने को मिलती है अगर रभी की फसल की बात करें हम लो तो यह जाड़े रितू की फसल है इसकी बुआई समय होता है अक्टूबर नवंबर में इसमें आपका ग्याहुँ मिलेगा जो मिलागा सरसों मटर चना आलू खरीब की फसल यह बरसा क लित बार जूट देखने को मिलेगा आपको इसके बाद चाबल चाबल कहा आपका दीखने पूरिया मोंगे गया म्झय भा बागलपोर बात करना गया मुजबपर नगर मू अंदी जी का पहला सफ़ सत्या गय था ये मक्का ये भोचपुर सहरसा सारण दर्भंगा मुझपरपुर भागलपुर पटना में देखने को मिलेगा अधिक खेती होती हैं जुआर की बात करें मुंगेर भोचपुर जमपारण में बाजरा मुंगेर पटना भोचपुर गया रागी सारण गया दर्भंगा मुझपरपुर जोचर्णपारण दर्भंगा पूणिया मुंगेर सहरसा सारण मुझपरपुर गया भागलपुर गया भागलपुर गन्ना गन्ना की खेती आपकी मुझपुर पुर चमपारण सारण पूणिया भागलपुर भोचपुर दर् को चंदन जला से हैं वदूआ जला से इसकी अगर इस्थापना की बात करें चंदन जला से की तो 1968 में बना चंदन नदी पर है और बांका जिला में वदूआ जला से 1970 में बियार अम्मीड कर विष्विध्याले बिहार विष्विध्याले भी बोलते हैं से आप लो मुझब परपुर में 1922 में इसकी स्थापना होती है तिलका माजी विष्विध्याले भागलपुर में 1960 में में स्की स्थापना होती है कामेशोर सीन संस्कित बष्बिध्याले दरभंगा में 1961 में इसकी स्थापना होती है मगद comparing विदिया यह बहुत गया में 1922 में इसकी स्थापना होती है ललीट नारायन दारविद्ध्या दर्भंगा में 1922 में इसकी इसथापना की जाती है वी कुहरो सींग विद्ध्या ले इंडे आरा में दीखने कुम लिएगा 1994 में इसकी स्थापना की गई जैपिकास नारायन विस्विद्याले शपरा में 1990 में इसकी स्थापना की गई वी एन मंडल मधिपुरा में यह आपकी 1992 में बनाए गई मुलाना मजरूल हक अर्वी फार्शी विद्याले पटना में 1998 में इसकी स्थापना की गई राजेंद किरसी विस्थापना की गई ती इंद्रा गांधी खुला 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 विस्थापना की बिहार के अंद्री विस्ति विद्याले मौतिहारी में और नालंदा अंतराष्टी विस्ति विद्याले नालंदा में अगर हम लोग बिहार की चिकसा महाविद्यालेओं की बात करें तो पटना मेडीकल कॉलेज पटना में देखने पूम लिखा इसकी स्थापना 1925 में की गई Medical College दर्भंगा इसकी स्थापना 1946 में की गई A.N. मगद Medical College गया में हैं 1989 में इसकी स्थापना की गई नालंदा Medical College ककडबागपटना में 1970 में इसकी स्थापना की गई S.K. Medical College मुझभफरपुर में 1970 में इसकी स्थापना की गई भागलपुर मेडिकल कॉलेज भागलपुर में इसे आप लोग जबाहलाल नहिरू मेडिकल कॉलेज के नाम से भी जानते हैं 1971 में इसकी स्थापना की गई थी कब 1971 में आंगे है आपका चकिस्सा महाविद्यालें पटना डेंटल कॉलेज यह पटना में बौध डेंटल कॉलेज एक कंकरवाड पटना में है अगर प्रमुक इंजिनिरिंग बिस्विद्याले की बात करें हम लोग तो मिलेंगे आपका इंडियन इंस्टिट्यूट ऑफ टेक्नलोजी आई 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 टी पटना बिहार कॉलेज ऑफ इंजिनिरिंग यह पटना में है मुझभपरपूर इंस्टिट्यूट ऑफ टेक्नलोजी यह आपकी मुझभपरपूर में देखने को मिलेगे भागलपूर Engineering College भागलपूर में देखने को मिलेगा विल्ला Institute of Technology मुझभपर नगर में मुझभपरपूर में Faculty of Agriculture Cultural Engineering को पूसा समस्ती पूर में देखने को मिलेगा अगर हम लोग किरसी विस्थे विध्याले की बात करें तो इसमें आपका बिहार किरसी महाविध्याले भागलपूर में देखने को मिलेगा तेरोच College of Agriculture मुझभपर पूर में देखने को मिलेगा अगर आयुवेद महाविध्याले की बात करें तो यह आपका आयुवेद कॉलेज पटना में भी है तिब्बिया कॉलेज पटना में अष्टांग आयुवेद कॉलेज भागलपूर में सेप कुमारी आयुवेदिक कॉलेज बेगू सराय में महरानी रामिसुरी महाविध्याले दरभंगा में कि आपने सुना होगा भी ऊसराय चर्चा में था लोग सभा चुनाओं में 2019 में कनय आकुमार और जो घ्रियास सिंग है लेकिन घ्रियास सिंग आपकी यहां से संसत है अगर विध्धी महरानी रामिसुरी महाविध्याले दरभंगा में ठीक अगर विध्य महाविध्यालायों की बात करें हम लोग तो T and B law college भागलपुर में देखने को मिलेगा S के जी law college ये मुझपरपुर में देखने को मिलेगा MM college गया में पठना law college महंदुगाट पठना में महाराज college आराबोजपुर law college समस्तिपुर विदे law college मदुबनी सिवानन्द मंदल law college मदिपुरा MS college मोधिहारी में अगर पसूच गिसा महाविध्याले की बात करें तो ये आपका faculty of veterinary science and animal हस्वेंडी ये समस्तिपुर में है पठना veterinary college ये पठना में ललीत कला महाविध्याले की बात करें हम लोग तो faculty of fine arts and craft भागलपुर विश्विध्याले नियो संगीत और सिल्प में डिपुलोमा यहां से मिलता है government college of arts and craft ये बात पठना में मिलेगा दीखने को पठना विश्विध्याले fine arts में डिपुलोमा आगे है आपका प्रमुक प्रयोक सालाएं और अनुसंदान TV demonstration and tanning center ही पठना में दीखने को मिलेगा बिहार सोध संस्थान आपको पठना में दीखने को मिलेगा राजेंद the research institute अगंपर कुआ पठना में देंगी को मिलेगा अगर अन सिक्षा केंद्रों की बात करें विश्विश्जबर्ग ही तु तो आपने देखा हुगा ने थींद विद्ध्याले बिद्धियाले कदम कुगा पठना में देखने को में लगा बाली क्या विद्धिया पीट लखी सराय में मिलेगा बारती नित कला मंदिर ये पठना में देखने को में लगा बिहाराष्ट भासा पजचाद ये पठना में देखने को में लगा चित और मोर्थी कला विद्धिय सम्सूल हुदा ये पटना में है ललित नारायन में इंस्टिट्यूट ऑफ एकोनोमिक ग्रोथ एंड सोशल चेंजिंग बैली रोड पटना में है जेवियर्स फायर सेफ्टी एकडमी एस के पुरी ये पटना में है मुख वाधिर विद्याले ये भी पटना में है अगर हम लो कुलब में स्थापना वीजिक पटना में पिदीप 1297 से अधाली पूर्ट lol favored इंसे आधाया वर्थ ये भी पटना से इसके स्थापनाまぁ 1941 में हुई, अमरित वर्षा ये भी पटना से निकलता है. अगर अग्रे जी के समाचार पत्रों की बात करें हम लोग, तो सरच लाइट ये आपका 1998 से निकल दा है पटना से, हिंदुष्टान टाइम्स पटना से निकलता है, 1986 से निकल दा है, ये भी आपका 1982 से पटनासी ये तेहादी ये बतन ये 1940 से निकल दाया है पटनासी आपका ठीक है पटनासी उसके बाद आपकी भासाएं इने भी देख लीजे इनसे भी कुश्चेंस बनता रहता है ये भासाएं होगे योजिस्चेत में बोली जाती है उनका नाम होगे जैसे भोचपुरी ये आपके भोचपुर वक्सर चंपारन सारन सेवान गोपाल गंज रोहतास क सेसे एक पुरा में बोली जाते हैं है मैतली कते हैं अंगी का मैतली का एक रूप है इभागल पुर मौंगे बंका लखी सराय जमूई में बोल जी जाते है वज्जी का मैतली का पश्चमी से लिए समस्ति पूर सीतापूर सिभार मुझभफर पूर बेसा लिए स्थूर्या पूरी बंगला असम में नैपाली मैतली का समस्ट से बनी हुई भास है यह आपकी किसंज गंज जिले के डेंडा गाच पिखंड में बोली जाती है ठीक उसके बाद हैं आपकी प्रमोक जरने जलकुंड जलपे पात कौन-कौन से हैं सब्तधारा ब्रमा कुंड सोर कुंड मानक कुंड मकदोम कुंड राजगिर में स्तित हैं इस अभी कहा हैं आपके राजगिर में देखने को मिली गए गौमोक कुंड लशमर कुंड सीता कुंड रावेसुर कुंड रिसी कुंड भीमबांध सिंगारिसी भरारी जनम कुंड पंचतर कॉंड मुंगेर जिले में स्तित हैं आपकी बिहार के जल्पिपात जैसे रोह तास हो गया होगा नवाधा जिले में इस्तित है बिहार का प्रमुक जल्पिपात आपका काकूल लद्थ है इन नवाधा जिले में इस्तित आपको देखने को मिलीगा अब बात कर लेते हैं नदियों पर निर्मिट सड़क बार रेल पुल मातमा गांधी सेतू एक गंगा नदी पर है आपका पठना में सड़क मार्ग है राजिंद पुल गंगा नदी पर है मुकामा रेल बार सड़क मार्ग दोनों है सौन पुल एक सौन नदी पर है देहरी में रेल बार सड़क मार्ग दोनों है अब्दुलवारी बोल पुल एक सौन नदी पर है कोईल वर रेल बार सड़क मार्ग है बगहा चितौनी पुल एक गंडग नदी पर है बगहा में रेल बार सड़क मार्ग दोनों है पर्रेटक इस्थलों की बात करें तो पठना में हरमंदर साहिब विसाल गुरुद्वारा ही, गोलगर विसाल अन्नागार है, खुदावस्क से खाँ पुस्तकाले ये अर्वी और फार्सी की बहुमूल पुस्तकों का संगर है सहीद इसमारक, तिरंगा जंडा फैराने बालिस साथ सहीदों की समादी है, कुमरार मद्यकालीन बास्तु कलाय, जलान का कला इस संगराले है, पादरी की हविली पराचीन रॉमन कैथोलिक चरज है, पटना का संगराले मुगलवा राजपूत बास्तु कला का समशन यहां जाकरतास्रम, भारत के पितम राष्टपती, डॉक्टर राजिन पिसात का निवास है, सैप खा की मस्जिद, मस्जिद जहांगीर के पुद्ध साह जहां द्वारा इस्थापित है, सौनपुर का मिला, विश्व का सबसे बड़ा पसू मिला है, मुंगेर, अंग समराजी का क जेंद हिंदू मंदिर, वरारी गुफा, बहलेगाओं का मंदिर, मंदार पहड़ी है, गया, इहिंदू धरम इस्थले, विश्नुपाद मंदिर हैं, बोध गया, गौतम बोध को ग्यान की प्राप्ती हुई थिया, बोध्धी बैक्षिवी आपका यह नहीं है, बैसाली, भ राजगिर, राजगिर आपका गरम जल स्तरोत, हिंदू जैन बहुत तीर ते स्तलवी है, बाबापुरी, जैन दरम के पवर्टक महाभीर जी का निर्मार रहा है, स्तर, मनेर, सुफी संथ पीर, हजरत मक्खे दूम याहियक मनेरी की दरगा है, बिहार सरीप, मुसलिम संथ प किला बहमकवरा हैं आपको, सासाराम बिहार में आपके से साय सूरी का मकवरा है, इसका किला भी है, बरोनी यां तेल सोधन साला भी है, रेलवे जंक्सन भी है, बालमी की नगर, गंडग बात मरी योजना के समीप, इस्तिक नवीन नगर है, पश्टमी चंबारन जिला, पुरण देवी का मंदर है, पूरिया, भगवान नरसेंग अवतार, इस्तम्वे, महरसी में ही जनम इस्तान है, इसका, बन मन्खी, सहर साथ, तारा पीठे या, महरसी, बात कलते हैं, महान पुरुष उनके समंध इस्तान, डॉक्टर राजन पिसाथ, जो आपके प्रितम रा पीरा देई सारन से, बीर कुंगर सींग, जगदीशपुर से थे, भोगल भोजपुर, जैपेकास नारायन, सीता बदी यारा छपरा से, जैपेकास नारायन के अंदोलन से ही आपके लालू नीथिस, लोग ये ओवरे थे, ठीक, श्री किष्ण सींग, बिहारी किष्री, भोर मोंगेर से है, मंदनमिस महसी सहरसा से, महा कभी विद्याबती, विस्पी, दरवंगा से है, माभी स्वामी कुंडगराम बैसाली से, कोटिल पाठलीपुत से, चंदपुप्त मौर पाठलीपुत, सेसायसूरी सासाराम, सेसायसूरी इस कहां से था? सासाराम से सम्मझित, रा प्रजिसवरनात रेडू और राही हिंगना अरेजिया से मोहनलाल महतों बेरोगी ए गया से राजा राधी कार्मन पिसाद सिंग एक सूरपुरा से से पूजन साहे ए उन्नक से बोचपुर से सम्मंदित हैं बेविन धर्मों से सम्मंदित आपके चट्चेश इस्थान जैसे ब समंदित बहुत बहुत गया बुद्ध को घ्यान मिलाते हैं राजगर नालंदा विश्विध्याल यहीं है जैन धर्म से पाबापुरी हो गया पारसनाथ बैसाली चंपा पुरी सिक धर्म से आपका पटना इस्तिथार्विंदर साहिब हिंदू धर्म से गया पिंडदान यह से आपके डॉक्टर राजिन पर साथ इन्हें आप लोग देश रहतन भी कहते हैं अजात सत्रू भी कहते हैं संत राष्टपती भी कहते हैं जैपेकास नारायन को आप लोग नायक साहब के नाम से जानते हैं जेपी के साथ के नाम से भी जानते हैं डॉक्टर स्रीकिष्ण सींग, बिहार के स्री, डॉक्टर अनुगरे नारायन सींग, बिहार विभूती, बड़े साहब, जग जीवन राम, बाबुजी, नागारजन, बैदनातमिस, बाबा की नाम से जानते हैं, रामधारी सिंग दिन कर राष्ट कभी, कुंगर सिंग कोक्ला, खेल इस्थल हो गये, यह आपकी स्थान हो गये, खेल समट, आरा, बीर कुंगर सिंग पुलिस इस्टेडियम, और बीर कुंगर सिंग इस्टेडियम, दो इस्टेडियम है, आरा में, खागोल, जग जीवन राम इस्टेडियम, खागोल, गया में आपका सुब, सचीवाला एंडोर इस्टेडियम, ओमवेनूल हक इस्टेडियम, मितलेस इस्टेडियम, डाकताद मनोजन और इंडोर इस्टेडियम आपका पठना में देखने को मिलेगा। पूणिया की बात करें तो इंडरा गांदी इस्टेडियम, मुझभपर पुर में खुदी रामबॉस इस्टेडियम, हाजीपुर में रेलबे इस्टेडियम और हाजीपुर इस्टेडियम देखने को मिलेगा आपको। कला की अगर हम लोग बात करें तो मौर्ग कालीन कुमहार की विसाल कक्ष अस्ति इस्थम की आउसे से आमिले बास्तु कला की बात करें तो चमकीली पॉलिस्थ इस्थम एकास्म इस्थम लोरिया नंदनगड लोरिया अरे राज पश्टमी चमपारण राम पुर्वार अच्छडी आधी पिसलेते हैं गुपतकाल की बात करें तो मतला सेली से प्रभावित सुल्तान गन से प्राप्त बुद्ध की कास्मिक प्राण पालकला से बात करें पालकला की तो पत्थर तथा कांसे की मूर्थियां का निर्मार धीमन विड़फाल से लपकार बहुत धरम से प्रभावित अगर मद्दिकाल की बात करें तो सल्तनत और मुगल सेली सासाराम का स्यसाय कमकवरा मलिक बया इब रहीम कमकवरा बिहाल सरीफ साय्दौ्लat मनेर कमकवरा ये सभी आपके मद्दीकाल से सम्मन दित है उसके बाद अब अगर प्राचीन की बात करें बो तो इसमें चित कला, पाल चित कला, पांडू लिपी, चित्रण, दीवार पर चित्रण, अश्ट सहस, सरीक और पंच, रक्ष पांडू, चित लिपी, बौद्ध के जीवन के लगू चित अतांतिक प्रभाव, पटना कलम की बात करें तो पटना कलम, इसमें मुगल और वेटिस प्रभाव, लगू चित, कागज और हाती दाथ पर देनेग गीवन की चित, प्रमुख चितकार रहे हैं, सेवक राम, हुलास लाल, जैराम, दास, सिवदयाल, लाल, इसुरी परसाद फिर है आपकी मदुवनी चितकला, मदुवनी चितकला, भीती चित, अरीवन, लोकला, इस्तरियों की मतपूण भूमिगा, दीवार कपड़े, कागज पर चितकारी, पिरमुख चितकारती, पदमसरी, सियादीवी, कौसल्यादेवी, प्राक्तिक रंगों का प्रयोग किया गैसं में विहार M puedes में पिछली लोग गीत की बात किरें लोगनिती तो भागवान संकar की प्रात्ना गीतों को एक विशिश राग में गाना नाचारी मितला चित में विवाय के असर पर जाने वाले गीत को लगनी राग होली के असर पर गाय जाने वाले ओ को फाग या फागुगा चैत के महिने में एक बिसेस राग में गया जाने वाली बेयोग सिंगार सम्मंदित गीत को आप लोग चैता कहते हैं इस तरिया उन द्वारा गया जाने वाला गीत पूर्वी रवात है नगमत असफी नामक्च संगीत के पुस्तक की रचेता है राजा स्थापना वर्स हो गई इसके बारे में जो तत्थ है तर्मुक हो है बेसेस्था बिहार रिज़र्च सुसाइटी इस पटना में आपकी अगर इसकी स्थापना की बात करें तो 1915 में इसकी स्थापना हुई थी इतिहास पुरातत्य सिक्के मानक बिग्यार और दर्शन के चे आपका पटना वहु आपका पठना में उननीस स्थापना हुई त्रमासिक शोध्पत का परिकासन करता है तरह यहापका मैथली शायत परिषे इसकी स्थापना उननीस सो उननीस सो 49 में पराची नभीन मैथली गिरंथ गिरंतों का पिकासन करता है फिर्याब का विहार राष्ट भासा परिश्यत पठना में इसकी स्थापना 1950 में हुई अनुसंधान पुस्तकाले और इस्थापित परिश्यत पत्ती का पिकासित करता है फिर्याब ने सुनाओगा कासी फिसाद जैसवाल शर्ष इंटिड्यूट पठना में का है पठना में इसकी स्थापना की बात करें तो 1950 में ही इसकी स्थापना भी थी बारती इतियास और संस्किती में अनुसंधान कारेशों का निस्पादन करता है मिथिला संस्कित बिद्यापीट दर्भंगा में 1929 में इसकी स्थापना की गए तराचीन लुप्त बिद्यापर अनुसंधान एवं तराचीन संस्कित ग्रंथ के अनुवेशनर एवं पिकास्तन का कारेश करता है फ्रयाप का अरेविक एंड फार्सीयम रिसर्च इंचिट्यूट पठना इसकी स्थापना 1955 में होगी तर्यम रिषयम फार्सीयमें सोध एवजynnाहों का कारेश के लिए इसकी की ग्रिएथी इसर्च इंच्था फ्रकर जैन शांष्ठ सोध संस्थान वैसाली में है 1905 में इसकी स्थापना की गए जैन धरम साहित दर्शन हितिहास पर सोध कारी के लिए इसकी स्थापना की गई कला बमन पूडिया में है इसकी स्थापना उननीसो पचपन में हुई ललित कलाओं का प्रिचारी कारी करती है विहार उर्दू अकादमी 1975 में स्थापना हुई उर्दू के विकास से तू फुस्तकों एवं पत्तिकाओं का संपादन इसके द्वारा किया गया ठीक है आगे चलते हैं अब लो बात करते हैं नाट संस्था और संकठन ये स्थान हो गया इसका जहां है नाट संस्था और संकठन आरा कमाईनी यवानिका भोजपूर मंच युबानिती नटी नवोदय संग ये सभी आरा में और अंगाबाद नाट भारती एक्टरस युग गुर्व ये सभी और अंगाबाद में सुपोल भूमिक्या दरपन कला कें सूतधार थेटे रेस या मंधन कला फरिशत ये सभी आपकी सुपोल में गया यहां आपकी कलासं कला ने दी समनमार्ट आर्ट ललिक कला मंच नाट स्तुति ये सभी आपकी गया में मिलेगी चप्रा मैयूर कला कें सिवं संस्कितिक मंच हिंद कला कें इंदजाल मरूर्मा संस्कितिक दल इस अभी आपका चप्रा में मिलेगा जमालपुर रोवर्ट री कीशन कलब और उस्तौप ये से भी जमालपुर में मिलीगा लानापुर में बहु रूप्या, बहु रंग, नवादा में सुभादी रंग, संस्ताय, पढ़ना में रूपाक्चर, कला निंकुच, कुंज, कला दिर्मेनी, भंगीमा, त्रेयास, अरपन, अनामिगा, प्रांगड, सरजना, माध्यम, पाठली पुत कला निकुंज, विहार थेटर, कला संगम, भारती, जन नाट, संग, ये सबी आपको कहा मिलेगी, पटनावे, अगर बेगु सराय की बात करें हम लोग, तो जिला नाट परिशत, सरसुदी कला मंदिर, ये बेगु सराय, बक्सर, नवरंग कला मंच, वेहिया, भारत नाट परिशत, भागलपुर, स सागर नाट परिशत, दिशा, फ्रेमार्ट, आदस, नाट, कला, कैंद, अभिनाइकला, मंदिर, ये सबी आपको भागलपुर में, मुझव परपुर में, रंग, महनार में आपका अनंद, अभिनाइकला परिशत, सुल्तान इंगंज में, जंचेतना, और सासारम में, निरा लाख किलाब देखने को आपको मिलेगा पर यह आपके एक करा संग्राले हैं क्या है संग्राले कि देखिए इन्हें भी देख लीजें इनके नाम होगा संग्राले की इस्थापना वर्स हो गई विशेश्टा हो गई इसके बारे में पुरातात्विक संग्राले यह नालंदा में है 1917 में इसकी इस्थापना होगी उत्तरगुप्त और पाल कालीन पुरा उसिस यहां देखने को मिलेगे पुरातात्विक संग्राले 12 साली में है 1945 में इसकी स्थापना हुई मौर कालीं से पाल कालतर की आउसेस मिले है पुरातात्विक संग्राले बोध गया 1956 में इसकी स्थापना हुई बोध गया का उत्खनत मूर्थिया पुरात असेस यहां देखने को मिले गया चंदगाटी संग्रालाई दरभंगा में हैं इसकी उन्निस सो संतावन में स्थापनावी धातू लपड़ी मिट्टी और हाती दात की एतियासी काउसी सो पांडूलिपियां देखने को मिली गया संग्रालाई गया में हैं देखने को मिल इंगेxt नावादा में है Instagram मजब्यकालीन और सल्टनेद्कालीन प्रावसेश देखने को Mahehe पठना संग्राले पठना में 1917 में स्थापना हुए फिसे देदारगंज्य की पितिमा मौरकालैन से पालकाल तक कि पराचीन आवसेश जीवासम विरक्ष, मुगल चितकला एबन पठना कलम के संदर नमुने और संदर कास की पितिवाएं यहां आपको देखने को मिलेंगे अब है आपकी पुरा पुरा पुस्तकालाईओं का नाम है यह रादित पुस्तकालाईओं जिसपन बरस में इसकी स्थाफना भी वह बरस हो गया एक ठाव ठीक है? खुदाबक्स उर्दू लाइबरेरी पठना में इसकी स्थापना की बात करें तो 1891 में स्थापना कीगी कब? 1891 में पूडिया याक्का 1992 में बनाएगे 52 में 92 52 ठीक है? प्रमंडली ये पुस्तकाले की बात करें हम लो तो भग्मान पुस्तकाले भागलपूर में 1913 में सोहद पुस्तकाले मुझपरपूर में लचमेस और फगली कुस्तकाले दरबंगा में 1919 में इसकी स्थापना वी प्रमंडली ये पुस्तकाले गया में 1955 में प्रमंडली ये पुस्तकाले सहलसा 1905 में स्थापना वी सिरी नेंदन पुस्तकाले छपरा 1935 में स्थापना वी अब बात करते हैं विसिष्ट पुस्तकाले सारदा सदन पुस्तकाले लाल गंज में 1914 में स्थापना वी गेट पबलिक लाइबरी पटना 1916 में प्रभाबाती महिला पुस्तकाले पटना 1973 में, गोपाल नारायन पुस्तकाले पटना में 1912 में, बहत रामसरन दास पुस्तकाले समस्तिपूर में 1949 में, सरी हिंदी पुस्तकाले सोह सराय नालंदा में 1924 में, ग्यानिक निकेतन पुस्तकाले सीतामडी में 1946 में, गाटापूरक अनुदा दानित पुष्ट का लें सिंगा लाइब्रेडी पढ़ना में 1924 में इसकी स्थापना भी श्री कृष्ण सेवा सदन मुंगीर में 1969 में इसकी स्थापना देखने को मिली आपको ठीक है आगे चलते हैं हम लोग पर मुख धार में इस्थलों की बात कर लेते हैं मंदिरों की बात करते हैं सबसे पहले बहुत गया मंदिर गया में महावीर मंदिर पठना में विश्णूपद मंदिर गया में सोर मंदिर देव औरंगाबाद में पठना देवी मंदिर पठना म अरे राज मंदिर पूर्वी चम्पारण में देखने कुमी लगा। तुरे आपका गुरुद्वारा, गुरुद्वारा की वात किने तक्त स्तिरी हर्मिंदर पटना चिटी, गुरुतेगबाद होले गुरुद्वारा, गाए घाट पटना में। गुरु द्वारा गुरु सिंग सभा हूनिया में, गुरु का बाग पटना सिटी, मुंगेर गुरु द्वारा मुंगेर में, गुरु द्वारा हंडी साइब धानापूर, सासाराम गुरु सिंग गुरु द्वारा, गुरु द्वारा सभा एक गया में, गुरु द्वारा मैन में सासा राम जासा मस्चिद जामा मस्चिद सासा रम में पत्थर की मस्चिद वैसाली में साही मस्चिद हाजीपुर में जगट वा मस्चिद दरवंगा में संगी मस्चिद फुलबारी शरीम में तरयापकी गिर्जा Baptist या Christ Church समाहर नाले या पत ये भटना में Christ Church भागलपूर Baptist Church ये बाकर गन्य पटना में Catholic की बात करें हम लोग तो इसमें आपको देखने को मिलेगा Saint Joseph Church बांकीपूर पटना में Saint Thomas D. Aparsal Church गया में, Saint Helen Church बार में, Saint Francis असीसी Church मुझबपरपूर में, Saint Joseph Church जमालपूर, Saint Stephen दानापूर में Our Lady of Saroj Saroj Church ये आरा में, Willisade Virgin Mary Church ये बाक्सर में Nativity of the दी BBM बीदिया में, Saint Joseph दी वर्कर Church ये नवादा में देखने को मिलेगी फिरे आपकी सुपिसिद्ध बस्तु हाजीपूर में आपका केला चीनिया केला गया में तिलकुट मुझबपरपूर में आपको चीनी फेमस मिलीगी भागलपूर में शिलक का कपड़ा चूडा सासाराम में सिलवट्टा वक्सर में सुहन पापड़ी विसन की मिठाई मनेर पटना आरा किमत लड़ू फहमा से बेहिया भोजपुद या पूरी हाथ कान बाली बाड या लाई रामदारा में कोई को मिलाकर बनाई जाती जमुई रसगुला उदुवंत नगर आरा में खुरमा पीपरा सुपूल बस सिलाव खाजा मैं देखी मिठाई आगए देखने को मिलेगी आपको मितला में आपको दरभंगा मदुवनी में दही फहमस में लिगा चपरा में लिट्टी सत्तु वाला लिट्टी चोखा आप सुनते हैं लिट्टी चोखा जब यह चुनाव का टाइम होता है तो कई नेता आपके जाते हैं लिट्टी चोखा काने वही लिट्टी चोखा है अब बिसिष्ट पुरुसकार देख लेते हैं और उनकी छेत देख ल के चित में दिया जाता है चाड़िक पुरुषकार राजनिती सास्त के चित में दिया जाता है विद्यापती पुरुषकार हिंदी में लोग साहित में दिया जाता है मंदन में पुरुषकार इधरम और दर्शन में दिया जाता है, कैदारनाथ में पुरुषकार काब के चित में दिया जाता है, उपेंद महारती पुरुषकार इकलाव सिल्प के चित में दिया जाता है, गोपाल सिंग नैपाली नौगीत के चित में दिया जाता है, रामबेक् सज्ञानन सिंगा पुरुषकार अमरनाज्ञहपुरुषकार बाल सहित में दिया जाते हैं किसमें बाल सहित में पिरमुक साहित्तिकार उनकी किद्धिया है, बाडवट, कादमरी हर्चल, चंडी सतक, उसके बाद रामदारी सिंग दिनकर, और वरिसी रेडुका, हुंकार, रस्मीरती, परुसराम की वित्तिग्या, ये सबी आपकी रामदारी सिंग दिनकर की कभीता है, या उनकी रचना है भडिस्वरनात, रेडु, मेला अचल, जुलूस, पटलू बावु रोड, देग, तपा, देव की नंदन, खत्री, चंद, कांत्रा, संत्ति, काजर, की कोटरी, भूतनात, नौ लखाहार, अगर डॉक्टर राजिन पिसाद की बात करें, जो इस्थाई अत्यक्ष्ति समिधा इंडिया डिवाइडिट, चंपारन में सत्या गए, बापु के कदमों में, इस अभी डॉक्टर राजिन पिसाद की हैं, राजा राधी का रमन पिसाद सी, पुरोस और नारी, इनकी किट्टी है, डॉक्टर कुमार बिमल, मोल और मेमांसा, सरजना की सुर्ण, अंगार्स, इस संपुट सीपी के, योग मानव बापु, इस अभंग अनुवाव, अमर्द, सौंदर सास्त कितत, इस अभी डॉक्टर कुमार बिमल की हैं, ठीक है, फिर आरवट, आरवट की किर्थी का नाम है, आरवट संस्कित में है, वाजचिस्पती में भास भावती, भामती, ब्र वज्ज सूचिये, असुमेक साहब के, चाड़क, अध्थास्त, रामब्यक्च बेनीपूरी, आमेपाली, माडी की मूर्ति, चित्ता के पूल और संगमिता, विध्यापती, पदावली, किर्थी लता, किर्थी पता का, वाक्सयान, कामसूत्रम, मन्ननमिस, भाव विवेक, बिधी बिवेक, फिरे आपके जेवती ठाको, जेवती सर ठाको, दर्सन रतनाकार, वण रतनाकार, दावद, चन्दायान, विष्नु सरमा, पंच्तंत, हितोपदिष, बाबानागरुच, बड़े सुननाथ पारू, वल वन्मा, रतिनाथ की चाची, फिरे आपके सिप सागर मिस, दूब जनम छाई, राहुल संक्तियायन, दर्सन देख दर्सन, बुद्च, चर्या, विनैपिटक, और धमपत, नलिन विलोचन सरमा, दिष्टिकौन, माबदन, बिसके दाथ, साहित का इतियास दर्सन, इनकी कृतियां, केदारनाथ मिस, प्रभाद, जुआला, केकई, रितुबंस, पिक्तिया, इनकी किर्थियां, जानकी वल्लब सास्त्री, इनकी किर्थि के बाद करें हम लोग, तो काकली, गाथा, मेग गीत, अवंतिका, चिंताहास, त्रमी पिर्ष्ट, हांस बुलाया, मन की बाद, एक किरन, सो जाईया, दो तिनके का गोंसला, अस्य बु इनकी किर्थि है, साध अईमाबादी, नफसे पायदार, इनकी किर्थि है, तो यह आपकी कुछ मत्मून रचना कालते हैं, उनकी रचना है, इससे भी आपके कुश्चन्स कई बार, बन चुके हैं, 10 अगस्त 1942 की गोली कांड में सही छात्रों के नाम है, यह नाम हो गया, पिता का नाम हो गया, ग्राम हो गया यह, जिला हो गया जिस स्कूल के छात्त थे, उनका नाम हो गया, उमाकांत प्रिसास सिंग था इनके पिता का नम राजकुमार सिंग था ग्राम था नरेंदर पुरू सारन जिला का है इक ग्राम और राम मोहन राय सेमनरी कन्नौबी कच्छा था रामानंद सिंग ये लच्मण सिंग इनके पिता थे सहादत नगर के थे पटना जिला में राम मोहन राय सेमनरी कर्नौबी कक्चा का चात था पिरें आपके 37 परसाथ जहां इनके पिता का नाम था जगदीश परसाथ जहां खड़ हरा के थे भागलपूर के जलात है इनका ए पटना कॉल कॉलिजियेट स्कूल का दसवी का चात था जगपत्ति कुमार सुखराज बहादूर का पित था खराटी के थे खराटी औरंगाबाद का है बी एन कॉलिज के दुदिये वर्स का चात था देवीपाद चौदरी देविपाद चौदरी देविपाद नाच चौदरी का विटा था जमालपूर के रहने वाले थे मुंगेर जिला का गाउं है मिलर हाइ स्कूल के नौबी का कक्चा का चात था राजन सिंग शिवनारायन सिंग इनके पिता का नाम था वनवारी चक्य का था सारंगा जिला का पढ़ना हाई स्कूल के मैटरेक कक्छा का चाथ था राम गोबिंद सिंग, देवकी सिंग इनके पिता का नाम दसरत गाओं का था पढ़ना जिले में पुन-पुन हाई स्कूल की नौभी कक्छा का चाथ था अब बात करते हैं बिहार के पिथम जैसे राजपाल हो गए इस तरह के जी के भी पूछ लेता है पिथम राजपाल, जैराम दास दौलत राम पहले राजपाल कौन थे बिहार के? जैराम दास दौलत राम पिथम मुकमंत्री की बात करें तो स्री किष्ण सींग थी 1940-61 के बीच रहे सरवादिक कालावधी वाले मुकमंत्री स्री किष्ण ही रहे 1940-61 सबसे कम कालावधी वाले मुकमंत्री 37 कुमाल सींग रहे पिथम हरीजन मुकमंत्री भोला पासवान सास्तरी रहे मैं इसलिए वो लाओं क्योंकि पता है आपको MP बिहार ऐसे कुछ स्टेट हैं इनसे कुश्चन मतलब अपने स्टेट से बहुत पूंचे जाते हैं MP में दो आप सभी पर्चित हैं कि सो कुश्चन साते हैं उसमें से आपके वही 50 के करी 50 55 कभी कभी 57 कुश्चन तक MP स्पेशल से ही पूंच लिए जाते हैं तो आपको इन्हें अगर इस स्टेट की अगर कोई परिक छाप दे रहे हैं तो इन्हें देख लेना पिथम मुसलिम मुकमंत्री की बाप्त करें तो अब्दुल गपूर थे 1973 से 75 तर पिथम महिला मुकमंत्री रावडी देवी पिथम मुसलिम राजपाल डॉक्टर जाकिर होसेन 1957 से 62 असोख चक प्राप्त करने वाला पिथम बैठती स्वरगिय रडदीर बर्मा थे बिहार के पिथम महा कभी एक बिद्ध्यापती थे कौन थे बिद्ध्यापती दिल्डी की गद्धी पर बैठने वाला पिथम बिहारी था स्तेर सा है 1540 में आपको पता होगा कि इसका जो मगवरा है वो सासारम बिहार में बिहार पर सर्पिथम बिजय पाने वाला पिथम मुसलिम आकरान था बप्तियार खिल दी था सबसे पहले प्राप्त नवपासाड यूग में आउसे साब की चिरान चप्रा में बिहार का सबसे बड़ा जिला जनसंख्या की आधार पर पठना है बिहार का सबसे चोटा जिला सेखपुरा है छेतफल की दिरिष्टी से बिहार का सबसे बड़ा जनसंख्या की दृष्टी से पठना है और सबसे कम जनसंख्या बाला जिला सेख पुरा है छेत पल में भी आपका सबसे छोटा जिला सेख पुरा है जनसंख्या गन्नत्य की दृष्टी से सबसे आगे से भर है 1880, 1880, ब्यक्ति पिती बर्ट किलोमीटर में रहते हैं और वैसे भी आपको पता होगा कि भिहार में सबसे जान्दा जंसंख्या घनत है राज्यों की बात की जाए तो पितम नंबर पर है अगर नियुन्तम जंसंख्या घनत्य वाले जिला की बात करें तो कैमूर भवुगा है 488 है सरबादिक लिंगनपाद बाला जिला अपका गुपाल गन्ये 1021 है यहां की लिंगनपाद यानि कि 1000 पर ग्यारेश 1021 महला है सबसे कम लिंगनपाद बाला जिला मुंगेर है यहां 846 महला है 1000 पर ग्यार बुद्सों पर सरबादिक छेत्पल बाला जिला पश्मी चमपारण है सरबादिक साक्छार्त दर्वाला जिला रोहतास है 73,37 7,37 वैसे मामले में सबसे कम है या साक्षरता भीहर में, और सरवादिक साक्षरता दर्वाला जिला आपने देख लिए, निवन्तम साक्षरता दर्वाला जिला पूनी आए, इनक्यावंद समलोग 08, पिती सतयां की जनसिंग्या पड़िये की है, भीहर का पिता, पितम खुला वि युजना है, बिहार का पितम दूर्देशन पिसारुन किन मुझभफर पुरे, इसकी इस्तापना 1978 में की गी थी, बिहार की पितम भोजपुरी फिलिम हे गंगा मैया तुहे पिहरी चड़ेवो, यहां की भोजपुरी भासा है, देख लिएजी, बिहार की पितम हिंदी फिल बिहार का सरवादी गंधक, उत्पादक, प्रोहितास है, क्या है, रोहितास है, जानपीट पुरुसकार, पुरुसकार प्राप्त करने वाली पितम भीहारी थी, डॉक्टर रामधारी सीन, तिनकर साहब, एक बात आप लोग समझ लिए, बहुत महंती होते हैं भीहारी लोग इसमें कोई सक नहीं न दोरा है, कि आप उन्हें कम महंती मानें, पिछड़ा हुआ अलग बात हो जाती है, लेकिन अब महंती लेकिन भहुत हैं, इतना दिक्ये, भारत में पितम, बिहार के संद्र में, भारत के पितम राष्टपती, डॉक्टर राजिन पे साथ, आप लोग अध्यक्ष, डॉक्टर सचीत अनंद सिंगा थे, ये भी आपके बिहारी थे, बैटिस काल में पितम भारती राजच पाल, स्वी सिंगा, 1921 की बात से, ये भी बिहारी थे, भारत का पितम गड़ तक आरवट, ये भी साहवाब के बिहारी थे, पहला लिखित अभीलेकत, ले 1936 में हुई जिसकी पितम बैठे, तो ये भी आपके बिहारी ही थे, सबसे भारत का सबसे बड़ा रेल्वे पुल, ये है आपका अब्दुल, बारी पुल, क्वेला और सौन सन्धिका है, बारत का सबसे लापमा सड़क पुल, गांधी से तू पठना में, भारत का सबसे के गांधी भारत में पहमस होने पर सबसे चाली हुए, अगर उद्धोगों की बात करें बिलो, तो कैन सरकार के सार्वजनिक प्रवंद के भारी उद्धियों, तेल सोधक कारखाना बरोनी स्थापन, इसकी स्थापना 1964 में हुई, भारत बैगन एंड इंजिनिरिंग कंपनी इसकी स्थापना में है, सार्वजनिक प्रवंद राजसरकार के अधियन उद्धियों की बात करें बिलो, तो बिहार, बिहार, एस्टेट हैंड लूम, पावर लूम, हैंडी क्राप्स, डवलमेंट, कॉर्पोरेशन लिमिटेड पठना में है, बिहार एस्टेट, इस्टेट स्कूटर्स लिमिटेड पठना में, बिहार एस्टेट इंडेस्टियल डवलमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड पठना में, बिहार आज उद्धोगिक, विकास नेगम की नमीन उद्धोगिक संस्तान की बात करें, नायलोन उद्धियों भोशपुल, ट्रांसमीशन टावर जडी जसी डी बिहार भाडनर्स गया नहीं, ठीक है, अब आगे बात करते हम लोग, बिहार में राज शासन के दिन उद्धोगिक उद्क्रमों की बात करें, दो बिहार इस्टेट कैडिट एंड, इन्वेस्टमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड एपठना में, बिहार इस्कूटर्स लिमिटेड पठना में है, बिहार इस्टेट फूड एंड, सिबिल, सप्लाइज कॉर्पोरेशन लिमिटेड पठना में, बिहार इस्टेट फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड पठना में, बिहार इस्टेट डेरी कॉर्पोरेशन लिमिटेड पठना में, विहार इस्टेट एक्सपोर्ट कॉर्पोरेशन लिमिटेट एभी पतना में एक पतना बहुत बड़ा सहर है यहांका इसलिए जोगी है पतना विहार इस्टेट एग्रो इंडस्टी डवलमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेट पतना में विहार इस्टेट मिनरल डवलमेंट कॉर Corporation Limited क्पट्टना में बिहार स्ट्रीद्स माल लेदर स्ट्रीय एविडेग के लिमेट करें जो आपका चीनी उत्योग मिर गंज समस्तिपूर, सीवान, नर्कटियागन, दर्बंगा, मुझभफरपूर, बन्मन, मन्खी, सारन, मजोलिया, बेटा, गोपाल गन, सहाबाद, गयापतना वेतिया, महराज गन, गुरोर, मडोडा, हरी नगर, वारसली गन्ज, लोहट, रयाम, मौधिपूर, बहरानपूर, फिर आपके अगर, हम लोग आँगे, सूति बस्त उद्द्यव की रात करें, तो गयापुलवारी, शरीव, बपसर, डुम, राव, मुकामा, और मांजी, पटना, मुझभपरपूर, मुंगेर, भागलपूर, किसंगर, रेशम, उद्द्यव, टस टसर, रेशमी, भागलपूर, और गया, इरी रेशम, सक्रापूसा, रोसरा, गोगल, कच्चा रेशम, उणिया, कटिहार, मनुहरपूर, जूट उद्द्यव, कटिहार, समस्तिपूर, दर्भंगा, सहरसा, चंपर, तमाकू उद्द्यव, दिलवार कर, दिलवारपूर, मु हैनार, शायपूर, ऐउद्द्यव, गंज, बाजा, काच उद्द्यव, पठनाव, सरावद्द्यव, सुल्दान गंज, मानपूर, मुंगेर, पंचरुखी, मडोह, मडोडा, चमडा उद्द्यव की बात करें, तो दीगा, मुकामा, बाटा कंपनी का, ओ गया में भी है, अगर लोगदी उद्द्यव की बात करें, तो समस्तिपूर, वरोनी, पठनाव, अगर लोगए उद्द्यव की बात करें, तो गया पूनिया, अगर हद करगा वस्त उद्द्यव की बात करें, तो गया पठना, मदुवनी, विहाज, शरी, भागलपूर, मुंगीर, दाउद गया में चीनी मिट्टी भागलपुर मुंगिर अगनी से मिट्टी भागलपुर में अभ्यक गया मुंगिर नवादा और भागलपुर में देखने कुमिदी चूना पत्थर चूना पत्थर आपका सहावाद में पहले केमूर की पत्थार में चुनाई टन रामडेरा बहूलिय रोहितासगड़ और बंजारी सहाबाद गंदक की बात करें तो अजमोर सहाबाद कसिया और योगी योगमा कोर केमूर पहाड़ियों में डोलोमाइट आपका सहाबाद में देखने को मिली आपको तो यह थी बिहार की स्तिति आपकी और अच्छे से से पढ़ लीजे ठीक क्या स्वाइट थे यहां की चली तो आज हम लोग बात करेंगे 36 गड़ सामान ग्यान के बारे में हैं तो तो सबसे पहले हम लोग 36 गड़ की मैपस में इस्तिति देख लेते हैं कि देखिए इस में भी दिख रहा है को मिया कि यह आपका भारत है एक बार अच्छे से मैपस में द पता होना चाहिए आपको पहले मद्धपदेश का हिस्सा हुआ करता था 36 गड़ लेकन सन 2000 में इसे अलग करके नया राज्य बनाए गया था इसकी राध्धानी राय पुद्देख रहे हैं सबसे जाना कुश्चेंस आपके बनेंगे यही कि किन-किन राज्यों से सीमा लगती ह इसकी आपकी उत्तरपदेश से भी लगती है जहरकंड से भी लगती है उड़ीसा से भी लगती है और उसके बाद तेलंगाना से भी लगती है देखिये और आंध्पदेश से भी लगती है और इसकी महराष्ट से भी लगती है साथ राज्यों से सीमा लगती है इसकी समझ में आए तो यह आपकी 36 गड़ की रिस्तती और बाकी आप देखी रहे होगे मैं तो कहता हूँ हर राज्य को आप लोग क्रम से याद रख लिजे क्योंकि कुश्चन्स नीते बनते हैं और एक नाई कुश्चन्स आता रहता है परि यहीं से दर्शन कल लीजिए राज 36 गड़ राज जानी आपकी रायपूर अगर महत्य की बात करें तो इसकी महत्य आदिवासी जाती यहां बहूल राच्य यानि कि आदिवासी जाती यहां पाई आती यह खनेज और बन संपदा से संबन संपन छेते चेत्रिये जंता की आस साथ तीथ आपेट च्छाओं का पिदिग लिए नामकरन की बात करें कि 36 गड़ नाम कैसे पढ़ा इसका तो 36 गड़ों की संख्या के आधार पर इसका नाम 36 गड़ रख दिया गया कल्चुरी राजा चेदी वनसीय थे और उनका नाम चेदिस गड़ कहलाता था उनका जो र स्थापना की बात करें तो एक नवंबर सन 2000 को स्थापना हुई याद रखिए मद्विदेश से अलग करें कि 26 गड़ राज बनाए गया था किसे मद्विदेश से पहले MP का हिस्सा हुआ करता था चेदफल की बात करें तो एक लाग 35 जार 192 किलूमीटर चेदफल में पहला ह हुआ है अगर जन संख्या की बात करें तो दो करोड़ 55 लाग 45,198 ब्यक्ति हैं यहां की जन संख्या 2011 की जिन गड़ना के इनुसार बात कर रहा हूं ठीक है इन्हें से आपके पूरोस हैं एक करोड़ 28,000 28,000 895 महला है है इसमें एक करोड़ 27,12,303 अगर दस्किये एक से 2011 की बीच की विद्धी तो ए रही 22,6,30 की विद्धी देखी गए अगर हम लोग जन संख्या घनत की बात करें तो 189 व्यक्ति पिती बार किलूमीटर में निवास करते हैं कितने 189 अगर साक्षरता की बात करें तो 70,3,30 साक्षरता है इनमें से पूरोस साक्षर हैं आ कुल साक्षर बेखती होगे एक करूर 53,9,922 जिनमें आपके पूरुस हैं 88,7,893 महिला हैं 65,72,29 इस तरी पूरुस अनुपात की बात करें यानि कि लेंग अनुपात की तो यह 991,3,000 पर हैं मतलब आपके यह हैं कि 991 महिला हैं इसे ही आप लोग लिंगनपात कहते हैं संभाग की बात करें तो 5 संभागें 2011 की जंगरना की अनुसार बात कर रहा हूं 2011 पांस संभागें इसमें बिलासपुर, राइपुर, वस्तर, दोरुप, सरगुजा जिलों की बात करें तो 27 जिले हैं कितने 27 जिले हैं गाउं की बात देते हैं कि जो चत्तीस गड़ की विधान सवा सीटे हैं 90 कितनी 90 और यहां जो लोग सवा सीटे हैं गया रहे हैं और राज्य सवा सीटों कि अगर हम लोग बात करें तो पांच हैं कितनी बिधान सवा 90 लोग सवा गया रहे हैं और राज्य सवा सीटों कि अगर हम लोग बात करें तो हिंदी चत्तिस गड़ी और उर्दू भी यहां बोली जाती हैं उच्च नियाल है जो हाई कोट है यहां का बिलासपुर है हाई कोट बिलासपुर है अगर इस्थिती की बात करें इसकी तो 17 डिगरी 48 मिनट उत्री अक्छान से 24 डिगरी उत्री अक्छान से और 80 डिगरी 14 मिनट पूर्वी देशानतर से 84 डिगरी 25 मिनट पूर्वी देशानतर तक आपका विस्तार इसका ठीक है इसे याद रखिए जिस तरह से आप याद हो सकता है याद रख लेंगे अगर इसकी सीमा की बात करें तो अउत्तर में आपका उत्तर पिदेश लगता है उत्तर पशेम में पूर्पूर में आपका आंफ़ी सत अब्री सब नगता है क्या लगता है जेहार cles लगता है इसके सीमाओं की बात करें तो 6 राज्यों से लगती है कितने 6 राज्यों से एक से किनर रुपई याद रखिए सीमा 6 राज्यों से तब लगती थी जब 2011 की जनगरना हुई थी लेकिन जैसा कि आपको पता है कि 2014 में आपका नया राज्य बना था ते लंगाना तो अब इसकी सीमा ते लंगाना के राज्यों से भी लगती है तो अब टोटल 7 राज्यों से लगती इसकी सीमा ठीक है वैसे 2011 की जनगरना के रुसार अगर हम लोग देखें तो इसकी सीमा 6 राज्यों से लगती थी आपकी लेकिन अब 7 राज्यों से अगर इसके बिस्तार की बात करें तो लंबाई इसकी पूर्व से पश्चिम की पूर्व से पश्चिम की लंबाई 700 किलो मीटर है और चोड़ाई की बात करें तो उत्थर से दच्छिन की चोड़ाई इसकी 435 किलो मीटर है पर मुख अगर इसके यहां की नगर देखे जाए तो उसमें आपको मिलेंगे जैसे आपका बिलासपूर हो गया दुरुग भिलाई रायपूर अगर नदियों की बात करें तो महानादी गोदावरी नरवदा रिहन इंद्रावती देखने को मिलेगी ठीक है अगर जल्पे जल्पे पात की बात करें हम लोग चित्त कूट इंद्रावती नदी पर साथ दारा इंद्रावती कुपते सो इसावरी नदी पर इस्ते थे प्रमुख वैक्च की बात करें तो साल आम हुगा जामुन मास सागोन तेंदू अंजन खेल देखने को मिलेगा यां मद्ध परिचमी रेलवे के प्रमुह जंक्सन यहां विलासपूर और रायपूर देखने को मिलेगा हुग विलासपूर रायपूर अगर हवाइड़्डे की मात करें तो रायपूर जगदलपूर विलासपूर हवाईड़्डा दिल्ले मुंबाई कॉलकात के अंदरों से जोडा अगर यहां आकास बाड़ी आकासवाणी पिसारन केंड़ की बात करें तो चार है राएपुर जगदलपुर विलासपुर राएगळ आकासवाणी पिसारन की बात करें दोग तो आपको देखने को मिलेगा यहां हिंदी में चत्तीज कड़ी उडिया हलवी गॉंडी हिंदी चत्तीज कड़ी उडिया हलवी गॉंडी ठीक है उच्छ सक्ति के दूर्दसन ट्रांस्मीटर के इंद की बात करें तो ये रायपूर में देखना है को भी लेगा आपको जगदलपूर रायपूर और जगदलपूर कला संस्किती की बात करें आर्टेनी कल्चर की तो खेलोने, मिट्टी के आकर श्रक बरतन, लाग के सामान, लगड़ी के काम, जरी का काम, चमड़े का काम, धातू के बरतन, राजी की पिरमुख हस्तकला निर्मार में यहां देखे जाते हैं अगर पिरमुख बोलियों की बात करें हम लोग यहां, कौन-कौन सी बोली-बोली जाती है तो इसमें आपको आपको देखने को मिलेगा अगर पिरमुख समारो और उस्ताओ की बात करने तो चकदर समारो यह रायगड में रहस समारो यह बिलासपुर में पंडवानी पिसंग यह समपूनचेत में होता है परेटन की बात करने तो कबरा गुफाएं यह आपकी रायगड में जोगी मारा की गुफाएं रायगड सरगुजा और धार में के बात करें तो भोरम देव यह प्राचीन मंदर रायपूर जवलपूर सडग मारपा है बिमले सरी मंदर यह डौंगर गड में है चित्तुकूट जल्ग प्रपाथ एक जगडल जगडल पूर में आपको देखने को मिलेगा लोग नित सुगा नित करमा नित डंडा यह पिर रहस नित रावत नित सरगुल नित बार नित नाच्या नित गासिया बाजया नित पथी नित यह आपके प्रमुख नित देखने को मिलेगा नित जन्जातियों के विशेश परव की बात करें दंते सोरी ये बस्तर की जन्जातियों द्वारा मेगनाथ ये गौंड जन्जाति द्वारा रसनवा ये बैंगा जन्जाति द्वारा ककसार ये अबु जहमानिया जहमानियों द्वारा ये विसे इस परव मनाए जाते हैं बैक्ती की बात करें तो पिरमुक बैक्ती तो मोतिलाल बौरा चंदुमल चंदाकार बिद्या चरन सुकल राजिन पिसा सुकला बिर्जु महराज पदुमलाल पुन्नालाल बक्सी ये सबी यहीं के थे चतिजगर के पिरमुक मेल की बात करें तो राजिम का मेल रायपूर चंपरन का मेल रतनपुर का मेल बिलासपूर खलारी का मेला महा समुद्ध दंते सोरी का मेला दंते बाडाम ये सबी आपके मेले लगते हैं ठीक है या विदान सभा या एक सदनात्मक है यानि कि केवल बिधान सभा है, बिधान परिश्द यहां नहीं देखने को मिलेगी वैसे भी आम लोग पहले देख चुके हैं सुरू में इनकी लोग सभा संख्या 11 है, बिधान सभा 90 और राज सभा 5 है राज ये देवास आपका एक नमबर को मनाया जाता है क्योंकि आपको पता होगा, एक नमबर 2000 को, सन 2000 को चतिसगड की स्थापना की गई थी राज की पसू, जंगली भैसा, राज की पक्सी, पहाडी मेना राज की ब्यक्ष, साल, पिथम मुखने आदी, नियामूर्थी डवलू, ए सेसक इसके पिथम मुखने आदी से यह आपकी जंजातिया हैं, जैसा कि आप सभी को बताएगी, मद्वदेश और चतिसगड में सबसे जान्दा जंजातियां आपको देखने को मिलेगी जंजाति होगी, उपजंजाति होगी, निवास इस्तन हो गया है, इनका गॉंड, इसकी जंजातियां इसमें परधान, अगरिया, ओजा, नगारची, सोलहास इसका निवास इस्तन है कांकेर, वस्तत दान्दिवार बैगा, इसकी उपजंजातियां बिंजवार, नरोतिया, भरोतिया, नार, रे मेना, काड मेना इसका निवासिस्तान है विलासपूर, राजनंदगाउं, कोरवा, इसकी उपजन जातिया है पहाड़ी, कोरवा, दिहारिया, निवासिस्तान है सरगुजा, राइगर, जसपूर, विलासपूर, जानजीगिर, और आओ, इसका उपजातिया है इसमें आपको कुरुक, धनका, धांगर, कोल्डाव, निवासिस्तान मिलेगा रायगर, सरगुजा, जस्पूर, हलबा, इसकी उपजाती है हनवी, वस्तरिया, चत्तीस गडिया, कांकेर, दंतेवारा, रायपूर, दोर्ग, राजिनाद गाउं, यहां निवास करते हैं, फिर आपका भत्रा, इसकी उपजातिया है, समभत्रा, अमनेत, पित, यह बस्तर और रायपूर में आपको देखने को मिलेगी, कवर, कंबर, यह आपकी कनकार, तनवार, कमालवंसी, दूज, कंबर, पैकारा कोरिया, रायगर, यह सबी इसकी उपजातिया है, चतिसगड के पहाड़ी छित्रों में देखने को मिलेगी, बियालासपूर, जसपूर, सरगुजा, रायपूर, जानजीगीर में देखने को मिलेगी, आपको, फ्रैक कमार, यह आपको बियालासपूर, जानजीगीर, दुरुग, रायगर, जसपूर, कोरिया, सरगुजा में माडिया, अभूज माडिया बस्तर में देखने को मिलेगी। फिर्याप के विध्याले, क्या है विध्याले? इन्द्रा गांदी संगीत कलाविस्स विध्याले खेरागड में, इसकी इसस्थापना उनी सो चपन में की गई थी जब मद्विदेश और 36 गड़ एक ते तब की गई थी लेकिन आपको पता है कि सन 2000 में 36 गड़ को अलग कर दिया गया तो ये 36 गड़ वाले इससे में पहुच चुका है पंडिर रवी संकर विस्विध्याले रायपूर में इसकी स्थापना 1964 में की गीए अगर हम लोग राज्य में चिकिस्ता महाविध्याले रायपूर में है जिसका नाम जवाल लल नहरूं, मेडिकल, मेमोरीयल मेडीकल कॉलेज रायपुर है। सास्की आयूवेदिक महाविद्याले, रायपुर में देखने को मिलेगा। पसू च Autumnila महाविद्याले अंजोरा गिला में देखने को मिलेगा। इंजिरेनिंग महाविंत्याद है रायपूर विलासपुर में जगदलपुर विलाई में देखने को मिलेगा आपको और आसास की हैं हम लोग अगर विद्ध्यालेयों की बात करें इसमें तो आपको बिलाई इस्टिस्टिट्यूट ओफ ट्रकनलोजी है चत्तपती सिवाजी इस्टीवी आपको यह घुन देखने को लगा रायपूर इस्टिटीट उप टोक्नोलोजी ए वी आपको रायपूर में देखने को मिले ग़िंग़ ईस्टीट्री संकारचार कोलेजों इंजिनरिन इभी आपको बहलाई में देखने को मिले लगा विस्विध्याले की बात करें सो विथ्य विस्विध्यालै Institute of Technology गुरु घासी राम विश्विद्य हले इप बिलासपूर में देखने कुछा है अगर हम लोग बात करें यहां की किर्सी यानि की उपच के साब से क्या उत्पादक छेते हैं कहा है चावल दुरुक, रायपूर राजनाद गाओं, बिलासपूर सरगुजा, बस्तर में देखने को मिलता है गंडा दान का कटोरा भी आपने सुना होगा चावल दिख पेना होता है इसलिए दान का कटोरा भी कहते हैं से चर्टीज गड़कू गंडा आपका रायपूर में, बिलासपूर बस्तर में देखने को मिलता है तुवर, अरहर, राजनाद गाओं, कबर्दा, रायपूर, सर्गुजा, द्रुग, बिलासपुर में देखने को मिलेगा, सरसों की बात करें तो कोरिया, दंतेवारा, वाडा, सर्गुजा में देखने को मिलेगा, बाजरा, ये बस्तर, संभा, रायगर, जस्पुर में देखन को मुंग राइगाड डिलासपूर है विलासपूर में देखने को मिली गाई ठीक है है खनेज उत्पादक के बात करें या उत्पादनुद ये हो गया चया हो गए मैगनीच क्या होगए मैगनीच बिलासपूर कांकेर बस्तर दांतेवारा बॉकसाइड रायपूर रायगर्ण सर्गुजा बिलासपूर कोर्वा कबरदा बस्तर कुईलाब का कोरिया सर्गुजा रायपूर बिलासपूर रायगर्ण जस्पूर लोई हैस की बात करें तो बस्तर, सरगुजा, कांके, दंतेवाड़ा, दुरूग, ताबा, ताबा की बात करें तो बस्तर, राजिनन्द गाओं, बिलासपूर, कांके, चूना पत्तर, रायगर, बिलासपूर, दुरूग, रायपूर, जसपूर, दंतेवाड़ा, कांके, डोल पिरिनियम की बात करें तो सरगुजा, बिलास्पू, दुर्ग, हीरा आपका रायपूर बस्तर में देखने को मिलेगा, यहासी उत्पादन होता है, सैलीमिनाइट बस्तर दंतिवाना, याद रखिए उत्पादन किसी चीज का होता है, जैसे इनका खनन होता है, क्या होता है, अगर आप उत्पादन सब्द यहां यूज करेंगी, तो मुझे लगता है, बेस्ट नहीं होगा, एस्वेस्टोस, बस्तर में दुर्ग में देखने को मिलेगा, टिन, एस्ग, यहापकी बस्तर और धंतिवाडा में देखने को मिलेगा, कॉलंडम, कोचनोर बस्तर, में देखने को मिलेगा, फ्रयापके राज्य में केंद्रिय सार्वजनिक चित, और राज्य के सार्वजनिक चित और किसी उद्धियोग, विकास नेगम द्वारा इस्तापित उद्धियोगों का विवरन, दच्छिडपूर भी रेल बैगन बर्ट्रोस, रायपूर में भिलाई नगर में मिलेगी तुरुक में, इस्तापना 1955 में की गई, यहाँ आपका कच्छा लोहा इस बातादी का काम होता है, भारती ऐलूमिनियम कंपनी लिमिटेट कोरवा में है, 1965 में यहाँ बनाईगी, यह ऐलूमिनियम से संब्दी थे, फिर आपका मांडर सेमेंट वर्क्स, सेमेंट कॉर्पोरेशन ओप इंडिया, मांडर रायपूर, 1971 में बनाईगी, पोर्टलेंड सेमेंट, कोरवा सुपर थर्मल पावर इस्टेशन, एन्टी पीजी, कोरवा में, 1978 में इसकी स्थापना की, बिद्धोत उत्पादन इसका काम है, साउथ सेमेंटिश्टर्ण कोल फिर्ट्स लिमेटर बिलासफोर, 1986-86, उत्वादी द्वस्तु हैं कोईला, क्या है कोईला, अब हम बात कर लेते हैं, राष्टी उद्ध्यान और अभ्यार, इससे भी आपके कुश्चेंश पूझती रहते हैं, यह नाम हो गया, उनका छेतफल हो गया अब एक किलूमेटर में, जिला हो गया, और मुख बढ़ने प्राणी इसमें जो पाये जाते हैं, उनका नाम, इं आपके बाग तिंदुगा, बाराय सिंगा, जंगली भैसा, चीतल, सावर, गौर, किष्ण में, मात्रक में, जंगली कुत्ता आधी देखने को मिलेंगे, कांकेर गाटी, इसका छेतफल 200 वर्ग किलूमेटर है, यह आपके जगदलपुर में देखने को मिलेगा, बस्तर में, यह आपका बाग तिंदुगा, सावर, चीतल, पहाडी में देखने को मिलेगी, कुटरू, इसका छेतफल 4.45 वर्ग किलूमेटर है, कांकेर में देखने को मिलेगा, इसमें आपके जंगली भैसा, देखने को मिलता है, गुरु घासी राम, इसका छेतफल है, 1440, 705 वर्ग कि पूरिया में देखने को मिलेगा, इसका विस्तार, बाग तिंदुगा, चीतल, नील गाए, चिंका रायस में पशू देखने को मिलेगी, जानवर अगर अब्भ्यारन की बात करें, तो यह अब्भ्यारन हो गया, इनके नाम छेतफल हो गया, जिला हो गया, मुख बन पुरा इसका चीतल, भालू, गौर, और सावर, जंगली, सुगराद, आदी आपको देखने को मिलेगा, अचानक मार, इसका चीतफल 555.5 किलोमीटर हो गया, इसमें आपको बाग तिंदुगा, चीतल, सावर, गौर, भालू, जंगली, सुगर, आदी देखने को मिलेगा, तमओर प यहां आपको बाग तिंदुगा, सावर, चीतल, नीलगाय, भालू देखने को मिलेगा, सीता नदी, इसका चेतफल 555.55 किलोमीटर हो यहां आपको रायपूर में भी मिलेगा देखने को धमतरी दो जगे, इसका बेस्तार मिलेगा, बाग तिंदुगा, सावर, चीतल, पामेंट पामेंट इसका चितफल 262 km है दांति बाडा में देखने को में लीगा है जन्गली रहसा यहां देखने को में लीगा नेया यहां कि प्रमुक बन नजीम है वड़न वड़न वपारा वड़नवापारा जो भी हो 244.66 वर किलोमीटर चेत्मल फैला हुए महा समुन्द रायपूर जिले में फैले हुए यहां आपको बागतिंदुगा चीतल गौर भालूभ मुंचक एदन चौ सिंगा देखने को मिलेगा भैरमगार 149 वर किलोमीटर हमें दान्तेवाडा बागतिंदुगा जंगली भैसा साबर चीतल देखने को मिलेगे बादल कोल dus 104.45 वर किलोमीटर चेत्मल में फैला हुए जस्पूर क्या यह जस्पूर में देखने को मिलेगा यह जिले में बाग तिंदुए चीतल, सांबर गौर भालू, मुंजक, हिरन देखने को मिलेंगी स्मय। बैरम देव यह आपका 163.80 km में कहला हुए कवर दावें। बाग तिंदुए चीतल, सांबर, नील गाय यहां आपको देखने को मिलेंगी। तो यह कहानी थी आपके 36 गड़ की पूरी। यह तो नहीं कह सकता हूँ कि पूरी तरह से 36 गड़ आपका कवर हो जाता है। लेकिन आप गर बाहर ही हैं और वहां के कोई एक्जाम दे रहे हैं तो इतना पढ़की जा सकते हैं। क्योंकि देखेए जो उस स्ट्रिट में रहता है आप सोचीं बिहार में जाकर आप लोग टॉप कर जाए विहार सामान ग्यान में तो यह संभव नहीं है क्योंकि वहां का जो लोग इस थान ही है वो आप से कुछ ज़ादा जानता होगा वहां की बारे में। तो इस तरब से आपको देखती रहना है काई कि29 अब हम लोग बात करते ह्यार्यासा नियान के वारे है तो सबसे पहले हम लोग खरेयां की स्तिर देख लेते हैं मैप से एब आपको डेहरा होगा मैपस हरां ऐसे आपको आपको फूर अभारत ये तिब्बत हो गया चीन वाला हिस्सा नेपाल है भूटान है ये म्यानमार है बंगलादेश है नीचे आपका स्री लंका अफगानिस्तान उपर अफगानिस्तान नीचे पाकिस्तान प्योंके वाला हिस्सा लगता है आपका अफगानिस्तान से ठीक है कभी कभी आप लोग अरुना चल्पिदेश में भी देखते हैं क्योंकि चीन अपना कबजा, की बात करता है कि उसका छेत है, हर्याणा की बात कर रहे हम लोग, तो यह आपका हर्याणा, देख रहा है, नई दिल्ली, नई दिल्ली से आपका इसकी सीमा लगती, उत्तर से भी लगती है पंजाब उसके बाद राजिस्थान से भी लगती इस किसी है ठीक है उपर आप पंजाब देखी रहे हैं यहां उत्तरा खंड से भी थोड़ी सी मह लगती है इस तरह से यह कहानी आपके मैपस में है इसके राध्धाने है चंडिगड क्या है चंडिगड हर्याणड की राध्धानी चंडिगड देश का उत्तर पश्चिमी भाग में इसकी स्थापना एक नवंबर 1966 को ही थी एक नवंबर 1966 अगर हम लोग इसके भोगोलिक इस्तिती की बात की जाए तो 27 डिग्री 49 मिनिट उत्रियक्षांस से 30 डिग्री 55 उत्रियक्षांस तक और 74 डिग्री 27 मिनिट 8 पूर्वी देशांतर से 77 डिग्री 36 मिनिट 5 पूर्वी देशांतर इस्तित्य इसे इस तरह से याद रखिए 27, 29, 30, 55 74, 278 77, 365 जिस तरह से आपको याद हो आपको बस याद रखना है ठीक है कोई भी तरीका अपना सकते हैं आप लोग सीमाओं की अगर बात करें तो उत्तर में आपका हिमाचल पिदेश दच्छेड और पश्चे में राजिस्थान फूर्म में आपका उत्तर पिदेश उत्तराखन और दिल्ली उत्तर पश्चे में आपका पंजाब और चंडीगर देखने को मिलेगा क्या होगा चंडीगर भी देखने को मिलेगा आप लोग जाते हैं इसकी राध्धानी भी चंडीगड है चंडीगड क्या है कि एक कैंसासिक पिदेश भी है छेतफल की बात करें तो 44,400 वारेवर किलूमीटर छेतफल में फैला हुआ है अगर जंशंक्या की बात करें हम तो इसकी जंशंक्या है आपकी दो करोड तेरेपन लाग इंक्यावन हजार चारसो बासट वेक्ति एनमेसे पुरोस हैं एक करोड चौटीस लाग चौरानवे हजार सासो चौटीस मैला हैं एक करोड अठारे लाग शहपन हजार सासो ऋटथाज अगर दसकी बिद्धी की दर की बात करें तो 2001 से 2011 की बीच में नो उन्नीस दिसमलोर नव्य पितीसत की बिद्धी देखी गई है जंशंक्या में जीरो से छे वड की आयू की जंशंक्या की बात करें तो यहां है 33,8721 33,8721 इस मैंसे बालक हैं आपके 18,43,109 बालिका हैं 15,37,612 लेंगन पात की बात करें तो 0 से 6 वर्स की आयू में लेंगन पात है 834 सबसे कम 834 अगर इस्तरी प्रोस्त की बात करें अनपात की तो 889 है महला हैं पिती हजार पुरसों पर सबसे लेंगन पात सबसे कम लेंगन पात यहीं देखा जाता है 889 ठीक है जनसंग की अगनत की बात करें तो 573 ब्यक्ती पिती ब्यक्ती किलोमीटर में रहते हैं साक्चरतापकी 75.6 पिती सत है जिसमें से पुरस हैं आपके 84.1 पिती सत महला हैं 65.9 पिती सत अगर पुल साक्चर ब्यक्तीयों की बात करें तो एक करोड 65,9988 है जिसमें से आपकी महला हैं 97,994,66 और महला हैं इसमें से पुरस हैं आपके इसमें जिले हैं आपके 22 उच्चन्याला है चंडीगर राज का दिवस मनाये जाता है राजी दिवस एक नवंबर को परवत की बात करें तो उत्तर में सिवालिक फाहडियां और दश्च्र पस्चिम में अरावली परवसेनियां लगी हुई हैं से अगर यहां की प्रमुख नदियों की हम लोग बात करें तो यहां की प्रमुख नदिया हैं यमना, घगर, मारकंडा, बढकल, सावी, इंदोरी प्रमुख नदियों की बात करें तो अंबाला, गुडगाओं, हिसार, करनाल, कुरुछेत, रोहतग, फरीदाबाद, सिर्षा, सौनीपत, जिंद किर्सी की बात करें तो 75,30 लोग किर्सी कार में सलगने हैं, कितने 75,30 एक बड़ी आबादी किर्सी पर निर्वर करती हैं तो यहां आपके फसलों की अगर बात करें हम लोग, तो यहां आपका चाबल बाजरा, जो, चना अजुआरी गेहूं, गन्ना, तिलहन का पास, अत्य देख बिक्सित, दुख्द, उद्ध्यो भी यहां बिक्सित हैं खनिच की बात करें तो लोई हैस्क, आपका महंदगड में, चूना पत्थर, अमबाला महंदगड, काज की बालू, ततना सिलेट, गुडगाओं, डोलोमाइट, चेनी मिट्टी, संगममर, गरिफाइड, दुललम मिद्दाय, इमालती पत्थर, यहां खनिच की रूम में बि अंसपतिगी, साइकेल, कार, मारूती उद्ध्यो, लिमेटेड गुडगाओं, स्तेलाई मसीन, इंजिनरिंग के सामान, वर्स्त और कागर उद्ध्यो, राजदूत मोटर साइकल की फरीदाबाद में इसकी कमपणी यहां उद्ध्यो है, एसकोर्ट, टेक्टर और केलवीने फरीदाबाद में देखने को मिलेगा बनता है, चीनी टेलिवीजन सेट, काज का सामान, पीतल की बस्तु हैं देखने को मिलेगा, अगर हम लोग हर्याणा के परेटन स्तलों को भी बात करें, तो बढखल जील एफरीदाबाद में हैं, दपचीक होडल, जंगल बवलर धार होडा, कर्ण जील उच्छना, मैकपाई फरीदाबाद, काला तीतर अबू सहर, किंग फिसर अंबाला, राजन्स सूरजकुंड, इसका इलार्क पानीपत, सोहिना, सुल्तान पुरपक्ची वि यादवेंद, गार्डन, पिंजोर, चीड, वन के पिसेद मोजनी इस भी हाग मिलेंगी, अगर प्रमुक परवत और तिवारों की बात करें हम लो, लोहाडी, यहांका प्रमुक तिवार है, टिका, यहांका प्रमुक परव्वी है, अगर प्रमुक बिस्भिध्यालायों की की बात करें तो चौत्री चरंसिंग किरसी विस्विध्याले यह आपका हर्यानव में ही देखने को मिलेगा हिसार गुरुचेत विस्विध्याले कुरुचेत महर्शी दयानंद सरसुती सुरी महर्शी दयानंद विस्विध्याले रोहितक गुरु जंबेस विस्विध्याले यह हिसार में है अगर अगर वंद्हान मंद्दि की बात करें तो एक सद नात्मक है यानि कि बिदान सभा यहां की वड़ें बिदान परिश्चत नहीं है है कि लोग्व़ा सदस्वा की संख्या 10 से वे जंडान सबाके संख्या नभ Sultan HS और राजसवा सदसों की संक्या 5 है ठीक है लोकसदवा सदस संक्या 10 विधानसवा सदस संक्या 90 राजसवा सदस संक्या 5 है प्रमुक अगर हम लोग रेलेवे स्टेस्टनों की बात करें है तो इसमें अम्बाला कुरूचित हवाइड़ों की बात करें तो हिसार पेंजहों कर नाल नौल भिवानी बनक्राड़ी विहार की बात करें तो सल्तानपूर् पक्चिविः गुडगाओं गुडगाओं अनु संधान के अन्द की बात करें तो हम लोग National dairy research institute करणाल नेशनल dairy research institute करणाल में है अगर हम लोग राज्किय पसू की बात करें तो काला हिरन है या कर राज्किय पक्ची काला फैंकुलीन है राज्किय बैक्च पीपल है और राज्किय पुस्प आपका कमल है तो एक कहानी थी कुछ आपकी कुछ मत्पूं पॉइंट इसमें हर्याणा के बारे में हैं अब हम लोग बात करते हैं हिमाचल पेदेश के बारे में यानि कि हिमाचल पेदेश का सामन ग्यान देखते हैं हम लोग तो सबसे पहले हम लोग इसमें इसकी मैपस में इस्तिती देखते हैं आके कहां है आपका हिमाचल देखिए आपका प्यारा भारत इसमें प्यारे भारत में यह है आपका हिमाचल पिदेश मैं बार बार बोल रहा हूं इन सभी राज्यों को करम से रट लीजे हिमाचल इसकी सीमा आपकी उत्तरपेदेस से भी लगती है हर्याणा से भी लगती है पंजाब से भी लगती है जम्मू कसमियों से भी लगती है और इसकी सीमा अब लगदाग से भी लगती है क्योंकि अब नया राज्येक केंदसासित के लगदाग बन चुका है तो इससे भी लगती है और तिब्बद वाले हिस्से से भी लगती है इसकी सीमा चीन से ठीक है तिब्बद वाला जो चीन का हिस्सा है इससे भी लगती है तो ये कहानी है आपके हिमाचल पिदेश अब चलते हैं हम लोग इसके जो तत्थे होने देख लीजिए राज्जे माचल पिदेश इसकी राध्धानी सिमला होगी राध्धानी क्या होगी सिमला यह आपका यह देश की उत्तरी सिमान्त पिदेश में बसा हुआ है देश का उत्तरी सिमान्त पिदेश है अगर इसकी पहबोली की स्तिती की बात उत्तर से उत्तरी अक्षांस और 33 डिगरी 12 मिनिट तक फैला हुआ है उत्तर में देशांती ये विस्तार की बात करें तो ये 75 डिगरी 47 मिनिट पूर्ब से 89 डिगरी 6 मिनिट पूर्ब तक फैला हुआ है तो इसे किसी भी तरह से आपको याद रखना है फिर चाहे आप लोग 32 बारे 32 याद रख लिजे 33 बारे याद रख लिजे याद रखे ये अक्षांस है और ये आपकी देशांतरी विस्तार है 75 डिगरी 47 यानि कि 75-47 पूर्ब से 806 पूर्ग तक फेला हुआ है अगस्की भौग लिक सीमाओं की बात करें तो बात भी कर चुक है मैपसर भी देखा चुक है कि उत्तर में से जमभू कस्मीर और आप जम.कस्मीर को आपको पता है कि अक्ष介.भू कस्मीर और लगदा ये जम.कस्म.कस्म. तो दोनों की सीमा하세요 हिमाचल पदेश से लगती हैं, 12.000 में आपका हर्याणा, 12.00 पूर में उत्तराखंड उत्तरपिदेश, 12.00 पश्छे में आपका पंजाब और पूर में आपका तिबबत जो चीन का हिस्ता है, इसकी सीमा लगती हैं, अगर इसके छेतफल की हम लोग बात की जाये, तो इसका छ 673 किलोमीटर छेट फल में फैला हुए है हिमाचल के अगर यहां की जनसंख्या की बाप करें तो 68,64,602 ब्यक्ति रहते हैं तोटल जनसंख्या कितनी है यहां की 68,64,602 इनमें आपके पूरोस है 34,81,873 उमाहिला है 33,82,729 इसकी अगर दसकी बिद्धी की बात करें 2001 से 2011 के बीच की बिद्धी तो यह 12.935 की बिद्धी देखने को मिली है 0 से 6 आयू वर्स की जनसंख्या की बात करें तो 7,77,898 इनमें आपके बालक है 4,7,469 बालिकाए है 3,7,449 अगर हम लोग लिंगन पात की बात करें इसके लिंगन पात 0 से 6 वर्स आयू में तो 909 है और साक्षरता की बात करें तो 82,8 पिती सत हैं जिनमें से पुर्स हैं 89,5 पिती सत महिलाए हैं 75,9 पिती सत कुल साक्षर व्यक्तियों की बात करें तो यह हैं 45,49,736 जिनमें से पुर्स हैं आपके 27,52,590 महिलाए हैं 22,187,146 अगर हम लोग लिंगन पात की बात करें इस्तिरी पुर्स की तो 900,72 महिलाए हैं पिती 1,000 पुर्स मफर अगर जनसंख्या घनत की बात करें तो 123 बेक्ति पिती बार किलूमीटर में निवास करते हैं कितने 123 बेक्ति मुख्भासा की बात करें हम लो तो यहां मुख्भासा हिंदी अनभासाओं में पहाड़ी तता उसकी उबोलियां जैसे मंडाली हो गया कुलूती तांगडी लहोडी जिला की बात करें हम लो तो जिलों की संख्या बार है हैं और यहीं आपको बता देते हैं हम कि जो आपका यहां की इसकी स्थापना 1971 में हुई यहां आपकी 68 इसका उच्छ नियाला की बात करें तो इस सिम्ला में है हाई कोट सिम्ला में फ्रमंडलों की संख्या यहां तीन है जिनने सिम्ला मंडी धर्मसाला राजी दिवस मनाया जाता है 15 अपरेल को परबत की बात करें तो सिवालिक पिर बंजाल जासकर तथा महाहेमाले की चोटियां यहां देखने को मिलेंगों प्रमुक सिखर की बात करें हम लोग आएक तो हैं सिल्ला इसकी हुंचाई है 7026 मीटर फिर आपका रीयो फर फर ग्याल इसकी हुंचाई है 6701 मीटर फिर आपका द्यों टिबबा इसकी हुंचाई है 6000 मीटर फिर आपका परगोण 6400 मिटर चूड उंचाई है 3637 मीटर दर्जों की बात करें हम लोग यहां दर्जी भी पाए जाते हैं तो बारा लाचा ला यह आपका 4883 मीटर उंचाए लाहुल लगदाक में देखने पीन पारबती 3319 मीटर कुल्लू लाहुल तथा चुवारी यह आपका है 3150 मीटर चमबा कांगणा जोड़ता है यह तर्रा अगर नदियों की बात की जाए हम लोग तो यहां नदियों आपको देखने की मिलेगी सतलज, ब्यास, चीनाव रावी टॉंस, गिरी और वाटा जीलों की अगर हम लोग बात करें तो पारसगर, रेवल सर अगर बांध जीलों की बात करें तो गोविंद सागर जील एबं पॉंग पांध यहां देखने को मिलेगा सिचाई तथा जल की बात की जाए तो इसमें आपको मिलेगा देखने को सिचाई गिरवाटा भाबोर साह पितन, साह नहर परियोजना अगर बिद्दुत परियोजनाओं की बात करें तो इसमें आपको देखेगा तो उत्रिवाग में ऊस्ट ने करा उसिटरी तो में धर्शा रबादिक बर्सा वाला पारिस्ता नेया धर्म साला है 340 cm यहां बार्षा देखने को मिलेगी अगर और बार्षिक बर्षा की बात करें तो 181 सीध असमलो एक सेंटीमीटर देखने को मिलेगी अगर तामबान की बात करें तो गिरिज यानि की गर्मी के समय में 18 डेगरी सेंटीमीटर और सीध काल की बात करें तो ऑसर दो डिगरी सेंटीमीटर देखने को मिलेगा फिर आपके परवर्थी है नगर इसमें आपकी डलहोजी हो गया धरमसाला कुल्डू रेनुगा चंबा खजियार कसौली कालका लाहौल सोलन मनाली चायल कोपरी नारकंड़ अन्यप और फिरमुक्नगर की बात करें तो परवान हुग गया मंदी रामपूर सुंदर नगर विलासपुर पालंपुर जोगिंदर नाहन सिर्मोर शिरसोर उना के विदार मंदल की बात करें तो एक सदनात्मक हैं यहां बिदान बंदर बिदान सभाय बिदान सभा में सीटें 68 हो गए लोग सभान में 4 हो गए राज सभा में 3 हो गए पहले भी बात बता चुका हूँ आपको ठीक है? तेने यह किरसी की बात करें तो यहां की एक बड़ी जनसंक्या 76 पिती सथ लोग किरसी ब्योसाइच से जुड़े हुए है बैसे तो भारत में देखते हैं किरसी पिदान देशे भारत तो यहां सब जाना ही कुछ लोग जुड़े हुए पिरमुक फसलों की बात करें तो गेहु मक्का चाबल जौद दालें आलू सबजियां तिलहन आपको देखने को मिलेगे पिरमुक फल की बात करें तो सेब नासपाती खुबानी अंगूर आलू चा रसदार फल आलू बुखारा आंडू सोपारी यह सभी देखने को मिलेगे बन की बात करें तो कुल छेत के 68 68 पितीसद भाग पर बन जिसमें आपका इमार्थी लकडी इनन की लकडी गौन बिरोजा प्राप्त होता है खनेज चट्टानी नमक मंडी जले की दांग गुमा खाने चूना पत्थर विलासपूर सिरमोर मंडी सिलेट विलासपूर चम्मा सिरमोर जिफशं सिरमोर एउरेनियम कुल्लू गाटी विराइटस डौलोमाईट पाइराइटस पिरमो खुद्धियोगों की बात करें परवानू इलेक्टोनिक खुद्धियो थोजाई सेमेंड पॉलटा साहब और बर बिलासपुर धरमकोट सिर्मोर सराप सोलन अखबारी का ज़े यहां पिर मों खुद्देग देखने को मिलेंगे और आपने देखा होगा यह आपका सतलज ब्यास बेसन पर मिलेगा तारभीन का तेल बिलासपुर साहन नाहन बंदूख निर्माण नाहन अन्य उद्देगों की बात करने तो लकडिक पर खुदाई का काम गलीचा निर्माण चीनी उद्देव चमड़े की वस्तुएं उनी कंबल मिटी के वर्तन बिरोजा तियार करना विद्दुद मौटने विद्दुद बलब अदिध्र गडियों के पुल क incarn那我們 आदि देखने को मिलेंगे विद्द्दी विष्विद्द्दुद हे घंचल पिदेश मैं विष्विद्द्द्दی शिम्ला में हिमाचल पिदेश किर्सी विष्विद्द्द्द्द्द wipes रंपूर में 1978 में स्थापना हुई डॉक्टर वाई येस परमार यूनिवर्सिटी और फार्टी कल्चर एंड फॉरेस्टी इस सॉलन में 1985 की स्थापना हुई अवाई एड्डों की बात करें तो जब्बार हार्थी इसमला में मिलेगा देखने को भंठार कुल्लू गाटी में गगल कांगडा मे यहां के पर्याटन केंदों की बात करें तो कुल्लू, कांगडा, रवी घाटी, सिमला, डलोजी, धरमसाला, कसोली, सोलन, चैल, खुपरी, आधी परवर्ती ये दर्षनी ये स्थलें यानि की घूमने लाए तीर थ्याक्तियों के लिए ज्वाला जी, चामुंडा देवी, चिंतु पूर्णी, रेनुका खोल सर, देवदत सिथ, नैना देवी उलेखनी है, नारकंडा, इसकींग, हितु परवानू, ये सभी देखने को मिलेगे राष्टी ये पार्क की बात करें हम तो गरेट हमालें, नैस्टी पार्क, रोहिला, राष्टी पार्क, कुलू देखने को मिलेगे बंद पराणी हैं बिहारी की बात करें, सिकारी देवी अब्यारन, मंडी बनाली, चायल, धरन गाटी, गोबंद सागन सो देवम अनुसंधान के इंद्रों की बात करें, तो बिज्ञानी उद्धोगिक अनुसंधान परिशाथ कॉंपलेक्स पालंपूर में देखने को मिलेगा सेंटर पोटेटो रिसर्च इंस्टीटूट सिमला में देखने को मिलेगे नैशनल बायलोजीकल लेवरिटी पालंपूर में देखने को मिलेगा, फ्रे आपके उद्धोगिक संस्थान, नायन फाउंडी लिमेटिन नहान में है, राजकी पसु यहां का हिमतिंदुगा है, राजकी पक्षी वेस्टर्ण टेग्रोपन है, राजकी बैक्ष देओदार है, राजकी पसु रोहो रोहो डूर्ण है, ठीक है, तो यह था आपका हिमाचल पेजिस की कहानी, ठीक है, कुछ पिरमुक तथी बताये जा रहे हैं इसमें, याद रखे, क्योंकि आप समझते हैं कि कि किसी भी राजी के बारे में बात की जाए, तो वैसे आप लोग उसमें बारत का बुगूल आपने देखा है, उसमें देख चुके हैं, बारत की समिधार में देख चुके हैं, सभी राज्यों को लगवग, तो कबर तो आपके वैसे हो जाते हैं, लेकिन अगर कुछ जानदा ही विस्तार से आपको पढ़ना है, तो कोई बुक्स खरीद लिजे, अ इसमें आपका जारखंड यहां पढ़ता है, लेकिन हम लोग मैपस में अच्छे से भारत की मैपस में इसकी स्तिती देखते हैं पहले, यह हमारा प्यारा भारत का नक्सा है, इसमें आपका जारखंड आपको देख रहा होगा, चलते हम लोग जारखंड की तरफ, यह है आप आपका जारगंड ठीक है तो इसकी सीमा आप देख रहे हैं कि उडिशा से भी लगती है इसकी सीमा आपकी यहां उत्तरपेदेश से भी लगती है यहां उपर पटना से और इसके बाद यह पश्चिमंगाल है आपका उडिशा, 36 गड़, उत्तरपिदेश, पटना, मतलब बिहार, और उसके बाद पश्च बंगाल इसकी सीमा इनसे लगती है, क्योंकि आपसे पूंच सकता है बिहार, जारखंड, PCS किसी भी एक जाम में कि कितने राज्यों से लगती है, तो आपको बता देना है, उत्तरपिदेश, 36 गड़, उडिशा, पश्च मंगाल, बिहार बिहार से तो आप लोग जानते हैं, क्योंकि बिहार से ही तो अलग होकर बना है आपका जारखंड राज इसकी रादधानी की बात करें तो राची है, इसकी रादधानी, याद रखिए हम सभी ये आखड़े 2011 की जनगणना के नुसार बात कर रहा हूँ, 28 वे राज्य की रूम में इसकी तिथी आने की तिथी ये 15 नवंबर सन 2000 में बना, 28 वे राज्य की रूम में बना थे, ठीक ह फिर आपने देखा है, 29 वे राज्य की रूम में आपका तेलंगाना बना, उसके बाद आपने देखा है, 2019 में आपके जम्मू कस्मीर को दो भागों में बाट दिया गया, एक लद्दा, दूसरा जम्मू कस्मीर, तो अब आपके 28 राज्य बचे हुए हैं, हम 2020 में बात कर र इसके मात की बात करें तो अनुसूचित, जन्जाती, आदिवासी, वहूल लाच्य, खन संपदा का विपूल भंडार भी है, अनेका अनिक खनेजों का एकाधिकार भी है, जार्खन का, एक उद्द्युक सिंखला वाला राज्य जार्खन, नामकरण की बात करें तो आदिव गोली किस्तिती है आपकी 21 डिगरी, 58 मिनिट, 10 सेकंड, उत्तरी अक्छांस से, 25 डिगरी, 19 मिनिट, 15 सेकंड, उत्तरी अक्छांस तर, देशांतर ये विस्तार की बात करें, 23 डिगरी, 20 मिनिट, 50 सेकंड, पूर्वी देशांतर से, 88 डिगरी, 4 मिनिट, 40 सेकंड, पूर्वी देशांतर तक इसका विस्तार है इसे आप किसी भी तरह से याद रख सकते हैं अगर हम लोग राजी के विस्तार की बात करें तो लंबाई उत्तर से दच्छन तक इसकी 380 किलोमीटर है और अगर पूर्फ से पश्चम तक की चोड़ाई की बात करें तो 463 है कितनी 463 जैसे यह है ठीक है इसे माल लीजिए आपका जहर करें तो यहां से आपकी उत्तर से दच्छन तक की 380 और पूर्फ से पश्चम तब की 463 सीमाओ की बात करें तो राजी की उत्तर में बिहार इसका दच्छम में उरिसा पूर्फ में बंगाल ओ पश्चम में चतिजगड़ उत्तर में उत्तर पिदेश आपको मैपस में भी हम लोग बता चुका हूं प्रमंडल की बात करें तो इसके प्रमंडल चार हैं पलामू संथाल परगना उत्री चोटा नांगपूर दच्छडी चोटा नांगपूर गठन की समय इसमें अठारे जिली थे वर्टमान की बात करें 2011 की जन्गर्मरा केर्म सार तो 24 जिली है अनुमंडल 35 है प्रखंडों की स ठीक है उसके बाद आंगे हैं आपका उच्छ न्याले की बात करें तो जारकंड उच्छ न्याले हैं देश का 21 बा उच्छ न्याले बना था आपका जारकंड उच्छ न्याले अगर इसके छेतफल की बात करें हम लोग तो 89,716 वर्ट क्लिवीटर में यह फेला हुए 89,716 जन्सेंख्या की बात करें तो 3,39,88,134 ब्यक्ती हैं इन मैं से पुरुस हैं आपके 1,79,3,315 महला हैं 1,60,57,819 अगर दसकी यह विद्धी की बात करें यानि की 2001 से लगाकर 2011 तक की विद्धी की बात करें तो यह आपकी 22 देसमलो 4,30 की विद्धी देखी गए जन्संख्या में जीरो से च्छे वर्स की आयू की बढ़ की जन संक्या की बात करें तो 53,89,495 है इसके बाद आपका लिंगनपाद की बात करें ये जीरो से च्छे वर्स की आयू में लिंगनपाद की बात की बात की जा रही है 948 है कितना 948 अगर लिंगनबाद की बैसे बात करें तो 949 है पिती हजार पोर्सों पर 949 महला है अगर जनसंग की अगनदत की बात करने तो 414 वेक्ती पिती वर किलूमीटर में रहते हैं साक्षरता की बात करें तो 66.430 है इसमें से पुरोस हैं आपके 66.830 महला हैं 55.430 कुल साक्षर वेक्तियों की बात करें तो 1 करोड 83,289 वेक्ती साक्षर हैं इनमें से पुरोस हैं आपकी 1 करोड 8,82,519 महला हैं 54,45,550 अगर राज जी की भासा की बात करें तो राज जी की भासा है हिंदी और अन भासाओं की बात करें तो संथाली हो गई मुंडारी, हो, उडिया, बंगला बिधान सवा की बात करें तो यहां एक सदात्मत बिधान मंडल हैं अकेली विधान सवा हैं ठीक है विधान सवत सदसों की संख्या बात करें तो 81 पिलस 1 यानि की बराबर 82 जन मैं से 81 आपके निर्वाचित होते हैं जनने जनता चुनती है एक सदस को एंगलो इंडियन होता है कैसा होता है इसे आपका राजपल चुनता है मनुनीत किया जाता है लोग सभा एंगलो इंडियन सवा से लोग सभा सदसों की बात करें तो 14 संग क्या है यहां राजपल सदसों की बात करें तो आपकी 6 है इस पिकार आपकी 82 चौदे 4 6 राजपल में 6 हैं लोग सभा में 14 हैं और विधान सभा में 82 हैं प्रमुक नगर अगर हम आके देखें तो इनके प्रमुक नगर हैं आपके राची जमसेतपोर, वुकारो, धनबाद, पत्रादू, हजारी वाग, ग्रेडी, देवगार, दुमगा, मदूपव, राचकी ये पसू की बात करें तो हाथी यहां का, राचकी पक्ची कोयल है, राचकी पुस्ट पर यहां का पलास है, सरवादिक उचाई जल्पपात आपका हुन्रू है, इसकी उचाई चोहतर मीटर हुच है, साची की सवड रेखा नदी पर यह आपका जल्पपात है, अगर सरवुच सिखर की हम लोग बात की जाए, तो पारसुनात है, इसकी बात करें तो यहां मक्का आपका हजारी बाग राची पलामू संथाल परगना में देखने हुमलेगा, रागी यह हजारी बाग पलामू में, जो पलामू में, बाजरा हजारी बाग राची सिंग भूम संथाल परगना में, मिस्ता यह संथाल परगना राची हजारी बाग सि और तिसी यह पलामों में ठीक है उसके बाद अगर विश्व विद्यालेयों की बात करें यहां कि जारकंड की तो राची विश्व विद्याले यह राची में 1992 में isकी स्थाफना की गई. विडला इंस्टिटीट अपनों के टेकनॉलोजी विस बिर्ध्याले मे इसरा राची में हैं. इसकी स्थाफना उन्नीस सौपचपन में हुई. इन्देन स्कूल अपनीस सॉचपईस में की गई. यानी कि बहुत पुराना स्कूल है. अगर हम लोग चिखिस्सा महाविध्यालेओं की बात करें तो राजेंद मेडिकल कॉलेज ये राची में है इसकी स्थापना आपकी 1960 में हुई M.G. M. Medical College ये आपका जमसेत मुर में देखने को मिलेगा आपको इसकी स्थापना 1961 में की गई पार्टलीपुत मेडिकल कॉलेज ये धनबाद में देखने को मिलेगा इसकी स्थापना 1971 में की गई हॉस्पीटल पूर मेंटल डिजिज कांके राची में है राची में 1918 में इसकी स्थापना की गई विधिमाद मिध्यालेओं की बात करें तो छोटा नांगपुत लॉ कालीज राची में है 1954 में इसकी स्थापना लॉ कालीज हजारी वाग में है इसकी स्थापना 1977 में की गई अब बात करते हैं पिसा असनिक शरचना की तो ये प्रमंडल हो गए इसके बाद ये मंडल हो गए मुक्untした हो गए अनुमंडल हो गए पलामू यह प्रमंडल है इसके मंडल की बात करें तो इसमें पलामू है इसका मुक्याल है डाल्टेन गंज इसमें अनुमंडल आता है डाल्टेन गंज हुसेनाबाद लातिर और चतरपुर इस चतरपुर आपका याद रखिए जारखंड वाला है एक चतरपुर आपका MP में जिला है ठीक है इसमें पलामू में दूसरा मंदल है आपका गड़वा इसकी मुख्याले गड़वा है और अनुमंदल गड़वा नगर उठारी है उठारी संथाल परगना इसमें आपका दुमका इसका मुख्याले दुमका अनुमंदल दुमका सदर जाम ताड़ा दूसरा है अगर उत्री छोटा नांपुर की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा हजारी वाज इसका मुख्याल है हजारी वाग हजारी वाग राम रामगर्ण वरी इसमें अनुमंदल सामिल है कुरडमा कोड रमा इसकी रात मुख्याल है कोड रमा है इसमें अनुमंदल कोड रमा है चत्रा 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 धनवाद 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 बुकारो बुकारो चा कोटा नागपूर इसमें आपकी राची आता है इसका मुख्याला राची है इसमें अनुमंडल देखने को मिलेगा राची सदर कुटी गुमला गुमला इसका मुख्याला है गुमला सिम्डेगा इसका मुख्याला इसका अनुमंडल है लोह रदग्गा इसमें अनुमंडल लो लोहर दग्गा है पश्चमी सिंग भूम इसका मुख्याले चाईवासा है अनुवंडल सिंग भूम सदर सराय केला चक धरपुर पूर्वी सिंग भूमी मुख्याले जमसेद पूर डाल भूम और घाटसी इसके अनुवंडल है अब चलते हैं हम लोग पसू पसू चिकसालाओं की बात कर लेते हैं विहार वीटनरी कॉलेज ये राची में देखने को मिलेगा राची वेटनरी कॉलेज राची में मिलेगा 1964 में राची कॉलेज और बेटनरी साइंस एंड एनिमल एस बेंडी ये राची में मिलेगा देखने को अगर इंजिनेरिंग की बात करें हम लोग इंजिनेरिंग महाविद्य हलायम की तो यहां मिलेगा विर्शा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलोजी डीम्ड यूनिवर्सिटी का इसे दर्जा मिला हुए यह आपका सैंदरी धनबाद में देखने को मिलेगा इसकी स्थाफना में इस तरह राची में देखने को मिलेगा इस तरह आपके किर्सी महाविद्याले बबानिकी वानिकी महाविद्याले राची एग्रिकल्चर कॉलेज राची में स्थापना इसकी 1955 में कीगी फैकल्टी ऑफ फॉरिष्टी राची में विर्सा किर्सी विस्विद्याले राच से संबत देए प्रयोक चालाओं की बात करें और अनुसंधान केंद तो यहां कुष्ट रोक अनुसंधान केंद राची में देखने को मिलगा इंडियन लाथ रिसर्च इंस्टिट्यूट नामकॉम राची में है 1925 में इसकी इस्थापना की गए सेंट्रल माइनिंग धनबाद में मिलेगा देखने को 1948 में इसकी स्थापना की गए सेंट्रल फ्यूर रिसर्च इंस्टिट्यूट जादुगोण इसकी स्थापना 1947 में की गए कब 1947 में तरह आपका नेशनल तो metallogical levels में देखने को मुलेगा Research and Development Center for Iron and Steel या आपका राची में देखने को मिलीगा आपको पुस्तकालेयों की बात करें हम तो राजी पुस्तकाले राची में इसकी स्थापना 1903 में राजी पुस्तकाले चाईवासा इसकी स्थापना 1957 राजी पुस्तकाले धनबाद में 1956 में राज पुस्त काले दुमका इसकी स्थापना 1952 में की गई 1952 में आगे चलते हम लो प्रमंडली ये पुस्त काले ये आपका हजारी बाग में देखने को मिलेगा 1922 में इसकी स्थापना की गई फिर्यापकी संगराले, राची संगराले, राची में 1972 में स्थापना हुई, जहां जन्जातिय जीवन की अनिक बस्तु हैं, एवं सास्कों के समय के आउसे सुरक्चित देखने को मिलेंगे सारुजनिक फिर्बंद राच शासन के दिन उद्ध्यों, जहारकंड माईका सेंडिकेट लिमिटेड हजारी बाद, जहारकंड इस्टेट सोपर फॉस्पेट फैकल्टी लिमिटेड धनबाद, जहारकंड एयर प्रोडक्ट लिमिटेड आदितपूर, जहारकंड खिल एरिया एरिगेशन, कॉर्परेशन यह आपका राची में देखने को मिलेगा, जहारकंड इस्टेट बैकन फैक्टरी आपको राची में देखने को मिलेगी, जहारकंड इस्टेट एलेक्टिक एक्क्यूपमेंट फैक्टरी यह राची में देखने को मिलेगी, जहारकंड ही दोगा हाट है वो कार्म इसपाथ शयंत arcade मुपरों में गई संह इंडूस्तान कॉपर लिमिटेट गाठ में First इंट्रश में इस्थापना कुए हाइन अ Cheer specially इंसलेटर फेक्ट्रीव आची में इंडियन ऎलुमिनियम कंपनी मुरी मायनिंग एंड इंजीन इंजियन Corporation Corporation Limited राची 1965 में बना, Heavy Engineering Corporation Limited राची में 1958 में इसकी स्ताफना की गई, Indian Explosive Limited Company गोंबिया में 1955 में इसकी स्ताफना की गई, फाइटलाइजर कॉर्पोरेशन ओप इंडिया लिमिटेड इस सेंदरी में 1959 में इसकी स्थापना की गई फाइड़ाइट्स फॉस्पेट एंड केमिकल्स लिमिटेड सेंदरी में हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड धनबाग में देखने को मिलेगा आपका ठीक है अब हम लोग बात करते हैं राज राच उद्धोगिक पिकास निगम के नभीन उद्धोगिक संस्थान गड़ी का कार खाना राची में देखने को मिलेगा समेंट कार खाना पतरातू में देखने को मिलेगा अब बात कर लेते हैं पिरमुक जंजातियां उनके छेत देख लेते हैं क्योंक में देखने को मिलेगी मुंडा राची सिंग भूम में देखने को मिलेगी हो पलामू संथाल परगना में देखने को मिलेगी भूमिच राची सिंग भूम में देखने को मिलेगी खडिया सिंग भूम में देखने को मिलेगी सौरिया पाडिया राजमहल में देखने को मिलेगी बिरहोर ए संथाल परगना में मिलेगी असुर सिंग भूम में देखने को मिलेगी खरवार आपको पलामू में देखने को मिलेगी कोरवार पलामू में गौंड सिंग भूम में महली राची में बेदिया सिंग भूम में चेरो पलामू में चिक बडाईक राची में, कोरा संथाल परगना में, परहिया पलामों में, किसान पलामों में, माल पहडिया संथाल परगना में, हिल खेचरा, ए छोटा नांगपुर, बंजारा संथाल परगना, बद्थोडी सिंगभूं, बरजिया गुमला, कुरमाली हजारीबा, विचिया स संताल परणना में देखने को आपको मिलेगी फिर आपकी समाचार पत्त और पत्तिकाएं जारखंड में जू निकलती हैं प्रभाद खवर एदेनिक प्रकासन इस्थल है इसका राची और 1984 से निकल रहा है रोजगार प्रभाद खवर पाक्षिक यह आपका राची से निकलता ह आज देनिक है ए राची से निकलता है राची एक्सप्रेस ए राची से निकलता है जन्मत डेली निकलता है धनबाद से 1859 से निकल रहा है आप आज ए भी देनिक है प्रकासन इस्थल धनबाद 1927 से निकल रहा है घर बंदू इस सब्ताय में एक बार निकलता है यापका लोह अब बात करते हैं प्रमुक नदियों की यहां कौन-कौन सी नदिया है यह नदी का नाम हो गया उद्गमिस्थल हो गया उत्री कोयल नदी राची के पठार के मद्द से निकलती है दच्छडी कोयल नदी छोटा नांगपूर के पठार से किम्मद से निकलती है फल्गू नदी यह उत्री छोटा नांगपूर पठार से निकलती है शक्री नदी उत्री छोटा नांपूर के पठारी छित से निकलती है दामोदन नदी आपकी छोटा नांपूर के पठारी भाग से निकलती है स्वर्ड रेखा नदी, छोटा नांगपुर के पठारी भाग से निकलती है, बराकर नदी, उत्री छोटा नांगपुर के पहाडियों से निकलती है अब हम लोग बात कर लेते हैं बनो उत्पात, बनो से मिलने माने उत्पात कौन-कौन से हैं? लामुन, चिरोजी, बैद, गौन, तेंदूपत्ता, आधिप्राफ्त होते हैं, शबज रहे हैं, यानि कि बन पर भी हमें, इसलिए तो बोलता हूँ, बन बचा कर रखना चाहिए, अभी मैं कली परसों कहीं आर्टीकल पढ़ रहा था है, पता है, हमारे फैंपड़ी एक तो ह जब कहां पेड़ लेते हैं उसे, और पेड़ ऑक्सीजन चोड़ते हैं, हम लेते हैं, आप सोचिए एक कड़ी तूट जाए, यहां पेड़ पूरे खतम हो जाए, तो यह आपका एक फैंपड़ा मतलब एक भाग फैंपड़ी का खतम हो रहा है, हम लोग साध जिन्दा मिट्टिया, लाल मिट्टी, यह छोटा नागपूर के चित में देखने को मिलेगी, अबरेक मूल की लाल मिट्टी, कोडरमा, जुमरी तलेया, मंडू, बढ़का गाउं में देखने को मिलेगी, रेतिली मिट्टी, पुरवी हजारी बाद धनबागत में देखने को मिलेगी काली मिट्टी राज महल की पहाडियों के चित में देखने को मिलेगी लेटे राइट मिट्टी पश्टमी राची दच्छड पलामू संथाल परगना में राज महल में देखने को मिलेगी सिंग भूम में डाल भूमी देखने को मिलेगी बिसम जाती है मिट्टी इस सिंग भूम में चेत में देखने को मिलेगी आपको फिर अब बात करते हैं हम लोग आकासवाड़ी और दूरसण के अंद देखते हैं जारखंड के जारखंड का पिरमुक आकासवाड़ी के अंद राची में है चटी पंचवरसी युजना में राची में दूरदरसण के अंद इस्थापित किया गया है जिसकी परदी ब्याबक है जमसेथपूर धनबाद 1984 में तथा हजारी वाग एवं डालटेन गंज में लगू सक्ति वाले ट्रांस्मीटर के अंदों को इस्थापित किया गया था गाव 1984 की बात है अन्य आकासवाणी के अंद आपके हजारी वाग में देखने को मिलेगा डालटेन गंज अब बात करते हैं जहारखंड की पिरमुक धार्मिक इस्थलों की बारे में यहां आपके मंदिरों की बात करें तो बैदनात धाम मंदिर देव घर में देखने को मिलेगा बद्यकाली मंदिर चत्रा में जगनात मंदिर राची में पहाडी मंदर मंदिर एवी राची में देखने को मिलेगा गुरुद्वारा की बात करें हम तो मैन रोड गुरुद्वारा ये राची में देखने को मिलीगा हजारी वाग गुरुद्वारा हजारी वाग में देखने को मिलीगा गिर्जागर गिर्जागर बैप टिष्ट या आपका C.N.I. Church राची में देखने को मिलीगा C.N.I. Church चाईवासा में देखने को मिलीगा गिरजागर कैथोलिक या आपका कैथोलिक आस्रम डाल्टेन गंज में मिलीगा देखने को सैंट पैट्रिक चर्च एक गुंगला में देखने को मिलीगा जारखंड के जलकुंडों में प्रमुक बात करें तो हजारी बाग, सूरजकुंड, पिंडार कुंड, दुवारी, कावा, बेलकपी और लोरगात है संथाल परगना में बात करें तो सिंगपूर हो गया, जरी पानी हो गया, तंतलाई हो गया, तंते सुरी हो गया, वर्माईसा हो गया, रामपूर तथा नूनी भी ला हो गया हजारी बारत का सूरज कुंड सबसे अधिक गरम जल का कुंड माना जाता है अगर हम लोग यहां के प्रमुक बादों की बात करें तो इससे भी आपके questions बनते रहते हैं यह बाद हो गया जिस जिले में है उसका नाम हो गया जिस नदी पर है स्थापना बरस और नदी यहां दी दे बिद्धूत पादन की चंता इनकी होगे तेले आवाद यह आपका 350 मीटर लंबा है और 33 मीटर उचा है यह आपके कुडरमा जिला में देखने को मिलेगा इसकी इस्थापना 1903 में की गई बराकर नदी पर की गई थी जल्बिद्धूत ग्रह की दो इकाईयां 4 मेगाबाट की यहां लगी वी है दूसरा है आपका कुडरमा बांथ यह 3.5 किलो मीटर लंबा है और 49 मीटर उचा है यह आपका हजारी वाग जिली में देखने को मिलेगा 1905 में इसकी इस्थापना की गई थी कौनार नदी पर है 40,000 किलो वाट चमता बाली भूमी गत जल्बिद्धूत परियोजना है मैथन बांथ यह आपका 4357 मीटर लंबा है और 56 मीटर उचा है यह आपका धनवाट जिले में देखने को मिलेगा फिर आपका पंचेंत बांथ यह आपका जहारखंडे में मिलेगा इसकी उचाही इसकी लंबा है 25 किलो मीटर और उचाही है 45 मीटर उचाही जहारखंड के धनवाद एबं पश्चमंगाल की पुरूलिया चिलों की सीमा पर रिस्तित है इसकी स्थापना 1969 में गी गई वराकर नदीपर 20,000 किलोवाट चमता की इसकी चमता है बिद्दुद गरहे कनाडा मयूराक्ची प्रियोजना दुमका में है इसका 1955 में स्थापना की गई और मयूराक्ची नदीपर उच्थे थे थे नलकारी बांद रामगर्ड केंट हजारी बाग में इस्ते थे 1960 में देखने को मिलेगा नलकारी नदीपर तैनुगाट बुकारो 1973 में दामुदन नदीपर इस्ते थे गैतल सूथ राची में स्थवर नदी रेखा पर इस्ते थे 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 ठीक है आप चलते हैं जारखंड में कुछ महत्कून आंदूलन आप ने दीखा है कि बहुत कुछ आंदूलन हुआ है तो सभी आंदूलन को हम लोग देख लेते हैं जिससे अगर यहां से आपके questions बनता है कोई तो आप आराम से कर पाएंगे देश में 28 विराज जारखंड के गटन का इतियास काफी उताव चड़ाव का रहा है जारखंड आंदूलन का इस्तियास बहुत पुरा है सबसे पहले चलते हैं हम लोग 1360 EZB में AD में फिरोस साहें बाब का बिहार का वियान जारखंड चित तुरकों द्वारा पदाकरांद फिर 1765 में मोगल वास साहालम ने इस्ट इंडिया को राजस संग्रे एजेंट बनाया फिर आती है 1771 की बाद जारखंड चेत इस्ट इंडिया कमपनी की अधीन आया फिर आता है आपका 1785 बाबा तिलका माजी का आंदूलन यह होता है फिर 1797 बूदी में मुंडा विद्रो निदत करता थे इसके विश्णू मान की पर 800 पलाँमो में चेरी विद्रो होता है इसकी निदत करता थे भूव कन सीग फिर 1831 में कोल विद्रो होता है इसके निदत करता थे बुद्ध भागत उससंगράम और सुर्मा त्रे 1831 से 33 की बाद भूमिज विद्रो होता है इसके नेतद करता थे गंगा नारायन सीन 1845 में जारगंद चित में किष्चेनयों का प्रवुएस होता है 1856 की बाद है कि सिपारी विद्रो नेतागर थे इसके विसुनाद साही गडबत राय सेख भिकारी आदी उसके बाद 1869 की बाद है चोटा नांगपूर प्रमंडल में खरीद विक्री कानलू लागू सरदार आंदूलन की सुरुआ थी थी 1869 में फिर 1869 की बाद हम लोग आगे चलते हैं और देखते हैं 1860 की बाद तामाड में मुंडा विद्रो होता है इसके नेतद करता रहते हैं दुखन मानकी 1869 चोटा नांगपूर कास्तकारी आदिनियम लागू हुआ 1872 संधाल वरगना बंदोवस्तिनियम लागू हुआ 1878 में चोटा नांगपूर में सरदार आंदूलन भार्टी बन कानून लागू हुआ 1895 से 1900 के बीच बिरसा आंदूलन से ओरिजिनल सर्वे रेटलमेंट 1901 बना 1903 की बात है छोटा नांगपूर कास्तकारी संसोधन कानूलागू उठ हुआ जमीन के स्थानांतर पर रोग लगी 1912 की बात है बंगाल से बिहार एवं उडिसा पितक किये गए 1913-14 की बात है ताना बगत आंदूलन होता है इसके नेतत करता रहते हैं जात्रा बगत सीबू माय देविया 1930 की बात है नमक सत्यागे होता है इसके नेतत करता रहते हैं सैदिल महतो मोहन महतो गोकुल महतो गड़े साधी 1936 की बात है, बिहार से उड़ी सा पिथक हुआ 1938 में आदिवासी महासाबा होती है इसके नेतित करता रहते हैं जैपाल सी 1942 की बात है, बाड़ छोड़ो अंदुलन होता है इसके नेतित करता रहते हैं चूनाराम महतु, गोविंदा महतु 1938 में खंड सावा अंदुलन होता है, जारखंड अंदुलन 1905 में आपका होता है पिथक जारखंड राज की गठन के लिए राजपुनर गठन आयोक की समक्च पिदरसन इसके नेतित करता रहते हैं जैपाल सीम थे 1989 की बात है, जारखंड नेता सकतिनात महतु की हद्या होती है 1980 की बात है जारखंड ये मौक्ति मोचा ने बिहार विधान सावाय में 14 इस्थानों पर कबजा किया उसके बाद 1989 आता है, केंद सरकार ने जारखंड मसले की पर एक सम्ती उत्य टाथिद की 1992 में जार्खंड मसले की सम्ती ने जार्खंड जनरल काउंसिल के गठन की संस्तूती किये All जार्खंड इस्टिट्यूट इन्यन ने जार्खंड बंद का आहन किया जो व्यापक रूप से सफल रहा फिर आपका 1994 आता है बिहार विधान सभाण ने जार्खंड चित्री ये 183 फरीशत के गठन की संस्मन्दी विधयग पारीथ हुआ 1977 में बिहार विधान सभाण में पिथक जार्खंड राच्ज्म संस्मन्दी पिश्टाव पारीथ हुआ 1998 में बिहार विधान मंडल द्वारा बिहार पुनर गटन विद्यक पर चर्चा तीन दिनों का विशे सत्त आयुजित किया गया उत्तब जाके 2000 में सन 2000 में 15 नवंब सन 2000 को जहारखन आपका 28 वा राज बनता है याद रखिए कोई नया राज आजकल की बात अलग है लेकिन पहले राज बनाने के लिए कई लंबे सफर रहते थे समझ रहे हैं आप लो यहां पीछे आपके कुछ जल्पे पात हैं ने भी याद रख लीजे क्योंकि इनसे भी कुश्टेंस आपके बनते रहते हैं यह आपके जल्पे पात होगे कुण्ड जिलाव नदी हुंडरू राची जिले में स्वड़न रेखा नदीपर दसम राची में काँची नदीपर सदनी राची में संक नदीपर जोनार राची में जोनिया इफिरि बाराव रारू नदीपर हेडनी पूर्वी सिंग भूम जिले में रजरप्पा हजारी बाग में देखने को गहागरी पलामू में गहागरी नदीपर गौतम गाग ये पलामू नदीपर देखने को मिलेगा आपको अब हम लोग बात कर लेते हैं जारखंड की नाट संस था है और नाट संग ठने आके ठीक है जारखंड के ग्रेडी यहाँ आपको मिलेगा तास नाट गुरुप तीमोर्ती रंगराले युगा रंगमंच जमसेदपूर यहाँ आपको निहारिका निसान ड्रामाटिक एसोसीएशन अरब नाट संग मंच अराधना कलपना अनुपता कल्चरल सोसाइटी रंग भालती अभिनए यहाँ मिलेगे धनपाद की बात करें अगर धनबाद की तो यहाँ अंकुर बुकारो की बात करें बुकारो कलाकन, छंदरूपा, एमचे और आर्टियेश्ट इसोसीएशन मिल लेगा राची की अगर बात करें तो आयाम, वसंद्रा आर्ट, रंगदरपन, सार्तक, देश प्रिया, नाट्या नचल और हजारी यह बाग में आपको संबराट अगर संस्किती की बात करें हम लोग यहां की, तो महलाओं द्वारा गया जाने वाला लोकीत, जुमर, डॉमकच, अंगनई, डईडधारा, बिवागीत, जन्जाद, इन, आदिवासी नेत्राओं की बात करें तो पाई का नेत, छल नेत, छल नेत देखने को मिलेगा आपको उसके बाद यहां जदुईनेत, कर्मानेत, नचनीनेत, नडवानेत, अगनीनेत, चोकारा, संथाल, जामदा, गटवारी, माथा, सोहराव, चोकरा, लूरी, सायरो, आदि संगीत बाद यहनत की बात करें तो तवाग्द, केंदरी, एकतारा या फिर गुपी चंद, जंत, सारंगी, टुईला, भुवांग, आनंद लहरी, आदि देखने को मिलेगे सुसिर बाद यहनत की बात करें तो बासुरी, आड, वांसी, सनाई, मदन भेरी, सिंगा, संक देखने को मिलेगा आउनद बाद यहनत की बात करें तो मांदर, मादल, ढोल, डाग, घंसा, नगाड़ा, कारहा, तासा, जोडी नागरा, बिसम ढाकी, धब, चांगू अगर घनबाद देंद की बात करें तो यहां ज्ञाल, करताल, झांज, थाला, मजी, मंदिरा, घंटा, घंट, काठी, देखने को बहलेगा अगर खेलकूंद की बात करें, खेलकूंद इस्तल तो चाइवासा, चाइवासा एस्टेडियम जमसेतपुर में बात करें तो यहाँआद आपको देखने को मिलेगा कीनान शटेडियम, G.A.R.D. टाटा स्पोर्ट कॉम्पलेक्स, मोहन अहुजा इंडोर इस्टेडियम धन बाध में आपका रेलबे स्टेडियम, डिगवाड़ी स्टेडियम देखने को मिलेगा वो कारों की अगर बात करें तो रेलबे स्टेडियम मोहनकुमार मंगलम स्टेडियम देखने को मिलेगा हजारी वाग में आपका हजारी स्टेडियम देखने को मिलेगा राची में मेकम मेकन स्टेडियम सताप्ती स्टेडियम वेश्रा मुंडा स्टेडियम देखने को मिलेगा अगर हम लोग यहां के बन्द जीब अभ्यारणों की बात करें तो यहां को डालमा अभ्यारण देखने को मिलेगा पूर्वी सिंग भूमी पर इसका छित्वल है 192.22 वर किलोमीटर इसकी स्थापना 1978 में की गई थी यहां के प्रमुख बन्द जीब इसमें पाए जाते हाथी तिदुगा हेरन फरे आपका हजारी बाग नेशनल पार्थ यहां का हजारी बाग में देखने को मिलेगा इसकी स्थापना आपकी इसके छित्फल की बात करें तो 186.25 बर किलोमीटर है अगर यहां के बन्द जीब की बात करें तो सामर नेल गाय चीतल जंगली वेल तिदुगा हेरन बाग इसमें देखने को आपको मिलेगे इसके आपका पलामू अभ्यारन यहां का पलामू में देखने को मिलेगा इसके इसके छित्फल की बात करें तो 704.25 बर किलोमीटर है इसके इस्थापना 1976 में की गई थी प्रमुख बन्य जीब यहां हांती गौर चीतल साबर नेल गाय देखने को मिलेगी आपको फर्यापना अंगला है आपका बेतला राष्टी है उद्यान यह पलामू में देखने को मि किलोमीटर और इस्थापना हुई 1986 में वन्य प्रमुख बन्य जीब हाती गौर चीतल सामर नीलगाय बाग महुआ डांड बेडिया तरश्तिली यह महुआ डांड में मिलेगी पलामू में इसका चेत्पल 63.25 किलोमीटर है इस्थापना 1996 में हुई बेडिया हिरन वाइल लोगोर्ज यहां देखने को मिलेंगे आपको तर्यापका तोप चांची अभ्यारन यह आपका धनबाद में देखने को मिलेगा इसका चेत्पले 8.75 किलोमीटर सामर चीतल तिन्दुआ बेडिया हिरन देखने को मिलेंगी लावा लोंग ब दो दसमलो जीरो साथ बढ़ किलोमेटर बन जीब है कि बाग तिंदुगा सावर नील गाए हिरन देखने को मिलेगी फिरे आपका इचागर्ड पक्षी बिहार या आपका जमसेद महर में देखने को मिलेगा पितेग बर्ष लगवग 200 साइवरियन पक्षी आते हैं आपके कुडरमा बन प्राणी इस्थाली यहापका हजारी बाग में देखने को मिलेगा एक सो सततर दसम्लों 35 किलोमीटर चेथफल में फेला हुए बन प्रमुक जीवों की बात करने तिंदुगा सावर हिरन देखने को मिलेगा फारफनाद बन जीव सरनाद इस्थाली एक ग्रीडी में मिलेगी अब बात करते हैं जारखन के प्रमुक व्यक्तियों की बिशिष्ट व्यक्ति अलवर्ट एकका प्रमबीर चक्त प्राप्त सैने के विर्षा मुंड़ा इस सुतंता सैना निती जत्रा और आव इताना भगत आंदूलन की नेता थे भागीरत माजी एक खेरवार आंदूलन की नेतित करता थे सिद्धू और कानू यह संधाल विद्रो का नेतित करते थे आप से किस तरह से क्विश्चेंस बनेगा कि गंगा नारायन कौन थे तो आप बता सकते हैं कि भूमेच विद्रो का नेतित करता थे बाबु राम नारायन सिंग इस उतंता सैनानी बार सामाजी का करता चत्रा के थे डॉक्टर गब्बियल हैम रोम जड़ी बूटी विसेशगत और थे गुमला के डॉक्टर जैपाल सिंग यह होकी के पिसे दिखलाडी भी रहे आदिवेसी निता भी रहे सखाराम गड़ेश देवसकर इसाहितकर और देवघर के थे साहितकार ललिप मोहन र थे उसके बाद बाबुलाल मरांडी यह पिथम मुख मंत्री थे याद रखे यसबंद सिंगा यह पूर्ग्यंद्रिय बित्य और विदेश सचिप मंत्री रहे हैं जारगन के प्रमुख परब तेवारों की बात करें अगर हम लोग मेलेंगी तुसु परब यह आपका सिंग जैनती बुद्ध जैनती बिजय दस्मी दीपाबली गौबर्धन सश्टी परो एद मुखरम यह सबी आपके जारगन्ड में देखने को मिलेंगे अगर मेलों की बात करें हम लोग जारगन्ड के तो आपको यहां बेली लगेंगी स्तरावनी मिला देवगर में एकेसी महाद के गाएगा गौशाला मिला चाईवासा रामनवमी ने मिला हजारीवाग में सरहल मेला यह आपका रागन्ड में ठीक है अब अगर हम लोग जारगन्ड के राजमार्ग की बात करें पिरमुक राजमार्ग तो राची रावकिला राज उचपत्त राची लोहर दग्रा राज उजमार्ग यह आपकी प्रमुक राजमार्ग देखने को मिलेगी सोतंता संगराम जंजात्य आंदोलन बिद्रों भी हुए हैं उन्हें भी दिख लीजे तमान बिद्रों यह वर्स 1789 में हुआ और 1794-95 में हुआ यह आपका छोटा नांगपुर छेत में हुआ था नांगपुर में इसके नेतत करता रहे बुद्ध भगस संगराम सूर्मा मुंडा हो और आओ खिरवाज जन जाती हो द्वारा जमीदारों दीकूंग की विरूद यह विद्रो था भूमिच विद्रो यह 1831 के बीच हुआ यह हुआ था बीर भूम सिंग भूम में इसके नेत नेतत करता थी गंगा नारायन लगान बेवस्था की विरूद यह आंदोलन हुआ था फिर्यापने सुना होगा संथाल विद्रो यह वर्स आपका 1855 में हुआ संथाल परगना में इसके नेतत करता थी सिद्धू और कानों कानियों ठीक है विसे इस बैटेस सोसक राजनीती राज़स नीती के खलाप हुआ था महाजन साहुकार रड़ नीती आधी की विरूद था खेरवार विद्रो यह आपका 1874 में हुआ संथाल परगना में इसके नेतत करता थी भागीरत माजी और विसे इस तत्त इसके बारे में है संथाल विद्रो की आसफलता के पितिकरिया स इसके नेतत करता रहे हैं विर्षा मुंडा साहब कौन सी विर्षा मुंडा साहब अब कुछ आपके फर्याटन स्थल हैं आके यहार घंड़े इन्हें भी देख लीजें इनसे भी कुश्चेंस आपके डारेक्ट बनते रहते हैं यह फर्याटन स्थल का नाम हो गया दर्शनी स्थल वेतला राष्टी पार्ग पलामू में यह राष्टी पार्ग है अनुसंदान केंद मिलेगा पुलिस्टेंडिंग कॉलेज भी यहां आपको देखने को मिलेगा पारसनात ग्रीडी जैन तीर तिस्थल है सम्मेद सिखर यहां देखने को मिलेगा जमसेथपुर जोबली पार्क टाटारन एंड इस्टेल कंपनी धनबाद में उद्धोगी के या आपको चेरों राजाओं की रा हधानी मिलेगी और गरमजल्द सरोत मिलेगा जंगल में इस्थित मीदनी राय का किला मिलेगा संदरी या औरवर्घ्क कार ख선ना लगाया है दोर रप्पा को यह बाद को को देखने को मिलेगा तभी का बासुकनात धाम और मसान जोरबान देखने को मिलेगा तेलेया तेलेया बांद है यहां कोनार कोनार बांद देखने को मिलेगा बेथन धनबाद में मैथान बांद है और मैथान में देवी काली का मंदिर भी है पंचेत धनबाद में पंचेत बांद मिलेगा बुकारो बुकारो बांद है देखने को मिलेगा बैदनाद धाम, क्या है? बैदनाद धाम, देवगार, यहां आपको बारे जियोती लेंगों में नव लखा मंदिर, राम लच्मन मंदिर, काली, दुर्गा, सरसुती, आदी के मंदिर देखने को मिलेंगे दुमका, वास्कुिनाद धाम, मसान, जोर बांद, गुड़ा, यहां फरक्का बांद देखने को लगए, राची, बिर्साद जेविक, उद्ध्यान, गौतमधारा, हिनी, दसम जल्पिपात, गेतल सूर डेम, राची जील, राची पहाडी परिस्तित, सती मंदिर, मौराबाद पहाडी परिस्तित, रवन्ना टेगोर का विस्तराम ग्रेवी, देखने को मिलेगा आपको, तो एक कहानी थी आपके जहारगंड की, ठीक है, याद रखिए, आप इसलिए बता देता हूँ, कि आप अगर जहारगंड के नहीं हैं, तो आपके लिए इतना पढ़ना काफी होगा, क्योंकि आप नहीं पढ़ सकते हैं किसी वी राजी के बारी में जाना, अगर आप वहां के हैं, तो आप तो इस्पेशल पढ़ते ही होगे वहां, और आपको जानदा जानकवरी होई, तो कुछ मत्पूर तथ थे, यह नहीं कह सकता हूँ कि पूरा जारगंड कवर हो चलिए तो हम लोग बात करेंगे मद्विदेश सामान ग्यान के बारे में, वैसे याद रखिए मद्विदेश सामान ग्यान को पूरा कवर्ज कर चुके हैं, और बहुत ही डिटेल से विस्ताल से पढ़ चुके हैं, और आप उसे पढ़ लेते हैं, तो मुझे नहीं लगता ह है कि आपका कोई questions छूटेगम MP, इस पेसल से, तो करीब आपकी 17 गंटे की class हो, सुपरफास्ट रिवीजन के नाम से, जो आपकी पिले लेस्ट सूची बनी हुए, उसी में डली हुए, और 17 गंटे की ये class कवर कर लीजे, इसके बार कोई भी questions नहीं जाएगा, फिर चाहे आ लाज्यों को हम लोग cover कर रहे हैं, तो यहां भी आपका cover कर लेंगे, लेकिन अगर आपको विस्तार में लगता है कि आपको विस्तार में पढ़ना है, तो वहां की class डली हुई है, तो सबसे पहले maps में हम लोग मद्धपिदेश की इस्तिती देखते हैं, यह हमारा प्यारा इसमें आप देख रहे होगे, बीचों बीच है आपका मद्धपिदेश, इसके रादधानी बोपाल ने, इसके अगर हम लोग सीमाओं की बात करें, किस किस से लगती है, तो इसकी गुजरास से सीमा लगती है, राजिस्तान से भी, उत्तर पिदेश से भी, और इस तरह सीमा आपकी मद्धिदेश से लगती है, गुजराध, जराजिस्तान, उत्तर पिदेश, और सबसे जानदा आपकी उत्तर पिदेश से होकर भी जाती है, मद्धिदेश के भी चोईस से, मद्धिदेश की रादधानी बोपाल है, इसकी स्थापना हुई थी एक नमबंबर 1956 को एक नबंबर 1956 लेकिन आपको पता हो कि बरत्मान स्वरूप इसका 31 अक्टूबर सन 2000 को हुआ कब हुआ 31 अक्टूबर सन 2000 को यानि कि एक नबंबर 2000 को आपका 36 गड़ इससे अलग हो गया था नामकरण की बात करें तो देश के मद्ध में इस्तित होने की कारण मद्ध पिदेश नाम इसका पड़ा हिदय पिदेश से भी हम लोग सम्माद इसे जानते हैं हिदय पिदेश की नाम से भी इस्तिती की बात करें तो देश का सबसे मद्ध बरती भागे मद्ध पिदेश आपका इसकी भोगोलिक इस्तिती की बात करें हम लोग तो 21 degree 26 minute उत्टरी अख्छांज से 26 degree 45 minute उत्री अख्छांज तक और देशांतर की बात करा हैं तो 74 degree पूरवी देशांतर से 82 degree 47 minute पूरवी देशांतर तक फैला हुआ है 26 से 26 degree 54 से 82 47 तक इसे अपने हिसाब से आप लोग याद कर लीगूँ अगर इसके बिस्तार की बारत करें तो पूरुफ से पश्चिम यानि की यहां से आपका यहां तक पूरुफ से पश्चिम 870 km है और उत्तर से दस्चिन इसकी लंबाई चोड़ाई इसकी 605 km कितना 605 km है सीमाओं की हम लोग बैसे भी देख चोगे हैं इसकी सीमाओं मैपस में उत्तर में उत्तर पिदेश उत्तर पूर्व एवं पूर्व में आपका 36 गड़ दच्चन में आपका महराष्ट पश्चिम में राजिस्थान और गुजराद देखने को मिलेंगी अगर छेतफल की हम लोग बात करें तो 308,252 km है 308,252 याद रखिए जब तक यह 36 गड़ इसके साथ मिला हुआ था तो छेतफल में सबसे बड़ा राजिस्थाफ का मद्विदिस्थान लेकिन आपको पता हुगा जब से 36 गड़ अलग हुगा तो दूसरे नम्मर पार आच चुका है पहले ही पर राजिस्थान जनसंक्या की बात करें तो 7 करोड 26,26,809 है यह 2011 की जनकरणा की इनसार बता रहा हूँ इनमें से आपके पुरो से 3 करोड 26,12,306 महिला हैं आपकी 3 करोड 50,14,503 10 की विद्धी की बात करें यानि की 2001 और 2011 की 20 जनसंक्या की विद्धी की बात करें तो यह रही है 20.30 की विद्धी हुई है अब बात करें 0 से 6 वर्स आयू वर्ग की जनसंक्या की बात करें तो यह आपकी 1 करोड 8,09,395 इनमें से बालक हैं आपके 56,36,172 बालिकाए हैं 59,73,223 लिंगनपाद की बात करें तो 0-6 वर्स आयू में 988 है और लिंगनपाद पुर्सों में बात करें इसमें तो इसमें आपकी 931 महला हैं पिती 1,000 पुर्सों पर लिंगनपाद कितना है? 931 जीरो से छे वर्स की आयू में लिंगन बात कितना है नौसो अठारे जन संक्या घनत की बात करें तो 236 है व्यक्ति पिती बार किलूमीटर में रहते हैं 236 अगर साक्षर्था की बात करें तो 59.330 है जिनमें से आपके पुरोस हैं 78.70 संबाग आपकी बात करें तो यह हैं आपकी चार करोड़ 28,59,199 इनमें से पुरोस हैं आपके दो करोड़ 54,328 माहिला हैं 1,46,881 संबाग आपकी संबाग कितने हैं 10 जिले 52 नया जिला कौन सा बना हुए निवाडी यह आपका टीकमगड से इलग करके बनाए गया है निवाडी निवाडी इसमें आपका ओर्चा जो अभी टीकमगड में पढ़ता था अब यह ओर्चा आपका निवाडी जिले में बढ़ना लगा है ठीक है विधान मंडल की बात करें तो एक सदनात्मक है यानि की केबल विधान सभा है इसमें आपकी विधान सभा सदसों की बात करें तो 230 है लोग सभा सदसों की बात करें तो 39 है राज सभा सदसों की बात करें तो 11 है क्या है 11 है याद रखी अभी आपक चुनाव हुएं सत्रवी लोग सागा के इनमें अठाई सीटे आपकी बीजेपी ने जीती थी एक सीट आपकी कॉंग्रेस ने जीती थी कमल नात के बेटे ने छिदवाड़ा की जीती है न कुल नात ने ठीक सिंदिया भी इस पार आपके चुनाव हार चुके थी अब आपके राज्ये सभा से चुने गए हैं सिंदिया साव यहां की भासा है हिंदी अन्य भासाओं की बात करें तो उर्दू बा अन्य चेत्तिरी भासा हैं पिरमुक नगर इंदौर भोपाल जवलपूर ग्वालियर उज्जैन है प्रमुक रेलवेस्ट जंग्सन की बात करने तो भौपाल जवलपूर, इंदौर कटनी, बीना, इटारसी, रितलाम, होसंगाबाद, सहडोल, खंडवा, जंग्सन हवाइड़ों की बात करने तो भौपाल गवालियर इंदौर, जवलपूर, खजराओर उसने डियालाय की बात करने तो यह आपका जवलपूर में देखने को मिलेगा, इसकी दो खंड़ पीट है, एक इंदौर में दूसरी आपकी गवालियर में है, ठीक है, राजी दिवस की बात करने तो एक नवंबर को मनाए जाता है, राष्ट की ये बेक्ष आपका बरगत है, राष्टी पसु आपका वारे सिंगा है, राष्टी पक्ची आपका एसीन पेराटाइज फिलाई केचर है, राष्टी पुस्प आपका पेरोट टी है, विस बिद्ध्यालेओं की बात करें हम लोग, तो इसमें डॉक्टर सबसे पुराना आपका डॉक्टर हरी सींग, गौ जवलपूर में, तेकने को मिलेगा, इसकी स्थापनां पेरों पाय से देवि एहल्याबाई, एंदौर में में तेकने को मिलेगा, 1964 में इसकी स्थापना की गई जीवाजी विस विद्याले ग्वालियर में 1964 में इसकी स्थापना की गई आउदिस पिताब सींग विस विद्याले रीवा में 1968 में इसकी स्थापना की गई वरकतुला विस विद्याले इभुपाल में मिलेगा उनिस सो सत्र में इसकी स्थापना की गई जवाहलाल नहरू किर्सी विस विद्याले जवलगुर में देखने को मिलेगा 1964 में इसकी स्थापना की गई थी उसके बाद माकनलाल चतुरवेदी राष्टी पत्तिकार्टा विस विद्याले भुपाल में 1990 मैं स्की स्थापना की गई मात्मा गांदी चितकूट मंदला बalyगाड जब वालिर। हिरा की बात करने तो पन्ना मुझगाओ सफ्ना पन्ना की हिरे की खाना आप लोगोंने सुनी योगी चर्चा में बनी रहते हैं बॉकसाइड मंदला जबलपूर बालागाड सहटोल, छिदबाडा, बैतूर, होसंगवाद, लोहा, होसंगवाद, जबलपूर, सागर बिधीशा, धार, मंदसों, सोना, बालगाड, ताबा, बालगाड, चुने का पत्तर, जबलपूर, कटनी, राजगर, दॉलोमाइट, जबलपूर, चीनी मिट्टी, ग्वालियर जवलपूर सतना सीधी सहडोर, इूरेनियम सहडोर, एसबेस्टस जाबुआ नर्सिंग पूर, गैस सतना जवलपूर बैतूल हो संगवाद, ग्रेफ हाइट बैतूल में देखने को मिलेगा आपको, ठीक है? उसके बाद आँगे, अब बेट, अब रख ये आपका अच्छे द जवलपूर, बैतूल हो संगवाद, सहडोर, सीशा, मद्दपिदेश में पाये जाता है, टीन, बैतूल गोपिंदपूर, चुखाड़ा, रॉक फॉस्पेट, जाबुआ चतरपूर, सागर, फैल्सपार, सहडोर, जवलपूर, संगमरमर, जवलपूर सपेद, बैतूल, भी नहीं, छेदबाड़ा, ग्वालियर में, देखने को मिलेगा, ग्वालियर में आपका रमगीन, और जवलपूर में आपका सपेद, कुछ इस्थानों की पिसिद्धी के कारण भी है, जैसे आपका भीम बैट का, भीम बैट का, बैट का, और चत्तुर भुज, नाथ, इस अकवारी कागज के मिल के लिए पिसिद्धी, सिंग्रावली, कोईला कदान के लिए पिसिद्धी, खजराओ, कलात्मक मंदिरों के लिए पिसिद्धी, बेडागाट, ये संगमरमन की चट्टानों के लिए पिसिद्धी, मजगाओ, हीरे की खान के लिए, पन्ना, हीरे की ख और बानदवड अव्यारन सफेद सेरों के लिए पिसी दें अप्हिम याद रखी मंदसोर अफिम के लिए और गांजेल के लिए आपका खंडवाजिला पिसी दें उसके बाद हैं आपके पुरुसकार एब समाद इसे भी आपके कुष्चान्स अकसर बनते रहे हैं तो यह आपकी पुरुस्कार संभान की नाम हो गए, इस छेत हो गए, इनकी धनरासी हो गई धनरासी यह बदलती रहती है हमेशा, तो यह जान्दा महत्पून नहीं रहती है कालिदा सम्मान ये आपका सास्तिय संगीत रोपंकर कला, रंग करम सास्तिय नेत के छेत में मिलता है सिकर सम्मान ये आपका साहित पिदर्शनकारी कला है, रोप कला है में मिलता है तांसेन सम्मान सास्तिय संगीत में मिलता है तोलसी सम्मान लोग एवं पारंपरिक खलाओं के लिए मिलता है। धनरासी याद रखिए जो भी करेंट में बढ़ती रहती है, इसलिए कोई इस्तर नहीं रहती हैं कि लग्तामंगिसकर्श पुरुसकार इस सुगम संगीत के लिए दिया जाता है। जवाहल नहरू पुरुसकार इस आपका आधारवूत बिज्ञान और तक्निक के छित में दिया जाता है। 1982 में स्थापित हुए था विकास और इंजिनिरिंग बिज्ञान के लिए। प्रेया आपके मैतली सर्ण गुप्त संगान या ही आपका हिंदी कभीता के छित में दिया जाता है। कभी संबान भार्दी कभीता एकवाल संबान उर्दु साहित के लिए मातमा गांधी संबान गांधी दर्शन के अंडुप सामाजिक कार के लिए आपका दिया जाता है। गांदी संबान तरह आपका सरद सरद जोसी संबान ये आपका हिंदी बैंग लेखां के लिए दिया जाता है कुमार गंदर संबान युगा सास्ती संगीत कार के को दिया जाता है किसे और कुमार संबान ये आपका संगीत के चेत में दिया जाता है देभी एहल ल्यावाई पुरुसकार ये आलूचना की चित में दिया जाता है पदुमलाल पुन्नालाल वक्सी पुरुसकार ये ब्रेंग ललित निवन संसमड रेखाचित यात्रवितान आत्मकथा डायरी पत प्रिपोतार्ज इन सभी चित्रों में दिया जाता है अब बात कर लिते हैं मद्दपदेश की प्रमुक पैदावार यानि की फसलों के बारे में और उनके छेत्रों के बारे में ग्या हूं ये आपका ग्वालियर सागर रतलाम मंदसोर विदीसा उज्जन गुनारीवा हौसंगाबाद देवास की ओर जाबगा इंदोर सतना जबलपुर और खंडवा में देखने को मिलीगा जवार की बात करें तो मंदसोर नीमच रतलाम उच्जन राजिकर साजपूर देवास खंडवा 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 वही है जिसमें गांजा आपका देखने को मिलता है खरगों चना चना आपका मंदसोर नीमच विदीसा गुना से ओर जाबगा देवास बोपाल इंदोर उज्जन रतलाम होसंगाबाद नर सिंगपूर जवलपूर राहसें टीकंगर हर्दा विंड मुरेना में देखने को मिलीगा अफीम आपकी मंदसोर गन्ना आपका उज्जन से ओर जाबगा दवरा सिवपूरी मुरेना कपास की बात करें तो इंदोर ग्वालियर उज्जन धार भिंड मुरेना सेवपूर सिवपूरी चिदवाड़ा मुपाल आदी में देखने को मिलीगा अरहर तूर यह आपका छिदवाड़ा भिंड इंदोर उज्जन दिवास खंडबा रिवार सतना सागर दमोज चतरपूर पन्ना टीकमगर धार ग्वालियर मुरेना भोपाल में देखने को मिलेगा मुंख्ःली की बात करें तो मंदसव नीमच-करवण दार में देखने को मिलेगा तेलहन तिल और तेलहन तिल यह आपका छतरपूर होसंगअबाद सीव पूरि सिदी में अलसी की बात करने तो बालगार सत्ना दरीबा होसंगाबाद ज्याबुगा सागरगुना पन्ना में गांजा की बात करने तो एक खंडवाज लेकि टिगरियाग बढ़गाओं गुर्जर जामली लाइनपूर रुस्तमपूर में देखने को मिलेगा अब बात करते हैं मद्वधिस की प्रमुख राष्टी अब उद्यानों की बात कर लेते हैं यह आपके राश्टियोर द्ज्द्ध्यान का नाम हो गया, छट फल हो exam यह आपका जिला हो गया है और मुख, बनने जीब जो पाए जाते हैं उसमें उनकी नाम हो गया ठीक है बांदों गड़ इसका चितफल है आपका 437 बर्ग किलोमीटर यह उमरीजय जिला में देखने को मिलेगा बागतिंदुगा बागतिंदुगा चीतल गौर नीलगाय मुंजक खिरन आधी देखने को मिलेगा फॉसिल जीवास इस 27 बर्ग किलोमीटर में है मंदला में दे देखने को मिलेगा काना किसली 940 बर्ग किलोमीटर चेतफल में फ्यला हुआ है मंदला जिली में यह आपको बागतिंदुगा बारे सिंगा गौर सामर किष्णमेट मात्रकमेट जंगली कुत्तरा चीतल जंगली कुत्ता चीतल सेरव वायसन आधी देखने को मिलेगा बर्ग किलोमीटर चेतफल में फ्यला हुआ है सिवपुरी में तिंदुगा सावर चीतल नीलगाए चिंकारा जंगली सुवर प्रवावी प्रवासी पक्ची मगरमच आधी देखने को मिलेंगी उसके बाद आपका है पन्ना पन्ना में आपका 543 किलो बर्ग किलोमीटर में पन्ना चतरपुर जोन में फ्यला हुआ है बागतिंदुगा सावर चीतल चिंकारा भालू आधी रेखने को मिलेंगी पैंच एच 293 किलोमीटर चेतफल में सिवपुनी छिदवाडा में फ्यला हुआ है बागतिंदुगा सावर चीतल गौर मुंजा खिरन नीलगाए जंगल अधी देखने को मिलेंगी बन विहार इस 4.45 किलोमीटर है बहुपाल में मद्विदेश के सभी वन ने प्राड़े संजय यह आपका 497.309 किलोमीटर में सीधी में बागतिंदुगा चीतल यह देखने को मिलेंगी एक बात आप लोग हमें सेयाद रखी मद्विदेश के जो से रहेंगे यानि कि MP के बारे में तो आपका इतने से काम नहीं चलेगा MP के लिए तो आप उसे क्लास को देख लें उसमें पूरा अपडेट करके बताये गया है 2019 तक का ठीक है 2019 पूरा बताये गया है उसमें तो आपड़ लें अच्छे से सभी जोड़ी नए अपडेट हु होगे इनका उध्यस की बात होगी जिस उध्यस सेसे बनाये हिए मदध्य इस उद्धो की निगम बोपाल इसकी स्थापना औने सो मद्धविदेश उद्धोगिक विकास निगम एब भुपाल में इसकी स्थापना 1965 में की गई थी, उद्धोगों को बड़ावा देने के लिए पितिक पिकार की साहिता इसमें दे जाती है, फिरे आपका मद्धविदेश लगू उद्ध्यग निगम भुपाल इसकी स्थापन आपकी उपयोक्त बित्तिय साहे था कि रूम में दी जाती है उसके बाद है आपकी मद्यपदेश हस्थ सिल्प निगम घोपाल 1972 में से की स्थापना की गई थी हस्थ सिल्प का विकास सुनिश्चित करना इस था काम है इसके उद्देश के लिए इसकी स्थापना की गई फरे आपका मद्यपदेश टेक्स्टाइल निगम इंदोर इसकी स्थापना 1970 में की गई थी इसका उद्देश है आपकर सूती कपड़ों की मिलों का संचालन करना परियापका मद्देश एग्रू एंडश्टीज निगम भोपाल इसका उद्देश है किर्सी पर आधारित उद्द्योगों का विकास सुनिचित करना फिर आपका मद्यपिदेश माइनिंग कॉर्पोरेशन भोपाल इसका उद्देश से बहुमूल खनीजों के अनुसंदान उत्खनान एबं ब्यापार में सहायता देना फिर आपका मद्यपिदेश निगम भोपाल इसकी स्थापना 1977 में की गई छोटे उद्देश का उत्वार में रियाद करने की अवस्ता सुनिश्चीत करना मद्यपिदेश फिर आपका मद्यपिदेश हैंड लूम हैंड नाले संचालन भोपाल इसकी स्थापना 1976 में की गई हैंड लूम के अत्रिक्त पावलूम उद्दोगिक संतियों की स्थापना करना उनके बित्तिय विवस्था करना और उनके विकास में सही हो देना इसका काम है पर आपका मद्धपदेश इवाम ग्राम उद्यो बोड भोपाल में इसका उद्धेश है खादी बस्तों के उत्पादन को बढ़ावा देना ये आपके कुछ मद्धपदेश की प्रमुक्र समाचरपत हैं समाचरपत हो गया पिकास अनिस्तल हो गया जहां से निकलता है जैसे नई दुनिया यह आपका इंदोर भोपाल से निकलता है भासकर यह आपका उज्जेन भोपाल जवलपूर ग्वालियर से निकलता है से आपका मदवधेश chronicle या आपका भो पाल से, कहाँ से? भोंपाल से, फिर बात करते है, मदवधेश के पर मुक अभ्यारण है, इनसे भी questions आपके बंदे रहते हैं, ये आपकी अभ्याराण हो गया, इनका छेतपल हो गया बर्च किложूमेटर में, जिला गया और मुख बन पराणी होगे जो इसमें पाए जाते हैं बोरी इसका चेतफल है पांसो अठारे वर किलो मीटर होसंगा बाब में देखने को मिलेगा इसमें आपके बाग तिंदुगा चीतल सामर गौर भालू मुंजग खिरन निलगाए आधी देखने को मिलेगा तरहे आपका सेला चेतफल 348.12.2 म है इसका मिलेगा घर मौर इसमें भी देखने को मिलेगा इससे मुक बंण पराणी मिलेगा गढ़ियाल कच्छूock ्लराणी पकाशी आधी संधोरी इसका na बाग तिन्दुगा साहवरचीतल, नीलगाय चिंकारकिष्म तरह आपका राता पानी 68.89 किलोमीटर में है तरह आपका राहसेन सेन में इसमें आपका बाग तिन्दुगा साहवरचीतल değ को तरह आपका 449.49 किलोमीटर हे या आपका 172 मिन देखने को मिली और बाग तिंदुगा साबर चीतल गौर, नील गाय, जंगली मुर्गा, मुर्गी इसमें देखने को मिलेगा पालपुर कुनो, इसका छितफल 345 वर्ग क्लूमीटर है मुरेना में देखने को मिलेगा इसमें आपको बागतिंदुगा सावरचीतल, चिंकारा, किष्णमेट, नीलगाय देखने को मिलीगी पानपथा, इसका छितफल 245.84 बागतिंदुगा सावरचीतल, नीलगाय, मुंजखेरन, चौसिंगा, भालू देखने को मिलीगा पचमडी, इसका छितफल 471.85 बागतिंदुगा सावर, चीतल चिंकारा, नीलगाय, भालू इसमें और गौर देखने को मिलीगी फरे आपने सुनाओगा नौरा देखी, नौरा देखी आपका छितफल 1034.82 बागतिंदुगा सावर, इसमें और आपका सावर, नीलगाय, किष्ण मेरे, चीतल भालू चिंकारा, जंगली कुत्ता देखने को मिलीगा फरे आपका राश्टी चंबल, इसका छितफल 3902 km है, मोरे ना में, और इसमें घड़े आल, मगेर खचुए, उद बिलाव, डॉपलिन, प्रवासी पक्षीज में आपको देखने को मिलीगी नर्सिंगर, इसका छितफल 57.19 km है, राजगर में देखने को मिलीगा, इसमें आपका तिंदुगा चीतल, साबर नील गाए, मोर दुवार, धनेस देखने को मिलीगा क्योनी, इसका चेतफल 122.70 बरक किलोमीटर है, देवास्तियोर में देखने को मिलेगा, तिंदुगा चीतल सामवनी लगाए, आधी देखने को मिलेगी इसमें, कैन, इसका चेतफल 45 बरक किलोमीटर है, ये आपका चतरपूर पंद्ना जिली में देखने को मिलेगा, घर्याल म आधी देखने को मिलेंगी आपकी तरह आपका घाटी गाओं आपका घाटी गाओं यह आपका है पांसो बारे वर्ट किलमीटर ग्वारियर में हैं सौन चिडिया चिंकारह किष्ण में नीलगाय देखने को मिली गांधी सागर 362.62 बर्ट किलमीटर चिडफल में मंदसोर में तिंदुगा नीलगाय चिंकारह देखने को मिली गांधी पैन इसका चिडफल 110.64 बर्ट किलमीटर है मंदला जली में बाग तिंदुगा सामरचीतल मुंजग हिरन देखने को मिली गांधी तरह उसके बाद आपने बगदी रा इसका चिडफल 480.9 बर्ट किलमीटर है सीधी जली में तिंदुगा किष्ण में चिंकारह नीलगाय आधी देखने को मिली गांधी राला मंदल ये आपका 234.55 बर्ट किलमीटर है इंदौर में बाग तिंदुगा सामर गौर भालू देखने को मिलेगा ओर चा ये 45 बर्ट क निवाडी में आपका ओर्चा भी आता है पितिवी पुर्ग भी आता है निवाडी आता है बाग तिंदुगा सावर चीतल नीलगाय चिंकारह मुंजग हेरन इस सभी देखने को मिलेंगी अब बात कर लेते हैं हम लोग इतिहासिक दुरूग इसमें आपका ग्वालियर का कि चंदेरी का दुरूग गिन्दाओर गड़ रायसें का दुरूग बांदोगड अजयगर ओर्चा दुरूग मंदला का दुरूग मंदसोण का किला नर्वर का किला इस सभी आपके इतिहासिक दुरूग है इस से कुश्चन सा आपकी कई बार बने हैं पिरमूंक जल दुखद धारा जल पर पाद सहडूल में मिलेगा नर्वदा नदी पर, कपेल धारा जल पर पाद सहडूल में मिलेगा नर्वदा नदी पर, दुखद धारा जल पर पाद सहडूल में मिलेगा ये भी नर्वदा नदी पर देखने को मिलेगा, ये आपके कुछ नदीयों के किन चंबल नदी, महु आपका चंबल, साजापूर आपका पार्वती नदी, निवाड आपका निवाड नर्वदा नदी, पज्चमडी तावा नदी, और धार आपका धार नदी के किनारे बसा हुए नर्वदा, शिवपुरी आपके सिंद, गुना आपका वैतवा, उज्जेन, चिप्रा नदी के, उसके बाद सिवपुर, यह आपका चंबल, राजगड, पार्वती, जाबुआ नर्वदा, दतिया सिंद, देवासकाली सिंद, मंदसों सेवना, साची आपका बैतवा नदी, ओछाद बैतवा नदी, मंदला आपका नर्वदा नदी के किनारे बसा हुए और बालागाट आपका वानगंगा नदी के किनारे बसा हुए है मत्विदेश की पिरमुख नदीयां और उनके उदगम स्थल की बात करें हम लोग तो जैसे आपकी नर्वदा नदी है, यह अमरकंटक से निकलती है, महानदी आपकी सिहावा की निकट से निकलती है, तापती जैसे हम लोग तापी के नाम से भी याते है इस सत्पुडा में बैतुल पठार की मुल्ताई से निकलती है चंबल आपकी मुग के निकट जाना पाव परवत से निकलती है बैतबा आपकी बिंद परवत बोपाल से निकलती है कहा से? बोपाल के पास से काली सिंद ये आपकी देवास की निकट बढ़ती बागलो ग्राम से निकलती सिंद आपकी मालवा पठार में सिरोज की निकट गुना जिले से परवती आपकी बिंध्यांचल परवत दसान आपकी सागल कैन आपकी बिंध्यांचल में क्यमूर परवत सिंखला टॉन्स, तमसा, एक क्यमूर परवत सिंकला, हस्तो, क्यमूर परवत, तबा, महादेव परवत, पंचवडी, चिपरा, उज्जैन, काक्री वार्डी, पाहडियों से निकलती है यह आपके प्रमुक बांद है, क्या है, प्रमुक बांद इनसे भी कुश्चन्स बनते रहते हैं, पानी पीते रहा करिएगा, पानी आपकी सरीर के लिए जरूरी है इसमें आपका बांद सागर प्रियोजना, ए सौन नदीपर, राजगाट बांद, ए आपका बैतबा नदी, बरगी बांद, ए नर्वता नदी, बार्ना बांद, बर्ना नदी, तावाबान, तावा नदीपर, गांधी सागरबान, चंबल नदीपर, फ्र आपके दर्स नहीं ये स्थल की बात करे, तो गूजरी महल या आपका गौालियर में इत दार महल रायसेन, मौती महल गौालियर, हवा महल चंदेरी का किला, मौती महल मंडला, बगिलियन महल मंडला, मदन महल जबलपुर। राजा अमन का महिल अजयगर्ड पन्ना, जैविलास पेलिस, जैविलास ग्वालियर, जहांगीर महिल ओर्चा, खरबुजा महिल धार, राजमंदिर, राजा मुहित का महिल राइसेन, असरपी महिल, तर्यापका बादल महिल राइसेन, दाई का महिल, नोखडा महिल, राणी र काद आपकी कुछ परियोजना है इससे भी आपकी questions बनते रहे हैं मद्विदेश की क्रमुक परियोजना है इसमें आपकी चंबल एफ्यंड मुरेना मंदसौर से लावन भीत होता है चल्दू एफ्यंड मंदसौर में भानपूरा फ्यंड भान्देर इसरे आपका दिया ग्वा ग्वालियर सिवपुरी दतिया भिंड काकेटो ग्वालियर तिग्रावान ग्वालियर महसारी बान इससे भी ग्वालियर आपका लावान भीत होता है हरसी बान ग्वालियर वरियारपूर बांगो ए चतरपूर दुननगवा चतरपूर उर्गिल चतरपूर राजगाट गुना सिवपुरी टीगमगर, मुईनी पेकप, सिवपुरी, बांग, बाला घाट, अपर बैन गंगा, बाला घाट सिवणी, माही, धार जागुगा, रत लाम, कोलार, इससे आपका सिवओर, क्या है सिहोर बर्ना रायसेन सिहोर हलाली रायसेन विदीशा समराट असुक सागर भी गोलते हैं से जामनी भेंड टीकमगर बांट सागर रीवा सीदी सतना सेडोल तबा होसंगवाल बर्गी जबलपूर नर्शिंगपूर सुकता खंडवा अपरतापी खंडवा थावर मंडला ये सबी इससे लावान बित होते हैं उसके माद मत्पदेश के इतिहासिक एवं दर्शनी अस्तले ने भी देख लेजिए परेटक की स्तल हुए दर्शनी स्तल कालियद ये उज्जें भर्थी गुर्पाय हैं भेलसा विदीसा यहां गुदैगरी की कुफाय देखने को लिए खंडवा ओंकारिसुर मंदिरे सहडूल अमरकंटिक नर्बदा का उदगम स्तल है ए अमरकंटक से ठीक है उसके बाद उज्जें आपका यहां आपका महा कले सुम मंदिर भी देखने को मिलेगा मासारदा का मंदिर यह आप चर्चा में सुनते रहते हैं मेहर का सारदा का मंदिर साची बहुद थीर्थ पिसे दिस्तूप है महेसोर निकट इंदोर की निकट है भब मंदिर घाट है मुकतागरी बैतूल यह आपका जेन तीर्थ इस्तल है जबलपूर दुवादार जल्पिपात के कारण पिसे थे सहडोल कपिलधारा जल्पिपात रीवा में आपका चचाई केवटी और बहुटी जल्पिपात आपको देखने को मिलेगा पंचमडी राजकाईक माथिल इस्टेशन भेडागार प्राक्तिक द्रिस जनसंक्या की दिरिष्टी से बात करें तो सबसे चोटा जिला हर्दा है सबसे चोटा संबाग होसं का बात है सबसे बड़ा जिला इंदोर एक बात यादर किया क्या बात कि अभी जो नया जिला आपका निवाडी बनाए गया है यह सबसे जनसंक्या में सबसे छोटा है और छित्मलव में भी सबसे छोटा है तो जो 2021 की जनगरना हो गई उसमें आपका निवाड़ी जुड़ जाएगा ठीक? फिरे आपका जनसंक्या गनत की दिरिक्टी से बात करें दो सबसे बड़ा जिलाब का बोफाल है यहाँ आपकी 855 बेक्ती पिती बार किलूमीटर में निवास करते हैं सबसे धनिये गनी आबादी बाली तैसील आपकी इंदोर है यहाँ आपकी 849 बेक्ती रहते हैं पिती बार किलूमीटर में अगर चितफल की दृष्टी से बात करें तो सबसे छोटी तैसीन अजय गड़ है सबसे छोटा संभाग आपका होसंगाबाद देखने को मिलेगा ठीक है तो यह थी आपकी मत्विदेश राज की कहानी ठीक है चलिए तो हम लोग बात करते हैं राजिस्थान सामन ग्यान के वारे में किसके राजिस्थान सामन ग्यान के वारे में तो चलिए सबसे पहले मैप में इसकी इस्तिती देखते हैं हम लोग यह आपका प्यारा मैप इसमें पूरा भारत है उपर आपका नीचे स्री लंका हो गया मयानि मारव हो गया बंगलादे, भूटान, नैपाल तिबत, चीन, पाकिस्तान और यहाँ अफगानिस्तान उपर क्या है? अफगानिस्तान, हमें बात करनी है राज्जीस्तान के बारे में देखिए तो यह है आपका राज्जीस्तान इसकी राध्धानी क्या है चैपुट इसकी सीमा की बाद करें तो गुजराथ से लगती है आपकी मद्विदेश से भी लगती है उत्तर पिदेश से लगती है दिल उत्तर पिदेश के बाद हर्यादा से लगती है उसके बाद पंजाब से लगती है इसकी ठीक है हर्यादा उत्तर पिदेश, मध्यपिदेश, गुजराद और इसकी इंटरनेशनल बोड़ी सीमा भी लगती है किस से पाकिस्तान से देख रहे हैं आप लोग पाकिस्तान तो इसी के बारे में आज हम लोग बात करेंगे राज राजिस्थान हो गया, राधधानी जैपुर हो गया इसकी इस्तिती के अगर हम लोग बात करेंगे तो इस भारत की बारत के उत्तर पश्चिम भाग में तेइल डिग्री तीन मिनिट उत्री अक्षांस से तीस डिग्री बारे मिनिट उत्री अक्षांस तक है और पूर्वी देशांतर की बात करेंगे तो यह आपका उनत्तर डिग्री तीस मिनिट पूर्वी देशांतर से अठतर डिग्री सत्रे मिनिट पूर्वी देशांतर की की बीच इस्तित्य आपको ठीक है इसे ऐसे याद रख सकते हैं तेश्ट दो सतने तीस से तीस बार है उनतर तीस से अठतर सत्र है एक मोबाइल नंबर की तरह याद रख लें जैब इससे भी आपको याद रहे बस याद रहना चाहिए सीमा बक्ति इसके राज्यों की बात करें तो इसकी सीमा जिस जन राज्यों से लगती है तो राज्य की उत्तर पश्चिम भाग में उत्तर में पंजाब उत्तर पूर में हरयाणा पूर में आपका उत्तर पदेश दश्चिन पूर में आपका मध्यपदेश दश्चिन और दश पूरुप से पस्चिम 870 किलोमीटर है और चोड़ाई की उत्तर से दच्चन या आपकी 826 किलोमीटर है पूरुप से पस्चिम 890 उत्तर से दच्चन 826 कि जैसा कि आप सभी को पता होगा कि छेतफल में सबसे बड़ा राजिस्ता नहीं है इसका छेतफल 3,42,229 किलोमीटर है देश में पिथम इस्थान पर है 3,42,249 दस्किये बिद्धी की बात करें यानि की 2001 सी 2011 की बीच जनसंक्या में बिद्धी 21.3 की बिद्धी देखी गई है और जनसंक्या की बात करें तो 6,85,48,437 है इसमें से आपके पुरो से है 3,55,59,997 महला हैं 3,29,97,440 0 से 6 आईउगर्ट की जनसंक्या है यहां आपकी एक करोड 6,49,504 लिंग बात आपका 0 से 6 वर्ष की आईउगर्ट में 888 है कितना है आठ सो अठासी है उसके बाद साक्षर्ता की बात करें तो साक्षर्ता आपको देखने को मिले गिया 66,1,30 कितनी 66,1,30 जिनमें आपकी पुरो से हैं पुरो स मिलेंगे 89,2,30 कितने 89,2,30 महला हैं मिलेंगी इसमें 52,1,30 कुल साक्षर्व्यक्ती की बात करें तो यह तीन करोड, 82,75,282 पुरो साक्षर्ता की बात करें इसमें पुर्सों की संख्या क्या है तो यह हैं आपके दो करोड, 36,88,400 भारे महलाओ की बात करें तो एक करोड, 45,86,870 अगर जनसंख्या गनत की बात करें तो 200 बेक्ती पिती बरट किलूमीटर में रहते हैं और लिंगन पात 928 है 928 महलाएं, पिती एक हजाल कुर्सों पर हैं ठीक है? 928 तो राज बात साक्षर्ता की बात करें तो हिंदी है आपकी पुस्प यहां, रोहिया ब्यक्च, खेजडी राच्किय पसू, उंट उंट आपको यहां देखने को मिलेंगे अधी राच्किय पक्षी ग्रेट इंडियन वस्टर्ड राश्टिय खिल, वास्केट वार्ट जिले, 33 याद रखिए, सब यहांक्रे आपके 2011 की जनगरना के नुसार है ठीक है, वो बदलते रहते हैं आप 2021 में जो जनगरना होगी उसमें अपडेटिट होकर आएंगी ठीक है बिधान मंडल की बात करें तो एक सदनात्मक है यानि केवल बिधान सभा है बिधान परिशेद नहीं है बिधान सभा सदसों की संख्या की बात करें तो 200 है कितना? 200 लोग सभा सदसों की बात करें तो 25 है राज्य सभा सदसों की बात करें तो 10 है राज्य सभा सदस 10 लोग सभा 25 बिधान सभा परिशेद बिधान सभा सदस 200 राजिस्थापना दिवस आपका 30 मार्च को मनाया जाता है किसको 30 मार्च को सरवोच परवस्थिखर की बात करें अगर हम लोग तो गुरु सिकर है इसकी मुझ चाहिए सरवाधिक बात की बात करें तो यह माउंट आवु राजिस्थान लोक सिवायो हु का मुख्या अज्मीर में राजिस्थान उच्छ न्याला जोत पूर्म, राजऽ्स्थान राजखस मंडल अज्मीर में देखने को मिलेगा राजिस्थान माधमीक सिक्षा बोर्ट अजमेर में क्या है अजमेर में राजिस्थान के पितंग मुखमंतरी हिरालाज सास्तरी सहाब है पित्वम निर्वाचित मुख मत्री टीकाराम पालीवाल थे राजिस्थान के पित्वम बिधानसवा अध्यक्ष एते आपके नरुत्तमलाल जोसी राजिस्थान के पित्वम मुखने अदिस कमलकांत बर्मा राजिस्थान की पिथम राजिस्थानी फिल्म नजिरानू राजिस्थान की पिथम राजिस्थानी फिल्म ती नजिरानू राजिस्थान की पिथम महिला पाइलेट तो इनका नाम है नम्मता भट्ट राजि की पहली महिला फिलाएंग ओफिसर निवेधीता राजिस्थान की पिथम माईला मुकमंत्री वसुंद्रा राजी राजिस्थान की पिथम माईला बिधान सवाद धेक्च सुमित्रा सींग कौने सुमत्रा सींग कुछ चर्चे तो उपनाम हो गया नगर हो गया उनके और व्यक्ति बागण की गांदी बागन के गांदरी ये भोगी लाल पांडया हैं कौन है भोगी लाल पांडया राजिस्थान के गांदी गोकल भाई भट मातमा गांदी के पांचवे पुत जमनालाल बजाज राजिस्थान के की मरू कोकिला गावरी देवी राजिस्थान की अबूल फजल, मुहनोद, नैंसी राजिस्थान की पिथम एक्ष्टॉक, एक्षेंज, जैपूर राजिस्थान का सिम्ला माउंट आगू को कहते हैं राजिस्थान का हिदय, अजमेर को कहते हैं राजिस्थान का प्रवेश्थवार भरतपुर को कहते हैं राजिस्थान का कस्मीर या पर पूर्व का बैनिस पुदैपुर को कहते हैं गुलावी नगर या पर पूर्व का प्रैदिस जैपुर को कहते हैं राजिस्थान का गौरब चित्तोरगड को कहते हैं कि राजिस्थान के थर्मौपॉली हल्दी गाटी को कहते हैं। राजिस्थान का खजुराहू कि रानु को एक खजराहू आपका MP में हैं चतरपुर जिले मेंटफी है के याद रखें। राजिस्थान का बिलोर भेंसरोनगर दुर्प को कहते हैं, पहाडी का नंगरी डुंगरपुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर् हल्दी घाटी का सेर राणा पिताब साहब को कहते हैं तो राजिस्थान का नागपुर कोटा नगर को कहते हैं देश के छेतफल का पितीसत भागे 10.74 पितीसत कितना 10.74 पितीसत राजिस्थान की इस्थलिये सीमा पूरा गिरा हुए इसकी चीमा कितनी है 5920 किलो मीटर 5920 किलो मीटर राजिस्थान की सीमा से लगे हैं जिलेओं की बात करेंगा राजिस्थान की तो इनमें आपके सामिल है स्री गंगा नगर, बीका नेर, जेसल मेर, बाड मेर, राजस्थान, ये सभी है, ठीक है, राजस्थान मेर, सबसे लंबी इंतराष्टी सीमा रेखा, जेसल मेर की लगी हुई है पाकिस्तान से, ठीक है, नियूंतम इंतराष्टी सीमा बाला जिला है, बीका नेर, क्या है, बीक राजमें पाकिस्तान की सीमा का प्यारम भी किस्थान है? हिंदू मलकोट, स्री गंगा, स्री गंगा नगर में का? स्री गंगा नगर में राज में पाकिस्तान सीमा समापती स्थान कहा है यह साहेगाड बार्ड मेर में साहेगाड बार्ड मेर में अगर छेतफल की दिर्ष्टी से सबसे बड़े जिलाई के बात करें यानि कि राजिस्थान का छेतफल की दिरिष्टी से सबसे बढ़ा जिला यह है आपका जैसलमी ठीक है उसके बाद छेतफल की दिरिष्टी से सबसे छोटे जिला एकी बात करने तो यह है दौलपुर राजिस्थान का मरुस्थली यह भाग की बात करने तो 60-30 सत है कि देश में पिथम पंच्याती राज का स्त्रीगडेस करने वाला आपका नागौर यही सबसे पहले आपने टुना हुगा कि आपकी पंच्यात व्यवस्था लाज्जिस्थान में जले में गरम जले की। बीकानेड है, सरवाधिक आध्द जिला आपका जहलावाण है। और राजी की सबसे लंबी नदी की बात करने तो यह आपकी चंबल नदी है। मद्विदेश से निकलती है, और राजिस्थान में वैत्ती है। राज में पूर्ण बहाओ के आदार पर सबसे लंबी नदी बनास है, सबसे बड़ी खारी पानी की जील सावरी जील है, सबसे मीटी पानी की जील राज समंध है, सबसे प्राचीन परवसंखला अर अवली देखने गुमलेगी सरबादिक पसू संख्या वाला जिला उदेपु में वर्दमार महाबीर मोक्त विस्विद्ध्याले कोटा में, मोहनलाल सुखडिया विस्विद्ध्याले उदेपुर, महसी दयानंद विस्विद्ध्याले अजमीर, राजिस्थान किर्सी विस्विद्ध्याले विकानेद, राष्टी विसी विधी विस्विद्ध्याले च विष्विध्याले यह आपको जोदपूर में मिलेगा बीकानेर में फिर बात करते हैं डीम्ड विष्विध्यालेयों की तो विडला इंस्टिट्यूट ऑफ टेक्नोलोजी एंड साइंस फिलानी में वनस्तली विध्यापीट वनस्तली में जैन्विस विष्वार्ती यह लानलू में राजिस्थान विध्यापीट उदयपूर में बात कर दो देते हैं राजिस्थान के प्रमोक उद्यूपतियों की बारे में तो विडला हो गए बंगर हो गए डालमिया रामपूरिया गवैन का करनोडिया सिंघानिया मौधी बजाज यह सावले आपके राजिस्थान के उद्युपतियों प्रमुक उद्ध्योग देख लेते हैं हम लोग क्या है प्रमुक उद्ध्योग सल्फियूरिक एसिड प्लांट ये अलबर में है बड़ी लाइन के बैगन बैगन फैक्टी कोटा किंतिम रेसम के कारखान है कोटा गुलापुरा जैपुर बासबारा और बरक कोटा उद्धैपुर इंजनों की मरम्मत तथा मालगाडी की डिप्पी लोको एंड केरिज वोर्क्सोप अज मेर में देखने को मिलेगा परवच चोटियों की बात करें हम लोग तो पहली भी कुछ बता चुके हैं गुरु सिखर माउंट आवू पर है सिरोही में इसकी उचा ही है 1722 मीटर सेर इमाउंट आवू पर ही है सिरोही में ही इसकी उचा ही है 1597 मीटर जरगा इखुदाइपुर में है 1431 मीटर उची है अच्चलगर्ण इमाउंट आवू पर ही है सिरोही में 1380 मीटर उची है रगुनाद गड़ सीकर में है यह 1050 मीटर है खो जैपुर में है 920 मीटर तारा गड़ यह आपकी अजमेर में देखने को मिलेगी 830 मीटर उचिए बाबाई जैपुर में है 792 मीटर उचिए बेराट अलवर में 704 मीटर पर मुख नदियों की बात करें तो यहाँ चम्बल है घगर है बेड़च है माही है काकनी है कोठारी यह सब यहाँ नदी देखने को आपको मिलेंगी इसके बाद आपकी बनास नदी भी है उसके बाद खारी हो गई सौम नदी, काली नदी काली संद नदी, लूनी नदी बाणगंगा, पारवती, कांतली, जोखम, सावरवती यह सबी नदी आपकी राजिस्थान में देखने को मिलेंगी अब बात कर लेते हैं, राजिस्थान सरकार के उद्दोगे उक्रम इस्टेट बूलन मिल्स एबी का नेर में है हाइटेक, प्रेस्टीजन, गिलास प्रेक्ट्री, दोलपूर में है दी गंगापूर गंगानगर सुगर मिल्स लिमिटेड गंगा नगर में देखने को मिली राजिस्थान स्टेट केमिकल वर्क्स एदिडवाना में साल्ट वर्क्स डिडवाना एबं पशपाद्रा में राजिस्थान एस्टेट टेने रीज लिमिटेड एट टॉंक में वस्टेड बूलन मिल्स चुरूल लाड़नू में मिलेगी फिलोर्स पार बेनिफीसियन सेंद मांडो की पाल डूंगरपूर में देखने को मिलेगा सेंटल इंडिया मसीरी मेरीफेक्चरिंग कंपनी भरतपूर में मैयूर बीडी इंडेस्टीज टॉंथ क्यमें अरवली 142 बाहन लिमिटेड अलवर में देखने को मिलेगी राजिस्थान में भारत सरकार के ओक्रम तो यह आपका हिंदुस्थान जिंक लिमिटेड देवारी उधरपूर में हिंदुस्थान कॉपर लिमिटेड खेतरी जुन जुनुन हिंदुस्थान मसीन टूल्स निगम अजमीर में इस्टीव मैं टेशन लिमिटेड कोटा में में पर उसके बाद पर मुख मंदिर देख लेते हैं क्योंकि यह मंदर भी देखने को भी लेंगे अधिक दिलवाड़ा जयन मंदिर यहां आप चेहन धरम के पांच सुपिसिद्ध मंदिर देखेंगे दिलवाड़ा जयन मंदिर कुम्म स्याम मंदिर 1449 में महराणा कुम्मा न निर्माड किया गया नादद्वारा मंदिर स्री किष्ण की मूर्ति इस्थाफित की गई ब्रह्मा मंदिर पुस्कर में इस्थित पिसिद्ध मंदर है एक लिंग मंदर केलासपुरी उदैपुर में सिपजी की चार मुख वाली मूर्ति इस्थाफित की गई यहां देखने क इसमें आपकी जैनमूर्तियां देखने को मिलेंगी फिर बात करते हैं राजिस्थान की बोलियां समध्ध स्थानों से संबंदित इस्थान मेवाडी एकुदायपूर भीलवाड़ा चित्तोडगड में देखने को मिलेगी मारवाड़ी एक बीकाने जौथपूर जेसलम्पूर जेसलमे फिकावटि में देखने को मिलेगी अंद थी नो कि हनटी एक कोठा वूंदी अधायपूर सायपूर में देखने कुं मिलिली बांगडी नो गरपूर वाशभाना Ch стать jalapلام onions देखने को मिलेगी, डुन डाडी जैपुर में देखने को मिलेगी, वरज दिल्ली बा उत्तर पिदेश से लगे, वे भाग और भरतपुर में देखने को मिलेगी, अब कुछ यहां प्रमुक जीलें दे दी गई हैं, मीठे पानी की जीलें, जैसमंद जील ये आपकी उदैपूर में देखने को गईए नक्की जील सिरोही में, पुसकर जील अजमेर में, राजसमंद जील राजसमंद में, पिछोला जील उदैपूर में, फत्य सागर जील उदैपूर, आना सागर अजमेर में, फरे आपकी कारणी खारे पानी की जील ह साबर जील जैपूर, फलोदी जील जोधपूर, डिर्वाना जील नागोर, पंच बत्रा जील बडमेर, काबुद जील जिसलमेर, लून करंसागर, करंसार ये बीकानेर में, अबिसष्ट सिल्प कार, बिजलाल गुदय पाल, हाथ के वस्थ हपाई की सिल्प, ग्यान पिकास मीनाकार, ये मीनाकारी उतकरिष्ट कारी के लिए बिसथितले, पंधित ललुबिसासर्मा, संगमरमर का उतकरिष्ट कलाक्रिटती के लिए बिसितले, मुफम्न हनीप उर्ता इसंगमरवर प्रफ सुनहरी नकाथी के लिए पिसेतें। सांतीलाल जुसी फड़ चितकारी के लिए पिसेतें। बावुलाल से सौधिया चंदन की लगड़ी पर जड़ाउकार के लिए पिसेतें। तुरमुक लोगनित हिकांत, पनिहारी, बगारिया, घपाल, संकरिया, कटबुतली, खयाल, जूलन सिला, कामन, गगनोर, जिन्दाद, तैराफ्ताली, गोपिया, हुमर, डांडिया, आधी के लिए पिस्थे तुरमुक जंजातियों की बात करें तुमीना, भील, गरासिया, सहारिया, दमोर, सांसी, बाका, टाइडी, बावली, कटोलिया, कटोडिया, कालिगोर, नेगदा, पटिलिया, टोली, भील, पटवा इस अभी यहाँ जंजातियों आपको देखने को मिलेगी अगर संगरहलाओं की बात करें हम लोग तो जैपूर का संगरहलाए, बीकानेर का संगरहलाए, राजपूताना संगरहलाए, अलवर का संगरहलाए, कोटा का संगरहलाए यहाँ देखने को मिलेंगी सब ठीक है उसके बाद प्रमुक इस्थम और मीनारों की बात करें बोग तो जैसे आपका केड़ती स्थम हो गया चित्तोडगड में विजय स्थम चित्तोडगड इसरलाट जैपूर में घंटागार अजमेर गमता गात्री जोथपुर गुलर कालू दान जोथपुर सपदर जंग गमीनियर कोटा में, का कोटा में किर मों किले हैं आपके ठीक है इसक मेंग देह निंहें बंसकी स्थान उर्निर्मातब हो गया चित्तोडगड का किला सब्सक्राइप में देखने मिलीक इसके जोर निर्मातब थे उनका था चित्राग मौर ऑँ Do La Mora का सा सकता है। जैसलमाल का किला जैसलमेर में है महारावल जैसलमी भांटि राज च कम्बलLaugh का उदयपुर में ऐख कुम्बलगट में बनवाए था। आमेर का किला आमीर जैपुर में है, कचवारा राजा ने बनवाया था, राजा मान सिंग ने, जैगड का किला, जैपुर में है, मेजा राजा जैसिंग और सभाई जैसिंग ने सी बनवाया, नाहरगड का किला, यह आपका जैपुर में ही मिलेगा, सभाई जैसिंग ने बनवाया था, तारगड क किला जालोर में परमार बंस ने बनवाई जूनागड का किला बीकानेर में राय सिंग ने बनवाई दीक का दुख भरतपुर में राजा सूरज मल ने बनवाई था भटनेर का किला हनमानगड में नरेश भूपत ने बनवाई था बयाना का किला भरतपुर में महराजा बिजय पाल साहब ने बनवाए था रड़ थ prz STEPBOнов का किला सवाई मादौ पुर में रड़ थम्बन ने बनवाए था पुंदी का किला सब्सक्राacaoCause. पूंदी पूंदी में देव शिंग ने बनवाए था लौहा-गढ़ का किला भरत- पुर में सूरज्मल ने बनवाए किसने सूरल मने अप्रमुक नगर हैं उनकी सस्थापकों की नाम है जैसे अजमेर इसके सस्थापक थी अजयपाल साहब अलवर लावपिताब सिंग भरतपुर राजा सूरजमल बीका नेर राव बीका जी चित्तोडगर चित्रांगद मौर डुरंगपुर सहारा वल सहा सहारा डुंगर सिंग गंगा नगर स्तरी गंगा सिंग जोतपुर राम जोधा जी जैपुर सवाईजय सिंग जैसल में भाट्टी जैसल जहाजपुर राजा जनमाजे खिजराबाद खिजजखास किसंगर किसंसींग राटो पिताबगर महरावल पिताब सिंग रतनगर महरार अरतन सींग आप लोग मुवी देखी होगी ना पदमाबती पदमाबत उसमें आपने को देखेंगे राजे सूरत गड महराजा मूरद शूरा सें सुजान गड महराज सूजान सींग उमेद नगर उमेद सींग उधैपुर राणा उदै सींग राजिस्थान के प्रमुक सिलालेग और उनकी प्राप्ति बिजोलिया का सिलालेग 1170 में देखने को मिला चीखे का सिलालेग 1723 से संबन्दी थे आभू का 4800 सिखालेग 1285 दिलबाडा का सिखालेग 1434 चितोड का केटी स्थम 1460 रशिया जी का हमी सिलालेग 1264 सिंगी रिषी का सिलालेग 1428 समीदेशुर के मंदीर का सिलालेग यापका 1428 रनकपूर का पिसस्ती 1449 कुम्बलगर का पिसस्ती 1460 राम सिंग की विकानेर पिसस्ती 1494 जमवा रामगर्ड पिसस्ती 1613 जगरनाथ की पिसस्ती 1652 राज पिसस्ती महाकाप 1446 तर आपके प्रिमोख नगर और उनकी प्राची नाम यह बरत्मान नगर हो गए और प्राची नाम अलबर पहले से आलोर की नाम से जानते हैं यतापकड को कांटल डूंगरपूर और वासवाड़ा को बांकड करोली को गोपालपाल नागर को अचितिपूर सांचोर को सत्थपूर बिजनगर को जहलारा पाटन कहती थी यह आपकी कुछ प्रमुक राज महल है चेंद महल जैपूर में मिलीगा जग मंदिर महल उदेपूर में जगनिबास महल उदेपूर राडा कुमबा महल चित्तोडगर रामभाग पैलिस जैपूर बिननए besly अलवर में गोपाल बावन दिंग में फिरमुक मस्जित ने हैं एवं मखवरी अडाई देन का जूपड़ा अजमेर में ख्वाजा मूई नि दीन चिस्ती की धरगा अजमेर में अकवर का मस्जित अकवर की मस्जित आमेर में नाली सर मस्जित सांवर में गुलाप खाका मकवरा जोधपूर में, गुलाम कलंदर जोधपूर, अलाउद्दीन की मस्जित जालोर, एक मिनार मस्जित जोधपूर में, फिर आपके उध्यान, बनजीब, अभ्ध्यारन, एम सरक्षन परियुजन, रड्थम मौर, बाग परियुजन, एपिस्तावी विच द्वारा विच्ट प्राक्ति धर्वर्द घूसित किया गया, और रड्थमबोर राष्टी उध्यान, फिर आपके उध्यान, यापका मिलेगा सरिस्का बनजीब अभ्यारन, मरू राष्टी उध्यान, ताल्चापर बनजीब अभ्यारन, दारा बनजीब अभ्यारन, बन्न जीब अभ्यारन जवाहर सागर वन्न जीब अभ्यारन सीता माता वन्न जीब अभ्यारन मांट आबू वन्न जीब अभ्यारन फूलबाडी की नाल वन्न जीब अभ्यारन जैसमंद वन्न जीब अभ्यारन उसके बाद आपका है बन्न भिहार वन्न जीब अभ्यारन केसरभाग अभ्यारन, रामसागर अभ्यारन, सेड़गर वन्न जीब अभ्यारन बंद बरेठा वन्न जीब अभ्यारन, सवाई मान सिंग वन्न जीब अभ्यारन रावली ताडगढ वनिजीब अभ्यारन वसी अभ्यारन केलादेवी अभ्यारन नहरगढ वनिजीब अभ्यारन जंबरागढ वनिजीब अभ्यारन, प्रयापके पिख्यात साहित लेकक उनकी कितिया, लेकक होग है, वे इनकी कितिया हुए, चंद बर्दाई, इनकी कितिया का नाम है पितवीराज रासो, सूरमल, वीरसत सई, वन्सभासकर, केसाउदास, गुड रूपक, विठल दास, रुकमनी, हरन, करनी धान, विकास, सागरदान, रतन जस्च विकास, मादोदास चारण, राम रासो, गोपिनात, गरंत राज, हर राज, डोला, मारवाडी, चट पट्टे, दलपत्ती विजय, इनकी रचना का नाम है खुमान रासो, बीरभान, राज रूपक, जोगी दास, बरसत, पुर्गन विजय, किसनो, महादेवी पारवती, री बेली, जयानक, पितिवी राज, बीजय, सदासिव, राजबिनोद, इस्तरदास, हाला, जाला, री कुंडलिय, सिवदास, अचल्दास, खीची, री वचिनिका, अडाई दिन का जोपड़ा, किसने सुना, अजमीर इस्तित यह मस्जित दिल इस्तित कुबबतुल, इसलाम मस्चित की भाती है, इसका निर्माण 1199 में, कुत्व बुद्दीन एवक ने कराया था, 1230 में इलतुत में इसने साथ चापों बाली, यववनिका से इसकी सौंदर में बिध्धी की थी, यानि की सौंदरता में, चंबल राजिस्थान की एकमा नदीपर है, सौरी नर्वदाने, चंबल नदीपर है, याद इस तरह से अगर हो जाता है, गल्ती हो जाती है, तो आप लोग कमेंट में बॉक्स में लिख दिया करिएगा, ठीक है, बैसे तो आप इसकीन देख रहे होंगे, तो आपको पता होगा, नाच गाकर अपना जीव प्रीक कमाने वाली दच्छडी राजिस्थान की जनजाती को गर्सिया कहते है, तो यह कहा नहीं थी आपके राजिस्थान की, ठीक है, चलिए तो अब हम बात करते हैं, पंजाब सामान ग्याण के बारे में, पंजाब के बारे में कुछ मात्पून, तथ देखते हैं, तो हमारा-प्यारा-भारत है इसमें पंजाब आपको दिख रहा होगा है यह आपका पंजाब है पंजाब इसकी सिमा हर्याणा से भी लगती है क्विंग in यह माचल पीदेश से भी लगती है और जम्हु कस्मीर इसे बैंज से लगती है किसे पाकिस्तान से तो इसी के बारे में मैं बात करनी है पंजाब राज्य का छेतफल की अगर हम लोग बात करें तो इसका छेतफल है इस राजी की जनसंख्या की अगर बात करें तो इसकी जनसंख्या है इस मैंसे आपके पूरुष है एक करोड चालीस लाग उन्तालीस जाल 465 महलाएं है आपके एक करोड एकत्तीस लाग तीन अजार आठसो तिसतर साफच्छता की बात करें अगर पड़े लेखे लोगों की तो यहां 75.8 पड़े लेखे बैक्ती निवास करते हैं इन मैंसे पूरुष है आपके 80.4 पड़े लेखे बैक्ती निवास करते हैं कितने 559 लिंगनपात की बात करें तो 895 लिंगनपात कितना है 895 दसकी विद्धी की बात करें यानि की 2001 से 2011 की वीच जनसंक्या की विद्धी हुई 13.9 पड़े अगर जिलों की बात करें तो यहां 22 जिले आपको देखने को मिलें कितने 22 वाइस इस राजी की राध्धानी आपकी चंडीगड है इस पड़ेश की प्रमुक भासा है पंजाबी गुरुन लिपी गुरुमुक्री लिपी में लिखी जाती है राच्किय पसू काला हेरन है राच्किय पक्षी बाज है राच्किय बेच्च सी समय पंजाब अपनी स्थापना दिवस पितेक एक नवंबर को मनाता है किसको एक नवंबर को मद्ध पिदेश भी आपका स्थापना दिवस एक नवंबर को मनाता है इस पिदेश के पश्चिम में आपको पाकिस्तान देखने को मिलेगा उत्तर में आपका जम्मू कस्मीर, पूर में आपका हिमाचल पिदेश और दच्छण में आपका हर्याना राज़ देखने को मिलेगा इस राज़ी के पिथम राज़पाल आपके सर चंदूलाल, माधावलाल, तिरवेदी थे और पिथम मुकमंत्री थे गोपीनाद, भारगो पिथम राज़पाल, सर चंदूलाल, माधावलाल, तिरवेदी और पिथम मुकमंत्री थे गोपीनाद, भारगो पंजाब पंजाब सद्य फार्सी के दो सब्दों पंज पंज और आप से बना है पंज का अरत होता है पाँच और आप का अरत होता है पानी से अर्थाग पाँच नदीओं उगए आपकी सिंदू जेलम चैनाओ रावी सतलज नदी कच्छित है आपने सुना होगा पंजाब को पांच नदीओं कर राज गेते हैं जिनमें आपकी सिंदू हो गई जहिलम, चैनाओ, रावी, सतलग समुद्री मार्ग समुद्री मार्गों से यूरोपियों के आगमन से पूर्ग सभी आगमन कारी पंजाब होकर भारतियों महादिम में पिर्वेश करते थे इसलिए इस पिदेश को जातियों का संगम स्थल कहा जाते है इसापूर्ग 326 में सिकंदरमान ने पंजाब पर आगमन किया था कब 326 इसापूर में, BC में पंजाब का पहला मुस्लिम पंजाब पर पहला मुस्लिम आखमड आपके गजनी की समय गुए था गजनी की सुल्तान महमूद इनका समय राहे 3971 से 1030 के बीच सिक्खों के दस भी गुरु थे, दस गुरु हुए थे गुरु तेग बहादूर, गुरु गुबंद सीन, याद रख सिकते हैं कि अभी इंटर्विव में कभी भी पूंच सकता है आपसे फिर्यापका फैजुललापूर की कपूर सिंग ने खाल सदर अथवास्थिक राज्जी की निव रखी थी अठारवी सदावती में, यानिक एठारवी सदी में, महराजा राजा रणजी सिंग ने सिक सक्थी का पुनाय उदै हुआ था रणजीर सिंग के समय, लॉड द लौजी ने पंजाब को बेटिस भारती पिसासन में मिला लिया था 1937 में पंजाब को भारत का पित्थक परांत बनाए गया और पंजाब का प्रिय निथ है भागड़ा जो बीरता का पितीक माना जाता है गिद्धा इस्त्रियों का नाचे इसका इस्त्रियों का जो फसल करने की अउसर पर गाय किया जाता है यहां के पिसे इस तेवार आपके वैसा की लोहिनी है वैसा की 13 अपरेल को मनाया जाने वाला फसल तेवार है और लोहिनी सीतलकाल की अंत का पितीक होता है जब शाहिब मध्यव की कुछ उलेकणिय रचनाएं अर्जुन्देव की कुइस है सुखमनी साहब गुरू गुबिन सिंग की जब साहिब प्रेम प्रिधान महाकाव्यों में हीर राजा, ससी पुन्नो, सोहिनी महीवाल विसेस उल्लेकनी रखते हैं आधुनिक लेकों में भाई वीर सिंग, पूरन सिंग, मोहन सिंग, अमरता पितम, प्रेमजीत कोर्प, नानक सिंग, डॉक्टर गोपाल सिंग से को, करताल दुगल, बलवन्तगारगी, आधिविसेस उल्लेकनी रहे हैं परेटन इस्तलों में अमरसर का सोड मंदर, इसके बारे में अबने सुनाई हुआ, सोड मंदिर अमरसर का फिसेद बैसा की फरव के लिए दम-दमा साहिव, भटेंडा का प्राचीन किला, बागों का सहिव, पटेयाला, आधि ओल लिखनी हैं, यानि कि आ घुमने लाइक ये जगह हो गई आपकी चंडीगर, चंडीगर सहर की योजना फ्रांसी सी, वास्तुकार, ली कार्बुजियर ने त्यार की थे, जो चंडीगर है, इसकी सहर की योजना किसने बनाई थी, वास्तुकार, ली कार्बुजियर ने, ये फ्रांसी सी थे, पंजाब की निवासी आरे जाती की थे, इसके आ पैदरफ के रहने वाली थे आपके स्षधीन संगेराम की समय बैसा की यानि कि 13 अप सर में जलीत में उनले मा बावघ हत्याकांड मुगा देखा होगा आपने 2019 में इसकी वरसनाट भी मनाएगी थी सौभी उत्तरवेदिक योग में गंदरव कहके और पंचाल भी इसी पिदेश के नाम थे आपके अनेक बेदिक महरसियों के तरिक्त वर्षिष्ट, जवाली, गौतम, पतंजली, फाननी जैसे मनेसी इसी पिदेश में पैदा हुए थे आपके तक्चला का विस विख्याद विस विध्याल है जो आप पाकिस्तान में पढ़ता है इसी पिदेश में पढ़ता था पहले तक्चला बिस पिसिद्य स्वड मंदिर पिदेश के अमरस्तर सहर में जिसकी सिक्षों के चौत्वी गुरु रामदास ने 1589 में नियू डाली थी जिसे गुरु अर्जुन देव ने पूंड कराया था इसकी नियू किसे ने रखी थी गुरु ये रामदास ने 1589 में और इसे पूरा क की वासी किसे ने करवाया अर्जुन देव ने गुरु अर्जुन देव ने अठारे सोwe 3 मंदिर में सिखोंकी पभित्व पुस्थ्ट कूब को पिठिश्टित कीया थे गुरुई अगंगवद देव ने मुखी लिपी विक्सित करवाई है पंजावी भासा की पंजावी भासा गुरु मुखी और फार्शी लिपी में दोनों में लिखी जाती है गुरु मुखी में भी लिखी जाती है फार्शी में भी गुरु गरंत साहिब सेखों का सबसी पवित्य गरंत बाना जाते हैं गुरु गरंत साहिब सेखों के दसबेव और अंतिम गुरु गोविंध सींग ने अपरेल 1699 में खालसा पंत की स्थापना की थी किसने खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी गुरू गोविन सिंग ने अपरेल 1899 में खालसा गरत होता है सुद्ध पवित खालसा गरत क्या होता है सुद्ध और पवित सिखों के द्वारा धारग की जाने वड़ी पांच ककार जिसमें आपका केस कंगा कच्छिक गरपान लोहे का कड़ा किरमसा सादगी का यह मतलब पितिक किसके है सादगी सुख्चिता बैराग इस और भक अन्याय के खिलाब जुजहारू संगर्स का पितिक याद रखिए आप देख सकते हैं कि आपके राष्टियां दुर्ण में सबसे जान्दा भागीदारी नहीं की रही है पंजाबियों के और अभी भी आप लोग देख रहे होंगे कि जब से ज़ना सामाजी का इनी के द्वारा किया जाता है पंजावी के द्वारा बटिन्डा में करीब 2000 वर्स पुराना कला है जिसे राजा देव का बनाया बताया जाता है राजा देव ने अम्मदर्व स्तर में पिसिद धुर्गियाना मंदिर जिसकी आगार सिला महान सुतंता सेनानी मदन मोहन मालविया ने रखी थी पटियाला में नेशनल इस्टिट्टूट ऑप स्पोर्ट्स है जहां देशवार की पितिवास आली खेलाणियों को पिसी एक्षड़ भी दिया जाता है कहा है पटियाला में सौड मंदिर 1589 में बनना सुरूं हुआ और ये 1601 में बनकर तेयार हुआ मंदिर की नियू में पहली इंट सहर के मुसल्वान फकीज ने रखी थी किसने फकीज ने वाक्टा बांद की उचाई आपकी 740 बीट है जो कुतब मीनार से तीन गुना उचा है किससे कुतब बुद इस बांद में बनी जील में सतलज का 7.4 मीटर एकर पानी रहता है ये आपकी सिख्य गुरु हैं देख लीजे सिख्य गुरु नाम हो गया जनम हो गया संसकार हो गया मित्य हो गुरु नानक पहली थी इनका जनम होता है 15.4.149 में मित्य होती है 29.1549 में गुरु नानक पहले होता है इनका जनम होता है 31.3.1504 और इनका संसकार कब होता है 14.6.1549 और बित्य होती है इनका 29.3 यानि कि 29.1552 में गुरु अमर दास 55.1449 को इनका जनम होता है संसकार आपका 29.3.1552 में होता है और बित्य होती है एक 9.1574 गुरु रामदास इनका जनम 24.9.1534 संसकार एक 9.1574 मित्य हो एक 9.1581 गुरु अर्जिन देव इनका जनम होता है 15.4 यानि कि 15.1 अपरियल 1563 संसकार एक 9.1581 मित्य हो तीस पांच गुरु अर्जिन देव इनका जनम होता है 26.2.1630 इनका संसकार होता है 8.3.1646 मित्य होती है 6.10.1661 में गुरु हर्जिन किसन इनका जनम होता है 7.7.1656 संसकार होता है 7.10.1661 मित्य हो जाती है 30.3.64 में गुरु तेग बहादर सीम इनका आपका जनम होता है 1.4.1621 और संसकार इनका जनम होता है 22.12.1666 और इनका संसकार दिया जाता है 11.9.1675 मित्य हो जाती है इनकी 7.7.108 में तो यह कहान ही थी आपके पंजाब की किसकी पंजाब राज की कुछ मत्मूर्ट तथी थे क्योंकि आप समझ रहे हैं कि किसी भी राज का सामानियान यानि कि छोटा नहीं है आप सोचिए कि आपके MP को 17-18 गंटे में कम्पलीट किया गया है तब जाके कम्पलीट हुआ है तो आप लोग अगर जैसे आप लोग बिहार की नहीं है या पंजाब की नहीं है वो पंजाब का कोई एकजाम दे रहे हैं तो आप इससे पढ़कर जा सकते हैं क्योंकि आप खुछ जानते हैं कि किसी भी राज के बारे में आपके लिए पूर अब एमपी का आप दे रहे हों तो एमपी का तो आपको डिटल से पढ़ना है क्योंकि पता है बता चुका होंगी सो कुष्टेंस में से उसमें से आपके 50 से 55 कुष्टेंस MP स्पेसल से ही पूंच लिए जाते हैं समझ रहे हैं आप लोग कितना बड़ा मत है MP से लसल का उसम देख लेते हैं कि कहां है आकर उत्तरहकंड कि इसमें चले आskंड और के आपके अनकर देह रादं इसकी सीमा आपकी उत्तरहकंड से लगती है क्योंकि ऊत्तर है वे इलग करेंकि यह आतका उत्तरहकंड बनाए गयए इसकी सीमा पंग आपकी हरयाणा से भी लगती है और सिमला हिमाचल पिदिस से भी लगती हुई है इस तरह आपकी तिबबस से भी लगती है और नैपाल से भी इसकी सीमा लगती है ठीक है तो अब कुछ महत्पून तथों को देख लिते हैं देखिए उत्टराकंग, इसकी राद्धानी हो गई देर्धन और आहस्था ही राद्धानी है, पेस्ताविक राद्धानी है गैर सेंड क्या है? गैर सेंड सीमाओं की अगर बात करें तो इसकी सीमा उत्तर में आपकी दिब यानि कि उत्त्राखंट की दो अंतराष्टी सीमा देशों से सीमाय लगती हैं एक आपका चीन दूसरा आपका नैपाल अगर हम लोग उत्त्राखंट की भोगोली किस्तिती की बात की जाए तो इसकी भोगोली किस्तिती है 28 मिनिट सोरी 28 डिगरी 43 मिनिट से 31 डिगरी 28 मिनिट उत्त्री अच्छा अस्तर और अगर हम लोग देशांतर ही ये विस्तार की बात करें तो 77 डिगरी 32 मिनिट से 81 डिगरी पूर्वी देशांतर की भी चापका इस्तित है उत्त्राखंट छेतफल की बात करें तो यह है आपका 53,483 किलो मीटर छेतफल में फैला हुआ है लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई फूर्व से पश्चिम 358 किलो मीटर है और 24 की उत्तर दच्छन 320 किलो मीटर है उच्छनियाला इसका नैनिताल में है आज था ये आगी बदल कहीं और कर दिया जाएगा देश का 27 वार राजमना था उत्तरांचल पहले हम लोग इसे उत्तराखंड को उत्तरांचल नाम से जानते थे यह आपका 9 नवंबर सन 2000 में अस्तित में आये था एक जनवरी सन 2007 से इसका नाम उत्राखंड रख दिया गया उत्रांचल से उत्राखंड कर दिया गया था उत्रांचल का उपचारी कठन आपका 9 नवंबर सन 2000 में हुआ उत्राखंड नामकरन एक जनवरी सन 2007 में आया मंदल की बात करें तो इसमें कुमायू और गड़वाड है जिले की बात करें 13 तहसील आपकी 78 याद रखिए 2011 की जनगरना के अनुसार बात कर रहा हूँ 2021 में जब आपकी दुबारा होगी तब उसमें आगडे अपडेटिट होती रहेंगी विकास खंड आपकी 95 है कुल ग्राम की बात करें तो 16,826 है और आवाद ग्राम की बात करें इसमें तो आपकी 15,761 है बंचेत की बात करें तो 34,662 किलोमीटर चेतवल में फैला हुआ है विदान मंदल की बात करें तो एक सदनात मक है यानि कि यहां केबल विधान सभा देखने को मिलेगी विधान सभा सदस्वा की बात करें तो 70 आपकी जंता चुनती है एक को मनोडिन किया जाता है एंगलो इंडियान समुदाय से वरतमान संसदीय चेत यानि कि लोग सभा की बात करें तो 5 सीटे हैं राजसभा सदस्वा की आपकी सीटें 3 है कितने 3 आय का मुक्सरूत आपका बन समपदा और परेटन है यानि कि यहां परेटन कुछ जानदाई होता है उत्राकंड मंत्री परसत का गठन आपका 10 नवंबर सन 2000 में हुए था उत्राकंड का खाता कुला है कुल 2192 यानि कि 2192.08 करोड से समझ रहे हैं आगे आपका जनसंख्या उत्राकंड की जनसंख्या आपको देखने को मिलेगी 1 करोड 86,292 ब्यक्ति देश के राज्यों में 20 वाइस थाने आपका जनसंख्या की मामली में इसका पूरुस की बाद करें तो यहाँ है 59,37,777 महला है आपकी 49,48,519 दसकी बिद्धी की बाद करें यानि की 2001 से 2011 की बाद जनसंख्या में बिद्धी तो यह रही आपकी अठारे दिसमलों आठ पितिसत की साक्षर ता आपकी यहाँ है 78,8 पितिसत जिन में से आपके पूरुस हैं 27,4 पितिसत और महला हैं 70,30 कुल साक्षर बिद्धियों की बात करें तो यहाँ है आपकी 68,88,953 जिसमें से पूरो से आपके 38,63,708 महला साक्षर हैं 30,37,245 लेंगेनपाद की करें तो 963 है पिति है पूरुस पर यानि की 968, pumpkins पिति chim 1,000 पूरुस पर हैं जन संख्यांट की बात की बात करें तो 18ありがとうございます किलो में की देवास करते हैं नदियां उनकी किनारे इस्घः इस्थः नगरों की बात करें तो जैसे गंगा नदी इसके किनारी आपको बसे नहगर मिल जाएगी बद्रीनाथ हरेद्वार रिर्सी केस उत्राखंड की हवाई एड़ों की बात करें तो पंत नगर ये उदम सिंग नगर इसे बोलते हैं जॉली गरांट देहरादून फिर मुक् देहरादून से निकलता है । फिर आपका राज़ किये दिवस फिर मुक नगरों की बात करें तो देहरादून हरिद्वार नैनिदल अलमोडा चमोली आदी यहां आपको देखने को मिले की आका समानी केंद की बात करें तो दो हैं एक आपका अल्मोडा दूसरा है आपका पोड़ी गड़वाल राजकिये पसू की बात करें तो कस्तोरी म्रग है राजकिये पकसी हेमालई मोनाल राजकिये ब्यक्ष वुरांस राजकिये पुस्प ब्रह्मा कमल पितम राजपाल की बा मंत्री पिथम स्री नित्यानंद स्वामी यहां की पिथम मुख मंत्री थे पिथम मुख नयादीश की बात करें तो न्याय मूर्थी असोग यह देशा ही यहां की पिथम मुख नयादीश थे उत्दोगों की बात करें तो उत्तराखंडिम में पिचुर मात्रा में बंसपदा होने से यहां बनों पर आधारिक उत्दोगों का विकास संभव हुगा है एक खनिच संपदा है आपके इन्हें भी देख लिजे एक खनिच की नाम हो गए उत्पादन चेत हो गए तामा आपका पिदेश का कुमायू चेत चमोली पोकरी और धनपुर में नैनी ताल अलमोडा प्रोनी गडवाल टेहरी गडवाल पिथवरा गड़ में आपको देखने को मिलेगा जिपसम एक गडवाल खरारी घाटी खेरा लश्मनजूला नरेंदर नगीन मदुधानी चेत आदी में देखने को मिलेगा देहरादू छपीला चेत में नैनी ताल खुरपाताल मजारिया फोस्पोराइट आपको मिलेगा टेहरी गडवाल रज गेनवा चेत में फेराइट्स इवं एंडा लूसाइट्स यह आपका देहरादूर में मिलेगा लोहस्क यह आपके गडवाल अल्मोडा नैनी ताल हैमेटाइट और मैगनेटाइट विकार की लोहस्क यहां देखने को मिलते हैं पर आपका एसविस्टाथ एसविस्टोब एसविस्टोब एसवे इस्टोब यह आपका गडवाल अल्मोडा जिला में देखने को लिगा शीसा कुमयुचिद रायधरनपोर रेलम बेसकन धसोली दंडक में देखने को मिलिगा देहरादून जिले में आपका घुमार बरेला फिफौरागर चमोली जली की अलक्ष नंदा गाटी में देखने को मिलेगा डॉलोमाइट यह प्रादून नैनी ताल में देखने को मिलेगा चूना पत्तन देहरादून नैनी ताल टेहरी गड़वाल पोडी गड़वाल पितोरागर में देखने को मिलीगा रोग फोस्पेट देहरादून मसूरी टेहरी गड़वाल दुरमाला किमोई मसराना माल देउता चमसारी नैनी ताल में संगमरमर आपका देहरादून टेहरी गड़वाल टेल कापका अल्मोडा पितवरागर में देखने को मिलीगा ये खनिश थे आपके और उनके जहां छेत्व में पाए जाते हैं उनके नाव उत्राखंड में आपका कुटीर उत्द्यों के विकास की उत्तम संभाव नाए बिद्दमाने देदादून में चीनी उत्द्यों, बस्त उत्द्यों, चूने की बट्टेया, बलब, चाय, कागजबा लुगदी, चिराई उत्द्यो, बिग्ज्ञानी कुपकर्ण, एंटिवा रेक्टिकल्स हरिद्धवार में मिलेगा, फाउंट्री फोर्च ये हरिद्धवार में, इन्नियम ड्रक्स एंड थर्माशीटिकल्स ब्रिसी केस में देखने को मिलेगा, उत्तराकंड कि वो द्योगों की बात करें तो इलेक्टोनिक होते हो, यहां आपका लेंसडाउन में दे करें तो अल्मोडा और बागे सुर में आपको देखने को मिलेंगे कागज पल्प यह लाल पुगा नैनी ताल में देखने को कत्थाव पनीचन हल्दवानी नैनी ताल में धार में के ऊब परेटक स्थलों की की बात करें तो धारमे गढ जैसे आपने देखा होगा बद्रीनाव चैदा नाथ गंकोत्री यहमनुत्री अastes यहां से आपकी गंगा निकलती यह मनुत्री से आपकी यमना पाड़ी केंद्रों की बात करने तो रानी खेत नैनी ताल मसूरी अल्मोडा लैंसडाउं प्रोडी पित्वरागा अगर आप सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे होगी तो आपकी मसूरी के बारे में पता हो गए है नवीन केंद्र भीमताल कोसानी डार पत्थर नैनी ताल एक नजर धार्मिक बाद दर्सनी इस्तलम पर भी डाल लेते हैं नैनी ताल तीन ओर परवतों से गिरी परवत्य इनगरिये बेम ताल साथ ताल, नौकुछीया ताल, खुरपा ताल, दर्सनी इस्तलिया, मसुरी दहरादुन फरवतिय इस्थानों की रानिये लाल भाहदूर सास्त्री, फिसीक छन संस्थान अकादमी सथे थे रानीखित अलमोडा पुस्मों के उद्यान चीड के बन कोल को सेतू याई पिसेद्याक का रानीखित उसके बाद आपका है हरिद्वार क्या है हरिद्वार संस्कित साहित्त में मायापुरी या फिर मायाचित की नाम से फिसे थे आपका हरिद्वार अनेक अनेक मंदिर भी है हरी की पोनी में इस नान का विशिस महत्वी है फिरे आपने सुना है रिसी के ये भी हरिद्वार में इस्ति थे रमनी केवं तीर सिस्था अनेक अनेक मंदिर भी आपको देखने को मिलेगे फरे आपका लेंस डाउन वो रोडी गेड़ वाल ये बद्दिनीनात खंड़ के दर्सनिय हम सिखरें चकराता देहरा दोन हिम सिखरों के दर्सनियतु सांत और स्वास्थ दायक इस्थान है कटारमल अलमोडा ये आपका बारेवी सदी का सूर मंदिर है कनखल ये भी हरी द्द्वार में इस्थिते दसे सूर महादेव का मंदिर हर्मान जी का मंदिर देखने को मिलेगा तपोधन तपोवन ए टहरी गढ़वाल लच्मड जी की तपिस्तिली लच्मड मंदिर लच्मड जूला गंगा की तटपर स्वा स्वर्गास्त्रम इस्थिते आपका फिर आपकी नंदा देवी ये आपका चमॉली में देखने को मिलीगा पिती बारे वर्वर्ष बाद सूदी साथ को धार्मिक आयोजन भी किया जाता है अल्मोडा कस्य परवत पर कोस्ति की देवी का भब एवन पुराणिक मंदर है सुब निसुब दानवाँ के नासेतु परवत जी परवती जी के सरीर से कोस्ति की देवी का प्रगर्ष होई थी फिर आपका पिंडारी क्लेसियर वागे सुर में देखने को मिलेगा रंग विरंग फूल आकरसक खिमरासी सुरम बन पिंडरी नदी का उदगा मिस्तल देखने को मिलेगा गंगोत्री उत्तरकासी एक गंगोत्री मंदर है गोमोग गंगा का उदगा मिस्तल है भागी रती मंदिर है पांडवांद वारा प्राइस चित स्वरूप किया गया यग इस थले है यमनोत्तुरी यह उत्तरकासी में स्थित है यमना मंदिर की निकट गरम जल की स्रोथ सूर कुंड की निकट दिबसिला हनमान गंगा और टौंस नदियों का जलन निर्गम चित भी यह है फिर आपने सुरगा होगा कारवेट राष्टी उद्ध्यान यह आपका नैनी ताल में देखने को मिलीगा फ्राक्तिक संदर और बन प्राणी हितू पे सिद्य पूर्णागरी नैनी ताल में पवित्त मठिया जहां देवी जी की मूर्दी बिराजमान है चैत माय में म नंदिगरी तक का चेट सांसारिक भोग और मोख्च विदायक है यानी कि लगता है या मोख्च पिप्की राप्ती हो जाती होगी मोख्च प्राइवी अब बात कर लेते हैं हराष्टी सोच संस्थानों की और अनसंस्थान तो इसमें आपका इंडियन इंस्टिट्यूट औ रिसर्च यह भी रूड़की में ही देखने को मिलेगा पंत कॉलिज और टेक्नोलोजी यह पंत नगर उधम सिंग नगर में देखने को मिलेगा राष्टी अंधकेंद देरादून में लालबादु सस्त्री नेसलनल अकादमी और एड्मिनिस्टेशन यह आपका मसूरी में देखने को मिलेगा इंडियन मिलिट्री अकाग्मी आपकी देरादून में देखने को मिलेगी हिंदोस्तान एंट्री बायोटिक्स लिमिटिट रिसी केस में भारत हैवी एलेक्टिकल्स रानीपूर हरिद्वार में भारी विद्युत सयंद रानीपूर हरिद्वार में ड्र फिर आपके कुछ government polytechnic college भी है, government polytechnic कासीफूर नैनी दाल में, government polytechnic नरेंद नगर टहरीगरडवाल, government polytechnic द्वारा आठ ए अलमोडा में, government polytechnic लोहागाठ यह आपका पितोरागड में देखने को मिलेगा, यहापके कुछ प्रमुक दर्रे भी हैं, यह दर्रे हो गया, संपर् अजल पिदेश की बीच चिस्ते थे, याग लाव, यह उत्तरकासी तिब्बद, मुलिंग लाव, यह आपका 5669 मीटर हो जाएं, उत्तरकासी से तिब्बद, माना चिरवटिया, चमोली तिब्बद, क्या, चमोली तिब्बद, इसे आप लोग डोगरी लाभी कहते हैं, नेत नेती आपका चमोली तिब्बद, बारा होती, चमोली पिथोरागर, कॉंगरी विंगरी, चमोली तिब्बद, दार्मा, पिथोरागर तिब्बद, लेपूलेग, पिथोरागर तिब्बद, टेल पास, यह बागे सुर, पिथोरागर, क्या है, बागे सुर, पिथोरागर, फ इसका तैसील एक है और विकासखंड अल dat इस जन पते इसका मुक्याले अल्मोडा इसमें तैसील अल्मुडा वारमण्डल निके त्यानिकी याली आते है इसमें विकासखंड सियालदि चकुटीया व्हीकी विकया सेन टाडीकिय ऊकी जल्दवारहाट लम गड़ा भीकिया सेंट धोला दि धोला देवी तोरे आपका पिथोरागड इसमें आता है आपका पिथोरागड इसका मुख्याले है इसमें तहसील आती है धालचूला मुंसियारी पिथोरागड डीडी हाट इसमें आपके विकास पहना हैंगी मुंसियारी मुंसियारी धा कनाली छीना गंगोली हाट देहरादून इसका मुख्याले है आपका देहरादून इसमें आपकी तहसीलें देहरादून चकराता विकासनगर रिसी केस विकासनगर रायपुर डोही बाला विकासनगर चकराता कालसी सहस्पुर फिर आपका पोडी गहडवाल पोडी गहलवाल म मुख्याल है पोडि इसमें तेहसी सेंड घ्राफ आदै दो कोटवार धूमा, Tabii MON जुआ इसमें आपके है शित मिलेगे इसमें का सी ग्रावी भिकासगंड क्या-क्या मिलें इसमें। थेली सेन हो गया, कल्जी खाल हो गया, पोडी, पाउ, कोट, लेंस डाउन, दुगड़ा, बीरो खाल, रीखली खाल, द्वारी खाल, पनाकेत, यमकेसो, पोखना, नैनी डांडा, रेवर्सू, फ्रेच चमोली, इसका चितपल, इसका मुख्याले चमोली है, इसमें तैसील आत है, इसके जो विकास खंड होंगी, गंगोली गाट, मुनाकूट, जूसी मट, बसोली गाट, कर्ण परियाग, नारहेन गड़, पता नहीं कैसे कैसे नाम रख देते हैं, परियापका नैनी ताल, इसका मुख्याल है नैनी ताल में है, इसमें तहसील आएगी नैनी ताल, हलद्वानी, रामनगर, धारी, कोया, कुटोली, इसमें विकास खंड हैंगी, हवलबाग, ताकूला, भीकिया च्छाना, हलद्वानी, रामनगर, भीमताल, रामगर, कोटाबाग, बेतालगाट, धारी, ओखलकांडा, फिर आपने सुनाओ को टेहरी गहडवाल, इसका मुख विकासकंड प्रताप नगर, जकनीधार, कोलधार, चंबा, घंसाली, जौनपुर, नरिंद नगर, देवप्याग, कीती नगर, भिलंगना, उत्तरकासी, इसका मुख्याले भी उत्तरकासी है, तहसीली इसमें डुंडा, राजगडी, परोली, भटवाडी है, विकासकंड न परोला, नोगाओं, डुंडा, चिन्याली सौन, भटवाडी, प्रियाप का उधम सी, नगर, इसका मुख्याले रोधपूर है, इसमें तहसीले है, कासीपूर, किच्चा, खटीमा, सितारगन, और विकासकंड ने इसमें जस्पूर, कासीपूर, बाजपूर, गदरपूर, सितारगन, खटीमा, बागे सुर, इसका मुख्याल है बागे सुर, इसमें तहसीले है, बागे सुर, कप कोट, इसमें विकासकंड बागे सुर, गरोड, ताकुला और विक्या सेंड, आंसिक रूप से समले थे, कप कोट भी इसमें सामिले, चंपावत, इसमें तहसील भी तो भखगाट, बारा कुट, पाटी, खटी, मावीज में आंसिक रूप से सामले, रोध प्रयाग, इसका मुख्याल है रोध प्याग में है, इसकी तहसील िसमें सामले, रोध प्याग, उखी मत्र, इसका विकास खंडे, उखी मत्र, अगस्त मुनी, झखोली, रिवर्सू, आ तारसन बहाद दारबाद लफसर और खानपुरिस में विकासकंड सामल है आपके यह आपके उत्रकंड की गलेशियर यानि की हम्दत दिये गए गलेशियर का नाम हो गया जम्न पद हो गया गंगोत्री उत्रकासी में मिलाप पिथारगड में पोटिंग पिथारगड नाविक पिथोरागड, पिन्नारी बागेशुर, सुन्दर डूंगा बागेशुर, कपनी बागेशुर में, राष्टी उद्यान, कारवेट नेर्शनल पार्क रामनगर नेनी ताल में देखेने को मिलिगा, यह आपका 1935 में सबसे पुराना है, 1935 में स्थापना हुई इसकी, चेतफले 521 बर किलोमीटर में, नंदा देवी राष्टी उद्यान, चमोली जिले में है, इसकी इस्थापना 1982 में की गए, छेतफले 630 बर किलोमीटर, फूलों की गाटी राष्टी उद्यान, चमोली में, इस्थापना 1982 में की गए, छेतफले 87 बर किलोमीटर, राजाजी चाट सो बीस वर्ग किलूमीटर चेथफल में फैला हुआ है गंगोत्ती राष्टी उद्ध्यान उत्तरकासी में मिलेगा 472 वर्ग किलूमीटर चेथफल में फैला हुआ है यह अब आपके विस्विध्याले हुआ है नाम हो गया इनकी इस्थापना बरस हो गया इस्थान बरस हो गया इस्थापना अधिनियम में निर्दारित आकार रूड की विस्विध्याले अब आई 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 टी देश का छठा आई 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 टी संस्तान है यह रूड की में 1906 में किगी आवाशिये अधिनियम में निर्दारित आकार गुरोकल कांगडी यहर द्वार इंदवार में मिलेगा 1902 में इसके इस थापना किगी आवाशिये कुमाई विस्विध्याले नही ताल में मिलेगा 1973 में इसकी स्थापना की गई संबदेवं आवासिये सर्याव का ृ बन अनुसंदान शंस्थान आपका देहरादुन मेत यापके कुछ उत्राखंड के उत्राखंड में इस थे बांद है, बांद का नाम हो गया, निर्माण वर्स हो गया, नदी हो गया, निकटतम नगर हो गया, वो बांद की हुचाई हो गया, मीटर में, इच्यारी, इसकी इस्थापना 1975 में की गया, टॉंस नदी पर है, देहरा दून में, देहरा दून इसका नगर पास में ही है 60 मीटर उंचा है किसारू यह आपका टॉंस नदी पर है देरा दून में ही है इसकी मीटर उंचा ही होगी इसकी 253 मीटर लखवार यह यमना नदी पर है देरा दून में 192 मीटर उंचा होगा पनेरी भाली यह भागी रती नदी पर इसके थे उत्तरकासी में 49 मीटर उंचा questions आपके यही पूछे जा सकते हैं कि इचारी किस नंदीबर इस्ते थे कहां इस्ते थे बस मुझे नहीं लेखता है कि उचाई कभी पूछे जाती है फिर आपकी उत्तराखंड की कुछ मत उड़े चोटियां है इन्हें देख लीजे बंदर प्रवस्तिकर हो गए समुध सत्य से इनकी उचाई हो गए मीटर में जनपद हो गए नंदा देवी इसके मुझाई है 7817 मीटर इस चमॉली में इस्ते थे कामेत इसके मुझाई है 7756 मीटर चमॉली में इस्ते थे नंदा देवी पूरवी इस 7434 मीटर है चमॉली में माना 7273 मीटर है चमॉली में Central इसथापना बर्सूर उत्रकसी में बननेजीप बिहार दिये गए है इस नाम हो गया, स्थापना बर्स हो गया, चेथपल हो गया हुए, जिस जनपन में इस थे थे उनका नाम गोविंद वन जी बिहार, उननी सो पच्पन में इसकी स्थापना हुए नो सो तिरेपन बर्ड किलूमीटर चेथपल में पहला हुए, उत्तरकासी में कैदानाद बन जीवब बिहार 1922 में इसकी स्थाफना की गई 957 वर्ग किलूमीटर चितफल में पहला हुए चमोली में असकोट बन जीवब बिहार 1986 में स्थाफनावी 600 मीटर 602 किलूमीटर में पहला हुए पितोरागड में सोना नदी वन जीव बिहार 1987 में स्थापना हुई 301 वर्ग किलोमीटर में फैला हुए गड़वाल में बिंसन वन जीव बिहार 1988 में फैला हुए में स्थापना हुई 46 वर किलूमीटर में है अलमोडा में मसूरी बने जीव बिहाद 1993 में 11 वर किलूमीटर छेटपल में पहला हुआ है देहरादून में है तो यह कहानी थी आपकी उत्तरा करनी की चलीए दौम लोग बात करते हैं उत्तर पेदेश सामान गयान के बारे में तो बैसे दौन लोग विस्ताज से से उत्तर प्यदेश को पढ़ चुके हैं आपका उत्तर प्यदेश सावन गयान की नाम से एक playlist सूची बनी वह उसा इसवी क्लास मुर्णारफिदेश के हम स्थिती बताते हैं भारत की मैप्स में उत्तरफिदेश कहा नुश्ट हुआ यह हमारा प्याराो भारत इसमें देखी है उत्तरफिदेश इह आंका उत्तरफिदेश इसकी राध्धानी हो गई लखनो याद रखिए जब आपका उत्तराखंड से उत्तरपिदेश अलग नहीं होया था उत्तरपिदेश से उत्तराखंड तब इसकी सीमा आपकी देश चीन से भी लगती थी दिबदवालेस से लेकिन अब इसकी सीमा किवल अंदराश्टिय सीमा इसकी नैपाल से लगती है इसकी सीमा उत्तराकंड से भी लगती है इसकी हिमाचल पिदेस से भी लगती है हर्याणा से भी दिल्ली, राजिस्थान मद्ड पिदेस देखिए 36 गड़ यहां देख रही होगे आपको 36 गड़ जारकंड से भी विहार से तो उत्तरपेदेश की सीमा सबसे जानदा राज्यों से लगती है उत्तराकंड उसके बाद हर्याणा हिमाचल पेदेश राजिस्थान मद्पेदेश 36 गड़ उसके बाद जारकंड बियाज और दिल्ली नौ राज्यों से अंतराष्टी यह सीमा इसकी मेंबाल से लगती है ठीक है? वियाद रखी एक कई बार पूंच लिया एक बार MPP यह सीमा पहुंचा गया था कि सबसे जानदा किस राज्य की सीमा अधिक राज्यों से लगती है तो उत्तर पिदेश की नौ राज्यों इसकी रादधानी आपकी लखनव देखने को मिलेगी पिदेश का पूरुव नाम था सेव्ट प्रांथ United Province के नाम से पहले से आप लोग जानते थे अगर इसकी स्थिति की बात करें अधिक राज्यों की बात करें तो उत्तर में उत्तराखन और नैपाल देखने को मिलेगा उत्तर पश्टम में आपका हिमाचल पिदेश, पूरू में आपका भिहार, जारकंड भी, पश्टम में आपका हरियाना, दिल्ली, राजिस्थान, और दछ्चन में आपका मद्विदेश भवाद चतिछ गड़ देखने को मिलेगा उत्तरविदेश की चेतफल की बात करें हम लो तो इसका चेतफल है दो लाग चालीस जार नौसो अठाइस वर किलोमीटर में पहला हुए है और अगर जनसंख्या की बात करें तो इसकी जनसंख्या आपको है 29,59,000, 23,31 की चेतफला यानी कि सबसे जानधा उत्तरपे देश में जनसंख्या देखने को मिलेगी इसमें से आपके पूरोस हैं 10 करोड 44,80,510 महला हैं 9 करोड 53,831 जीरो से 6 आयू वर्ड की जनसंख्या की बात करें तो यह 3 करोड 7,91,331 लिंगनपाद की बात करें लिंगनपाद 0 से 6 वर्ड की आयू में तो 902 है वेसिल लिंगनपाद आपका 912,3,000 पूरसों पर महला हैं यानि कि 900,1 महला हैं आपकी 1,000 पूरसों पर जनसंख्या गनत की बात करें तो 829 बेटी पिती बर्ड किलोमीटर में निवास करते हैं 10 की ये विद्धी की बात करें यानि कि 2001 से 2011 की बीच की विद्धी तो ये देखी गई है 20.2 पूरसों की बात करें तो 82,34,964 महला हैं 4,162,591 पूरसों की बात करें तो ये लावाद में देखने को मिलीगा इसकी खंडवीट आपको लगनों में देखने को हिंदी आपकी भासा है उर्दू को यहां दूसरी भासा का दरजा दिये गए संभाग अठारे जिले 75 बिधान मंडल यहां दूई सदनात बखें यानि कि बिधान परिश्यद भी है वो बिधान सबाद सबासों की बात करें लो तो इसमें आपका दोस 403 सबसे जानदा बिध यानि कि 403 सदस्वों को आपका जनता चुनते हैं और एक को मनुनीद किया जाता है एक एंगलो इंडियन चुना जाता है याद रखिए उसके बाद राच्किये पस्व राच्किये पस्व है वारे सिंगा राच्किये पक्षी है सारसके राच्किये व्यक्स है असोप राच्किये पस्व है ब्रह्मा कमल याद रखिया सी यहां की लोकसवा सीटें 31 यहां राचसवा सीटें इन्हें भी याद रखिये सबसे जानदा यहीं जर्म संक्या है उसी सबसे सीटें की संक्या भी यहां जानदा है खनिस संपदा चूना पत्थर आपका बपु हाटी गुरू माक नाच मिर्जापुर कजरा हाट सौनबंद में इसका इसे देखने को मिलेगा डोलो माइट यहां सी हमीरपुर जिले में काच वालू यहां सी के चकिया कर जना इलावाद करवी तैसिल बांदा इवं मोग जिले में देखने को मिलेगा संग मरमार की बात करें तो यह मिर्जापुर सौनबंद जिल्नों में देखने को मिलेगा बॉकसाइड ए बादा जिले की रजगाव गयनवा गाव में देखने को मिलीगा नार पिलास्टिक फायर फिले ए मेज़ापुर की बांसी मकरी खोई छेत में देखने को मिलीगा यूरेनियम ललीदपुर में गिलास सेंड एक करजना आपका इलावाद करवी तैसिल बांदा मोजला में भी फराइटस एवं एंडा लूसाइट एंडा लूसाइट ए मिर्जापुर सौनबंद में हीरा आपका बांदा जिले मिर्जापुर में किस किस में बापाज लि और मिबजापু है कोई ला की बात करने में तो एक गौडवलान सौंबध में सेंगरौली मिधmeden इंपमेड़ का मैं इसका इससा पड़ता है सेंगरौली का रोग फॉस्पेट की बात करें तो एजवह मेर्जापुर में परेटक स्थलों की बात करें वे रों उत्तर पर दिश्की तो यहां परेटक स्थल भी बहुत कुछ जान दई हैं आगरा में आपने देखा हुआ ताज महल आप लोग जाते भी रहते हैं इसके निर्मार करता थे साय जहां लाल किला अकवर ने बनवाए जा छीनी का रोजा, रामबा, यह सभी आगरा में देखने को मिलीके सारनात, बुद्ध से ने पितम उपदेश दिया था जिसे हम लोग धरमचक प्रबंदन कहते हैं कुसिनगर, ने निर्मार पराप्त किया था जिसे महापरी निर्मार कहते हैं, कुसिनगर अब राज्य के यानि कि उत्तरपिदेश राज्य के पिरमुक विस्विध्यालेयों की बात करें तो यह आपकी विस्विध्याले का नाम हो गया इस्थान हो गया जहां इस्थाप और इस्थापना बर्स हो गया इलावाद विस्विध्याले यह इलावाद में है आपकी इसकी स्थापना 1887 में भी थी यानि कि बहुत पुरानी उनिवर्शिटी है इलावादी उनिवर्शिटी वनारस हिंदू विस्विध्याले यह वनारसी में है 1916 में इसकी स्थापना की गई थी अलीगड मुसलिम इस विद्ध्याले अलीगड में इसकी स्थापना 1921 में की गई थी लखनव इस विद्ध्याले लखनव में 1921 में इसकी स्थापना की गई डॉक्टर भीम रामबीड कर इस विद्ध्याले ये आगरा में देखने को मिलेगा आपको 1927 में इसकी स्थापना कीगी मातमा गांधी कासी विद्ध्या पीट ये बराणडसी में देखने को मिलीगी 1974 में इसकी स्थापना कीगी देन दयाल उपाद्या गुरकपुर 20 विद्ध्याले गुरकपुर में देखने को मिलीगा संपूरानंद संस्कित विस्थापना किए चत्यपती सम्धाइडन ले किस्तापना मिलीगे 1965 में इसकी स्थापना की गई तर्यापका आचा नरेंदेव किरसी तर्धा पुरोध्योगी की विश्विध्याले फैजाबाद में देखने को मिलीगा 1874 में इसकी स्थापना की गई डॉक्टर राम मनुहर लोहिया अबद्विश्विध्याले फैजाबाद में इसकी स्थापना 1975 में की गई बुंदेल खंडविस विद्ध्याले जहासी में मिलेगा 1975 में इसकी स्थापना की गई मात्मा यूतीवा फुली रोहेल खंडविस विद्ध्याले इसकी स्थापना आपकी वरेली में है 1975 में इसकी स्थापना की गई दयालवाग एजूकेशनल सिक्षण संस्थान यागरा में देखने को मिलेगा 1981 में इसकी स्थाफना की गई कव 1981 में फिर आपका चंद सेकर आजाद किर्सी एवं प्रोध्दुकी की विस बिद्ध्याले और फिर आपका प्रोध्दुकी ये कानपुर में 1974 में इसकी स्थाफना की गई थी तब 1974 में ठीक है फिर आपका बीर बहादुर सिंग पूर्वांचल विस बिद्ध्याले इसकी स्थाफना आपकी जौनपुर में है 1987 में इसकी स्थाफना की गई थी फिर फिर क्या डॉक्टर भीमरा मेड कर विस बिद्ध्याले ये आपका लखनव में है 1989 में इसकी स्थाफना के अंदरिये वो चित्वति सिक्छा संस्थान ये आपका सारनात में है इसकी स्थाफना 1989 में की गई कव 1989 में इसकी बाद आपका है आगे राजर्सी टंडन मुक्त भिस बिद्ध्याले ये आपका इलावाद में दीखने को मिलीगा इसकी स्थाफना इसकी स्थाफना की इसकी स्थाफना की गई 1969 में इसकी स्थाफना की गई इंडियन वेटर्नरी वेटर्नरी इसर्च इंस्टिटूट इज्जत नगर में है 1998 में इसकी स्थाफना की गई संजय गांधी पोश्ट गेजुएट इस्टिटूट औप मेडिकल साइंस लखनव में देखने को मिलीगा 1983 में इसकी स्थाफना की गई सरदार बल्लबभाई पटेल किरसी प्रुद्ध की विसविध्याले मेरट में देखने को मिलीगा सन 2000 में इसकी स्थाफना की गई उत्तर प्रदेश टेक्निकल विसविध्याले लखनव में देखने को मिलीगा सन 2001 में इसकी स्थाफना की गई ठीक है पिर उसके बाद है आपका 13 इस्तलों की बात कर रहे थे बीच में आपकी उनिवर्सेट ही आच चुकी थी बरसाना या आपका भगवान स्री किष्णी की उपासी का राघा का जनम स्थाने यहां की लट्ठमार हूली पिसिद्ध्या की वरसाना की मगर संद कमीर कबीर का महप प्रियानिया इस्तले कालपी मारानी लच्चमिबाई की चाउनी अयोंतिया भगवान स्रीराम का जनम स्थान वरानसी कासी भी बोलते हैं से विस्मनाद मंदिर के लिए बिसेश पिसित्य है इलावाद जिसे अब आप लोग प्रियाग राज की नाम से जानते हैं गंगा यमना और आदिस सरस्ति के संगम परिस्ते थे तीर्थ राज के नाम से भी इसे बोलते हैं प्रियाब का जन जातियां यहां की बात करें तो आपको थारो, बुकसा, माहिकीर, सौका, खरवार यहां जन जातियां देखने को बिलेगी कमी जन जातियां वाला च्छित थे अनवसूचित जातियां यहां जानता देखती हैं राष्टी सोच संस्थान की बात करें तो Central Drug Drug Research Institute लगनव में है National Botanical Research Institute लगनव में Central Institute of Medicine and Aromatic Plants यह लगनव में देखने को मिलीगा Industrial Toxicology Research Center यह लगनव में देखने को मिलीगा तर्मों को आपके उद्धोगिख संस्थानों की बात करें तो भारत इलेक्टोनिक्स गाजियाबाद में किंतिम अंग निर्माण नेगम कानपूर भारतिय चमडा रगाई तथा जूता संस्थान कानपूर में देखने को मिलेगा ठीक है? उसके बाद है आपका सेमेंट कारखाना चोग डाला कजराहट में देखने को और वरक कारखानों की बात करें तो इलाबाद गुरपूर इंडियन टेलिपॉन इंडस्टीज राइबरेली में अब ट्रॉन डिजीटल सिस्टम लखनवू इंडियन टेलिपॉन इंडस्टीज नैनी इलाबाद में डिजल लॉकोमेटिब फेक्टरी आपका वरनाडसी में मॉडरन बैकरीज एक कानपूर में हिंदोस्तान एरो नॉटिक नॉटिक से लिमिटेड एक कानपूर और लखनव दोनों जगे हैं फिर आपका खनेच तेल सोधक कारखाना है ये मतुराब में देखने को में लिगा त्रवेनी इस्ट्रेक्चल ये नैनी इलावाद में देखने को में लिगा आयूद और इसकर कारखाना ही हजरतपूर में देखने को में लिगा कहां हजरतपूर में फिर आपके राज की प्रमवक क्रांतिकारी एवाम नेता जिन्यवन एक modifier कारी ऊगए एंग आपके नेता हो गए क्रांतिकारी में आपके चंद सेखर राजा सहाब आपने देखा होगा चंद सेखर गारण आप लहा बाथ कहे होंगे तो कम्पिनी गाइडन भी बोद्ते हैं से फ़र आपके राम पे साथ बिजमिल साहब रोसन लाल ये सभी उत्तर पर देशके राज इंद लाइडी राजा महंद प्रताप लाला हर्देयल पंडित परवानंद बटू के सुर्दत विजय कुमा सिंगा राज कुमा सिंगा और नेता होगा मौल इलाबाद में ही है मौलाना सौकत अली साव मौकल मौलाना मौम्मद अली सी बाई चिंतामनी गड़े संकर विद्ध्यार्ती पंडित गुबल गुबंद बल्लपंद आचार नरंद देव तेजबाद सप्रू संपूरानंद लाहलबाद साफ्त्री और रफी एहम नाम हो गया स्थापना वर्स हो गया गए जिसतने चितफल में फैले हुए है उनका नाव हो गया और जनपत जहां इस्तित्रे यह जनपत हो गया नबाब गंज पक्ची बिहार इसकी स्थापना 1984 में की गई थी यह आपका दो वर क्लूमीटर छितफल में फ्यला हुए है यह उन्नाओं में बढ़ता है समसपोर पक्ची बिहार यह आपका 1987 में इसकी इस्तापना की गई यह 8 वर किलूमीटर छितफल में फैला हुए राय बरेली में लाख बहोसी पक्ची बिहार 1988 में इसकी इस्तापना हुई यह आपका 30 वर किलूमीटर छितफल में फैला हुए कन्नोज में सांडी बक्ची बिहार ये आपका 1990 में बना तीन बर क्लूमीटर चितफल में फैला हुआ हर दोई में देखने को मिलीगा वकीरा पक्ची बिहार 1990 में स्थापना की गए ये आपका 30 बर क्लूमीटर चितफल में फैला हुआ है बस्ती जिलिमे ओखला पक्ची बिहार या आपका 1990 में इसकी स्थापना की गई चार वर किलूमीटर छेतपल में फैला हुआ है गाजियाबाद में सामन पक्ची बिहार इसकी स्थापना 1990 में की गई पांच वर किलूमीटर में फैला हुआ है मैनपूरी में पारवती अरंगा पक्ची बियार 1990 में बना, ग्यारे वर किलूमीटर छेतवल में फैला हुए, गौंडा जिला में, किसमें? गौंडा में उसके बाद है बिजय सागर पक्षी बिहार 1990 में इसकी स्थापना कीगी यह आपका तीन बर क्लूमीटर में फैला हुए हमीरपुर में पतना पक्षी बिहार 1990 में इसकी स्थापना कीगी यह आपका एक बर क्लूमीटर में फैला हुए एटा में सुरहाताल पक्ची बिहार 1991 में इसकी स्थापना की गई 34 बर किलोमीटर में फैला हुआ है बलिया में सुरस सुर सरोबर पक्ची बिहार 1991 में इसकी स्थापना की गई यह आपका 3 बर किलोमीटर में फैला हुआ है आगरा में कहां आगरा में पुस आपके संगरालाय भी है यह भी पूछ लेता है तो कलाभवन बनारस इंदू विस्विध्याले वर अड़सी में है मौतिलाल नहरू वाल संगराले यह आपका लखनौ में देखने को में लिगा फ्रांतिय हाईजीन इस्टिट्यूट यह आपकी लखनौ में देखने को में लिगा सादनास संगराले यह सादनात में देखने को में लिगा इलावा संगराले यह इलावाद में देखने को में लिगा राहुल संक्तियायन संस्थान यह गूरकपुर में पंचाली दियास परिश्यस संग्राले ये आपका ब्रेली में, रानी संग्राले ये जहासी में आपका देखने को मिलेगा, मतुरा संग्राले आपका मतुरा में, बुंदेलकंड चत्य साल संग्राले ये आपका हमबादा में देखने को मिलेगा, अब यहां आपके नदियां भी देखते हैं, आप लोग बहुत नदिया नेकलती हैं. गंगा, कौसामभी यमना, वराड़सी गंगा किनारे, बटे सुर्ख यमना, मिर्जापुर गंगा, गोरकपुर राप्ती, इस तरह की कुश्चन जानदा आते हैं, गोरकपुर हो गया, लखनव हो गया, ठीक है, अब आपकी बन ने जी बिहार की बात करें, यह आपकी नाम हो गया, इस्थापना परस हो गया, छेतफल हो गया, और जनपत हो गया, चंद पिरवाब बन जी बिहार, इसकी इस्थापना उननी सो चपन संतावन में होई, अठात्तर बर किलूमीटर छेतफल में प्ठेला हो गया, यह आपका वराड़सी में देखने को 227 बर किलूमीटर में फैला हो गया, लखीमपूर खेरी में देखने को मिलेगा, फ्रेर राष्टी चंबल बन जी बिहार, 1989 में इसकी इस्थापना की गया, 665 बर किलूमीटर में फैला हो गया, आगरा और इटावा में देखने को मिलेगा, फ्रेर आपका कतर निया गाट ब रानिपूर बनेजीब भिहार उननीस섯 सपतर में इसकी स्थापना की कि 230 2k Demon में पहला हुए बांद आगे तो और मावीद स्वामी बनेजीब भिहार 1967 में इसकी स्थापना की आपका पांच वर dealers किनूमेटर में लली तपूर में दोधवाराश्टी उद्यान 1997 में इसकी स्थापना की गी, 490 बर किलोमीटर में फैला हुए लखीमपूर खेरी में केमूर बनेजीब बिहार 1982 में इसकी स्थापना हुए 501 बर किलोमीटर में फैला हुए मेरिजापूर सौनबत में हजची एनापोर बनेजीब बिहार 1986 में इसकी स्थापना की गए 2030 बर किलोमीटर में फैला हुए मेरत को गया मुरादाबाद मोजब पनेगर गाजियाबाद में सुहेल वा बननजीब बिहार इसकी स्थावना 1988 में किली दिये चाल सो संतावन वर्ग किलूमीटर में फैला हुए कुंडा और प्रिताबगड में अब है आपके उत्तर पिदेश में राष्टी है कॉंगरिस के अधिवेशन 1947 तक की इससे भी कुश्चेंस आपके अधिकतर पूचते हैं यह आपका वर्स हो गया इस्थान हो गया जिससे इस पचासी में आपके कॉंगरिस की इस था अपना होती है ठीक है पहला इसका दिवेशन मुंबई में किया गया था अपने सब्सक्राइब 1888 में इलावाद में किया गया इसके अधिक्ष थे जोर्ज यूले इस पिथम अंग्रेज अधिक्ष थे याद रखिए 1892 में किया गया इलावाद में इसके अधिक्ष व लुशी बनर जी थे ऐठारह सो निन्यन नगवे का लखनव में किया इसके अधिक्ष थे रॉमिष चन्द दत्त 1905 इबनारस में किया गया गोपाल किस्न गोखले इसके अधिक्ष थे 1910 इलावाद में सर विलियम बिडर्मन ने इसकी अध्यक्षिता की 1916 का लखनव में अमिका चरन मज़ुमदार ने इसकी अध्यक्षिता की थी 1925 का कानपूर ये आपकी पिथम भारती है महला थी इसकी अध्यक्षिता करने वाली सरीमती सरोजनी नायडू साहब 1936 का लखनव में हुआ पंडी जवाहलाल लैरू ने इसकी अध्यक्षिता की और 1946 का मेरट में हुआ इसके अध्यक्षिते आचार जे भी किपलानी इन्हें याद रख लिए अच्छिते पता है इससे कुश्चन्स आपके बनते हैं PCS में UP PCS में 1857 के विद्रोग नेत्त करने वाला महान ब्यक्षित यह स्थान होगा जिससे स्थान का नेत्त करता होगा लखनव बेगम हजरत महर इलावाद लियाकत अली जांसी रानी लच्मी भाई कानपोर नाना साहाब और अजी मुल्ला मत्वरा देवी सिंग मेरट कदम सिंग कालपी तत्याटोपे फैजाबाद मौलबी मौमद अल्ला एक बात याद रखिए इसे सैड़ी में लगाने के लिए आपका आएगा तो आपको सभी को याद रखना पड़ेगा ठीक है यह आपके फिर जीले हैं यहाँ उत्तर विदिस में जो जीले हैं उनकी नामे मालवाद ताल जील, मासी गंगा जील, गोपुर जील, देवहरी जील, हिंगवा जील, डॉमनीगर जील, कीथम जील, ग्रे ताल जील, पुना ताल जील, चंदेला जील, करेला जील बहुत देसियों परयोजनाओं की बात करें हम लोग अगर बहुत देसिये परयोजनाए तो यह आपकी 199 जलि में पेपरी स्थान पर रिहंद नदीबर शतेते हैं याद रखी रिहंद नदीबर इसमें आपको तीन पॉइंट याद रखना है क्या? रेहंद बांध परियुजना, फर उसके बाद किस जली में है, और उसके बाद क्या? किस नदी परेश थे? ठीक है सार्दा परियुजना या कि सार्दा नहर बनवास नामक्रिस्तान पर देखने को मिलेगा रामगंगा परियुजना धामपूर बिजनौर में देखने को मिलेगा इसकी बाद की उचाहिए 128 मेटर गंडक परियुजना गागरा नदी परियुजना मदगंगा नहर परियुजना माता टीला परियुजना जहासी के निकट बैतवा नदीपा सार्दा साहएक परियुजना ओबरा जल्बितुत के उसके बाद आपके हैं प्रमुक साहितकार उनकी रचना है कभीर दास इनकी रचना का सबत प्रमेनी साखी है इन्हें भी याद रख लिए जेंसे संत्रहदास बानी नाम से फुटकर छंदों की रचना की सूर्दास सूरसागर सूरसारावली साहित लहरीन की रचना है फिर आपके बाद मात्पून गोबिंद गो स्वामी तुरसीदास साहब इन्होंने रामचरित मानसलगी बिनाइपत्तिका गीतावली दोहवली कभित रामायड रामलला लहचू कभितावली जान की मंगल आदी महा कभी भूसन की है सिवराज भूसन सिवाबामनी चट साल दसर जगने की है आला चरी मुनसी इंसा अलला खान रानी केतकी की कहानी उदैवान चरी बिहारी लाल बिहारी सस्साई लल्लू लाल सिंगासन बतीसी बेताल पच्चीसी प्रेम सागर प्रयाके मुनसी प्रेम चंद साहब गवन हो गई गोदान सेवा सतन निर्मला करम भूमी भारतेंदू हरिश्चंद कसमीरी कुसम भारत दोदसा सत्त हरिश्चंद चंदावली बादसाय दरबन मुद्रा राक्षस हमीरम अट प्रेम तरंग यह आपकी भारती हरिश्चंद साहब की हैं पंडित वाल किष्ण भट पदमाबती और निवद्र पंडित महवीर पिसाद दुवेदी साहब सरसुत्ति पत्ति का के संपादक रहें काब मन्जूसा नाटिसास्त हिंदी वासा की उत्पत्ति जल्ची किस्सा तरे आपके पंडित अयुद्ध्या प्रिशाद सींग हरोद चोखे इनके चोखे चौपदे पद्य पिसून प्रिये प्रवास बिदेही बनवास परिजाद ठीक है एक हम लोग यार इनकी और हैं कभी इनकी देख लेते हैं उसके बाद ही पॉइंट दिया गया है इसके बारे में भी जान लेंगे ठीक है छोड़ेंगे कुछ नहीं पंडित पिताब नारायनमिस फोटकर निवन हठी हमीर कली कुतोग रूपत नाटक मैथली सरन गुप्त यसोदरा साकेत जैदिर्थ बद भार्थी बार्थबार्थी द्वापत सुमेत्रा नंदन पंथ वीना युगांत गरंथी उत्तरा अतिमा हार योगपत गुंजन पल् सूरकांतिरपाट्टी निराला तोलसिदास अनामिका परिमल अफसरा प्रभावती चतुरी चमार समनवय मत्वाला मादुरी सरोच इसमिटी रामकी सक्ति पूजा इसा भी आपकी सूरकांतिरपाट्टी निराला साब की हैं महादेवी बर्मा, निहार, रस्मीन, नेजा, सांदगीत, यमा, छड़ना, छड़ना, इसमेती की रेखाएं और मेरा परीबार डॉक्टर हरीसंद, हरीबंस, बच्चन, इनकी मदूसाला, मदूगाला, निसानेवंतर्ण, तेराहार, मदूकलस, मदूयामनी, क्या भूलूं, क्या याद करूं, नीड का निर्मार्ज पर रें जैसंकर साव, इनकी कामायनी कंकाल, इरावती, तितली, धुरुप स्वामनी, राहूल संकित्याण, इनकी याद की सिंग सैनापती, बोलगा से गंगा, कालमाक्स, महमानावी बुद्ध, मेरी जीवनी यात्रा, दर्सन, दिख दर्सन, विसकी रूप रेखा, जैन निक संचे, परक, सुनीता, सुखदा, फासी एक रात, धुरुबयात्रा, एक दिन, वतायन, त्याग पत्त, ये सभी आपके जैनन्द कुमार साभ की रचना है, आचार हजारी परसाथ दोबेदी, विचार और वितर्ग, सूर साहित, हिंदी साहित, बाढ़भट की आत्मकता मेर सचिदानंद, स्थीरानंद, वात्सायन, अगे, इसकी ये त्री पत्तगा, कोठरी की बाद, सेखर की एक जीवनी, लिखी, कागत कोरे, तिरी संकु, उत्तर पिरिये दर्सी, मलिक मुहमत जार्सी, पदमाबद, अखरावट, आकरी कलाम, त्रयापके बिंदावन लाल बर्म इनकी मेगनेरी, जासी किरानी, चितलेखा, डॉक्टर बिध्यानिवास मिर्स, निकिये चितवन की छाय, साहित की चेतना, रीती वेक्यान, पंडित नरेंद सर्बान, कामनी, दुरोपदी, उत्तर जय, सूल फूल, कदलीवन, प्यासा निर्जय, प्रवासी के गीट, कनहिय इनकी है आपकी जिन्दगी मुस्कराई, माट्टी हो गई सोना, आगास के तारे, दीप जले, संक बले, भूले, विशरे, चेरे, डॉक्टर बसू देवच सरन, अगवाई, इनकी है उर्जियोती, पित्वी पुत्थ, और पाणनी, कालीन, भारत, अब जे, पिसे दिनकहर हों के उनकी, चर्चिस्तो बनाव, लखनव, इसे आपकी किस-किस नाम से जानते है, नभाबों का सहर भी व कहते हैं, आपलों, बागों का सहर भी, नजाकत, नफासत का सहर भी कहते हैं, वर्नाडसी घाटों का नगर, विस्वनात नगरी, मुक्ती नगर, राण साड और पन्नों का नगर, आगरा ताज नगरी, पीठा नगरी भी कहते हैं, इलावाद संगम नगरी, कुम नगरी, तीर्थ राज, गोरकपुर, गोरकदाम, नात नगर, मत्वरा, किष्ण नगरी, पेडों का नगर, पन्नों का की नगरी, थरोजाबाद, चूडी नगरी, सुहागनी, सुहागन गरी, मुरादाबाद, बर्तनों का सहर भी कहलते हैं, इते पीतल नगरी, मलीहाबाद, आमों का नगर, गाजियाबाद, उद्द्यों नगरी, छोटा दिल्ली, आयोत्या, राम नगर, राम भूमी इस्थल, तीर्थ नगर, कन्नोज, खुसुबूं का सहर, इत नगरी, अलीगड को ताला नगरी, वरेली को सूर्मा नगरी, और बास नगरी, कानपुर को आप लोग मेत, उद्द्यों नगर भी कहते हैं, चरम नगर भी कहते हैं, मेरट, क्रांती नगर, कैंची नगर, रामपुर, चाकुँआ का नगर, नबाबों का नगर, सहर, गाजीपुर, कासी की वहन, गाजीपुर को क्या कहते हैं, कासी की वहन, तो यह थी पूंट पुद्ध तथी थे आपके अगी चलिए तो हम लोग बात करेंगे अब राश्टी राध्भानी चित दिल्ली के बारे में के सावान जानकरी हम लोग यानेंगे तो सबसे पहले आपको डिल्लीकлять मैप्स में इस्तिधी बता देते हैं कि ऑपか कि आपका प्यारा भारत है उसमें देखिए यहां जाएंगे तो यह हमारा केंदसासित प्रदेश दिल्ली ठीक है इसमें आपका उत्तर प्रदेश से इसकी सीमा लगती है इसकी सीमा हर्याणा से लगती है दोनों राज्यों से लगती है दोनों राज्यों के बॉर्डर उपर इस्ते थे आपका दिल्ली तो इसी के बारे में हम लोग मत्पूंठ तत्य देखते हैं तो इसकी अवस्थेती की हम लोग बात करें तो 28 डिग्री 24 मिनिट 17 से लेकर 28 मिनिट sorry 28 डिग्री 23 मिनिट उत्रियक चांस्तर और देशांतर ये अपिस्तार की बात करें तो 26 डिग्री पच्चास मिनिट 24 से सततर डिग्री 26 मिनिट 37 डिग्री 37 से कंड पूर्वी देशांतर तक सामेल है याद रखें 28 डिग्री 24 मिनिट 17 से लेकर 28 डिग्री 23 मिनिट उत्रियक चांस्तर और देशांतर ये वस्तार की बात करें तो 26 डिग्री पच्चास मिनिट 24 से सततर डिग्री 20 मिनिट 37 से कंड पूर्वी देशांतर तक अगर इसके छेथफल की बात करें तो 2483 बर्ट किलुमीटर है खहने का मतला है कि 1483 बर्ट किलुमीटर छेथल में फ्हेला हुए नहीं दिल्ली आपका इसकी राददानी आपकी दिल्ली होगी सीमाओं की बात करें तो इसकी सीमा उत्तरपस्च्चन तथा दच्छन में हरयाना मिलेगा पूरू में आपका उत्तर पिदेश देखने को मिलेगा ठीक है व्युमा बात करें तो यहां जनसंख्या आपको मिलेगा एक करोड 67,87,941 इसमें पूरो से आपकी 89,87,336 बाहिला है आपकी 88,665 जन संख्या घनत की बात करें तो सबसे जादा है 11,320 पिती बार किलोमीटर में मतलब इतना घना बसा हुआ है जन संख्या बिद्धी दर की बात करें यानी 2001 से 2011 की बीच तो यह देखी गए यह 21.2 पिती सथ की बिद्धी हुई है लिंगन पात आपका 860 महिलाएं पिती हजार पूर्सों पर है कितना 860 लिंगन पात हो गया और सिसु लिंगन पात की बात करें हम लोग तो यह जिरो सिछे भर्स में 871 है बालिका पिती 1000 बालक यानी कि 871 बालिका ने पिती 1000 बालक अपकता 30 जाक्षर्थ तकी बात करें तो 86.2 पिती सथ है पुरु से यहाना 90.9 पिती सथ महिलाएं अस्ती देसमलो आठवी तीचत 0 से 6 वर आयूवक की जनसंख्या की बात करें तो यह है 20,12,455 साक्षर्था की बात करें हैं बलो तो साक्षर जनसंख्या रहे है यहाँ 1,27,37,767 पुरो साक्षर्था की बात करें तो यह है 71,94,856 महला साक्षर्था की बात करें तो 55,42,911 विधान मंडल की बात करें एक सदनात्मके यानि कि यहाँ केवल विधान सभा है क्या है विधान सभा है विधान सभा में सदस्तों की संख्या 70 है लोग सभा सदस्तों की संख्या 7 है सब्धान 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 कितने हैं कि इस्तिति की इसकी बात करें लोग तो इसकी बारे में पहली भी बात कर चुके हैं कि उत्तर पश्रिम बदच्छन बहर याणा पूर में आपका उत्तर पर जिस ए किर्सी चेट की बात करें तो यहां लगभग आपका सतर हजार हेक्टर चेट किर्सी के लिए है क्या है सतर हजार कि बंचेट की बात करें तो 1443 हेक्टर है बंचेट ठीक है राच्किय पसू की बात करें तो नील गाय है राच्किय पक्छी आपका घरेलू गोरेया है उच्छन याले की बात करें तो दिल्ली है दिल्ली ऐसा केंद सासित पिदेश है अवी थे कि अपना उच्छ नियाल है अब आपका जम्मू कस्मीर भी अपना उच्छ नियाल है उसका परवत जम्मू कस्मीर के बारे में याद रखी अभी कुछ किलियर आखड़े नहीं हुए उसके जैसे ही 2021 की जंगरना होगी नए अच्छे से मालूँ चल जाएगा परवत अरावली परवत का परवतमाला की कटक हैं रिज सहरी छेत्रों का छेत्फल है आपका 924.68 वर्ट क्लूमीटर ग्रामीट छेत्रों का छेत्फल है 558.32 वर्ट क्लूमीटर नगर निकाए हैं तीन गाओं है 165 जिले हैं 11 तहसील हैं आपकी 27 और सथ बारसिक बरसा होती है 114 मिली मीटर नदी है यो मना यहां इस राजी में विथम राजपाल आपके आधितनात जहां है और पिथा मुक मंत्री से चौदरी ब्रह्मा स्री चौदरी ब्रह्मा इस राजी की प्रमुक भासा की बात करें तो हिंदी देखने को मिलेगी आपको पंजाबी उर्दू महाभालत काल में दिल्ली का नाम इंद प्रस्त था 1911 में कलकत्ता की जगे दिल्ली का कुबेटिस भारत की राध्धानी बनाई गई थी लेकिन इस्थानान ते ये घोशना हुई थी 1911 को इसे भारत की राध्धानी की रूम में स्विकार किया गया समिधान की उनत्तरवे समिधान संसुधन 1991 में द्वारा यहां विधान सभा का गठन किया गया तथा केंद सास्वित पिदेश में विशेष दरज्या दिया गया इसे एक फरबरी 1992 से इसे नया नाम राध्टी राध्धानी चित दिल्ली दिया गया यमना तट पर अवस्तित या नगर बरत्मान फिरो साह कोटला और हुमायू के मकवरे की बीच अवस्तित है इस पिदेश को खंड परस्त और योगनीपुर की नाम से भी आप लोग जानते हैं खंड परस्त और योगनीपुर बात के काल में यह चेद मौर गोप्त पाल आदी सासकों के दिन रहा इंद परस्त के गौतम बंसी है राजाओं के परवर्ती मयूर बंस के अंतिम कन्नो सासक राज दिलु द्वारा इस पेदेश को जीतकर अपने राज में मिला लिया गया थ बसाई गया 736 736 इस भी में तौमार राजपूतों द्वारा दिल्ली दिल्ली का की नाम से एक नगर की विधीवत बसाए गया से 1020 इस भी में अंगपाल धुतिये द्वारा उस नगर का पुनगा निर्मान कर इस नगर को सुरक्चा के लिए लाल कूट नामक किले का निर्म करवाए गया दिल्ली के लिए तो उसके बाद आपका आंगे है अनंग पाल सेखें अनंग पाल थेड़ की सासनकाल के दोरान चोहान सासक विग्रह राज द्वारा ग्यारे सो इंक्यावन इसवी में इस पिदेश पर कब्जा कर लिया गया लेकिन दोनों घरानों में बिवाहि किला चोहान राय पिथोरा ता लाल कोट के लिए का विस्तार कर और किला राय पिथोरा की नाम से एक बड़ी किली का निर्मान करवाया इसे दिल्ली का पहला इतिहासिक सहर माना जाता है जो आपकी पिदिवीराज चोहान ने बसाए था पिदिवीराज चोहान की पराजे की बाद 1193 में मुहमद गोरी एक गुलाम कुत्वुद्दिन एवक द्वारं दिल्ली बाज़िकार कर लिया गया याद रखिए 1191 में पहला तरायन का युद्ध हुआ था इसमें आपके मुहमद गोरी की हार हुई थी पिदिवीराज चोहान जीता था लेकिन 1992 में दूसरा तरायन का युद्ध होता है इसमें पिदिवीराज चोहान की पराजे होती है मुहमद गोरी बेज़ाई होता है 1206 में मुम्मद गौरी की मित्यूं के बाद कुदु गुद्धीन एवक ने खुद को दिल्ली का सुल्दान गोसित कर दिया क्या दिल्ली का सुल्दान गोसित कर दिया 1210 में पोलो केलते समय घोड़े से गिर कर एवक की कुदु गुद्धीन एवक की मित्धी हो जाती है याद रखिए दिल्ली का वास्त्विक संस्थापक इसी को माना जाता है इल्दुतमिस को कुतोबुद्धी नेवक के बाद साथ मुसलिम बंस आते हैं गुलाम बंस, किल्जी बंस, तोगलक बंस, सियद बंस, लोधी बंस, सूरी बंस, मुगल बंस ने एक के बाद एक दिल्ली पर राज किया और अपनी अपनी रोचि और रोझण की चाप दिल्ली पर छोड़ दी दिल्ली के पर से द कुतोब मिनार की नियूग 1599 में, कब 1199 में कुतोब बुद्धी नेवक द्वारा डाली गयी थी कुटो मीनार के समी पी अलावदीन खिली द्वारा दिल्ली का दूसरा नगर सीरी बनाए गया था उसने 1305 में होच खास का भी निर्मार करवाय था किसने अलावदीन खिली नगर 12 दीन तोगलक ने 1321 में सीरी के पूर में तोगलागाबाद नगर की निवडाली यह नगर केवल 6 बरस तक तोगलग समराज की राध्धानी रह पाया तोगलग बंस के दूसरे बातसाय मुहमत बिन तोगलग द्वारा स्रीय और कुतुब के वीच जहां बनाय की नाम से एक नए नगर की इस्ताफना की गई जिसे आज चिराग तिल्ली के नाम से भी जानते हैं दो इस इस्तान पर बातसाय द्वारा 8 किलोमीटर के घेरे में 13 दरवाजों वाला एक परकूटा भी बनाये गया था तोगलग बंस कितिती ये बातसाय फिरोज साय तोगलग द्वारा 1315 में फरोजाबाद नाम से एक नया लाधणी नगर वसाय गया इस नगर को आज फरोजाबाद फरोज साय कोटला के नाम से जानते हैं लगबक दो स्ताबदी के बाद हुमायू ने अपनी एक अलग नगर दिल्ली थ्रोजाबान नगर की चार किलोमीटर रच्चन में स्थाबित की या इस थाल आज पुराने दिल्ली की नाम से मसूर है इस नगर की वसावट का काम सेह साय सूरी द्वारा पूरा किया गया इसी के द्वारा पंदरे सू चालिस से चावालीश के दौरान पुराने के लिए का निर्माट करवाएगे मैं 1638 में जहां साहजहा द्वारा आज के पुरानी दिल्ली को साहजहाबाद की नाम से बसाएगे उसके द्वारां वहाँ पर 1648 में लाल किला और 1650 से 1656 की बीच जामा मस् साहजहाबाद के चारों तरफ क्वाइट जाइट पत्थर की चार दीवार बनवाई गई जिसके चारों तक मुख द्वार दिल्ली गेट कस्मीरी गेट अजमीरी गेट और लाहरी गेट के नाम से लगे हुए 1724 में राजा जैसिंग द्वारा जंतर मंतर बनाया गया और सज सबदर गंज का मकवरा भी यहीं बनवाएगा दिल्ली में अंग्रेज द्वारा पहले भारत की राध्धानी कलकत्ता बनाई गी फरंत 1911 में संग्मराट जोड पंचम द्वारा दिल्ली की राध्धानी बनाने का निश्चे किया गया था 1912 में यहां लागू भी हो गई थी सन 1947 में सोतंता प्राप्ति की बश्चात इसे भारतिय संग्य की राध्धानी की रूम में सुईचार किया गया था 1956 में से कैंद सासित पिदेश का दर्जा भी दे दिया गया दिल्ली पर विदीवार सासन की शुरुवात अंग्रेज हो दारा अठारे सो पांच से में सुरूंखी गया थी क्रब अठारे सो पांच दिसंबर उनने सो त्रेपन में गठित राजपुनर गठन आयों की सुजाओं की मद्दी नजर कैंसरका द्वारा एक नवंबर उननी सो चपन को दिल्ली की मंत्री पर्षदों विदाईका का स्थित समाप्त कर दिया गया था उननी सो संदावन में संसत द्वारा पारित दिल्ली नगर अधिनियम के तहर नगर निगम की गठन के उद्देश से उननी सो अंठावन में चुनाओ करवाए गये दिल्ली में 1957 में ये दिल्ली विकास अदिनियम पारित हुआ जिसके थे दिल्ली विकास प्रादीकर्ण की स्थापना भी हुई तो प्रादीकर्ण द्वारा पहला मास्टर प्राइन 1962 में पिकासित किया गया था कब 1962 में दिल्ली पिसासन अधिनियम 1966 द्वारा महानगर परचत इसमें आपके 56 निर्वाचित और 5 मनुनी सदस होते थे कि गठन का प्रावधान कर दिल्ली में सीमेत पितिनित्त वाली सरकार की स्थापना की ले समीधान में 99 समीधान संसुधान द्वारा दिल्ली राष्टी राधानी चित अधिनियम 1991 में प्रभाव में आया 1992 में सिलागू इस अधिनियम के तहत एक विधान सभा तथा दिल्ली के पिसासन संचालन के लिए कर उपराजबाल तथा उनके विशय में सलाय देने के लिए मुखमंत्री के दिन मंत्री बवसत का प्रावधन भी किया गया 1993 की चुनाओ के परश्चा इस अधिनियम के तहत पहली विधान सभा का गठन किया गया नवंबर 1998 में दूसरी विधान सभा गठी की कि भू आक्रितिक दिरिष्टी की दिरिष्टी से दिल्ली तीन भागों में भी भाजी थे कौन-कौन से हैं यह भाब यवनाबाड यवं गिरिफदी है मैदान दूसरा पहाडी पिदेश तीसरा है मैदानी पिदेश दिल्ली के सबसे उंच्चा इस्थान भाटी घाओं जिसकी उंच्चाई समुदुतल से 322 मीटर उंची है दिल्ली की भू आक्रिति का सरवादिक महत्त कुन्तत पहाडी है जो राजिस्थान की अरावली पहाडियों के पर बस पिसकंदी की बाती बना हुआ है अनंगपाल पिथम तौमरबंसी राजा की समय बना सूरचकुंद आज भी दिल्ली में मौजूद है सूरचकुंद चांदिनी चोक का बाजार साय जहां की लड़की जहास आरा बेगम ने बनवाय था चांद 1648 में बन कर तेयार हुआ जिसकी निव 1649 में रखी गए थी इस पर 9 करोड रूपी उस समय खल्च हुए थी आप समझ रहे हैं कितनी कीमत होती होगी 1649 की बात है 1749 में नादेशाय ने इस नगर को परवाद कर दिया था नादेशाय अंग्रेज 1857 में राध्धानी राध्धानी को दिल्ली से कलकत्ता ले गए थे पहले आपकी दिल्ली हुगा करती थी जून 1911 में दिल्ली को पनाभार की राध्धानी बनाए गया दिल्ली के लाल के लिए में बहादो साथ जाफर दूती है और शोवाश्यंद बोस की आजाद हिंद पहुच की सैनिकों की सुपिसिद्य राजनेतिक मुकद्ध में भी चले थे लाल के लिए दिल्ली के इसी लाल के लिए पर 15 अगस्त 1947 की दिन सुतंद भारत की पिदम पिदान मंत्री से जवालाल नहरु ने स्वाधीन भारत का तिरंगा राज राष्टी द्वच फैराए था आज भी आप लोग देखते हैं कि हमारी पिदान मंत्री वहां जाते हैं दिल्ली है 15 अगस्त कुत्व मीनारी के उचाई 334 फोटे जिसमें आपकी 389 सेणियां मोचूते पितवी का उसका पितवी पल उसका ब्यार्स 47 फोटे जो उपर जाकर केबल 9 फोट रह जाता है लाल किला और जामा मस्जित के बाद मुगली प्री सर्वुत्तम हिमारत हुमायू का मकवर का निर्मार 1565 इस भी में हुआ नई दिल्ली में इस्ति जंतर मंतर यंत मंदिर है जिसे जैपुर के राजा सभाई जैसिंग ने इसे 1724 में बनवाए था वर्थमान में नई दिल्ली का निर्मार सर एडविन लुटियंस और हरवर्ट बेकर की देखरेक में अंग्रेजों न नई दिल्ली में अठारे मार्च 1949 को महत्मा गांदी ने लच्मी नारायन मंदिल का उदगाटन किया जिसका निर्मार बल्दियों ने करवाया था दिल्ली में ही आपका 23 दिसंबर 1912 को लौर्ड हर्डिंग पर बंप फेका गया था इस केस के मास्टर आमिर चंद अवद बिहारी वसंतकुमार भाई बाल मुकुंद को फासी दी गई थी इसी केस के में ठीक है अंग्रेज सरकान ने 1877, 1903 और 1911 में कुल तीन बार दिल्ली में विसालत दर्वार का आईजन किया था पहला दिल्ली दर्वार आपका लौर्ड लिटन के समय हुआ जिसमें महारानी विक्टोरिया को भारत की संभराग्गी गोसित किया गया दूसरा दिल्ली दर्वार लौर्ड करजन के समय हुआ 1903 में आईजवित किया गया जिसमें बात्साय एडवर्ड सप्तम की ताच प्रोसी की गोश्णा की गई तीसरा दर्वार आपका लौर्ड हर्डिंग के समय हुआ 1911 में बात्साय जौर्ड पंचम और उनकी महारानी इसाहुसर पर मौली थे दिल्ली विस्विद्ध्या लेक इस था आपना 1922 में की गई जिसका पुना संगठन आपका 1952 में किया गया तो यह था आपका दिल्ली र राज्य थे इनके बारे में हम लोगों ने जा लिया आपके मद्धविदेश और उत्तरविदेश के बारे में तो मैं वैसे भी विस्थाय से पढ़ा चुका हूं लेकिन अगर कोसिस करूंगा अगर जब भी टाय मिलता है तो सभी राज्यों के बारे में एक सामान अच्छे यह से डिटेल से थोड़ा बिस्थाय से बता दूगा ठीक है आगे अपन लोग बात करेंगे एक कोन्यूमिक की मारे में यानि की भारतिया अर्थव्यवस्था को देखेंगे सबके लिए अर्थव्यवस्था जरूरी होती है तो आप जुड़े रहे हैं बात करेंगे अगर करेंगे लिए जरूरी है तो आनिक है ही